कोल्हापुर नगर के सभी सम्माननीय नागरिक बंधुओं, इस सभागार में उपस्थित सभी माताओं बहनों, मैं आपका बहुत आभारी हूँ। आप यहाँ उपस्थित हैं। मुझे आपसे संवाद करने का, बात करने का मौका मिलता है। सबसे पहले मैं सहज सेवा ट्रस्ट का आभार व्यक्त करना चाहता हूँ। विशेष रूप से श्री सन्मति मिर्जे जी का आभार व्यक्त करना चाहता हूँ, जिन्होंने ये सारा आयोजन किया, आपसे बात करने का मुझे मौका दिया। <clears throat> इसके अलावा पतंजलि योग समिति का, भारत स्वाभिमान के सभी कार्यकर्ताओं का आभार व्यक्त करता हूँ, जिन्होंने इस पूरे कार्य में तन मन धन से सहयोग किया है। मैं <clears throat> कोल्हापुर में पहले भी आ चुका हूँ, आप सब लोग मुझे जानते हैं, लेकिन आज मैं एक नई भूमिका में आपके सामने हूँ। परम पूजनीय स्वामी रामदेव जी ने 5 जनवरी 2009 को भारत स्वाभिमान नाम का एक ट्रस्ट बनाया। इस ट्रस्ट में परम पूजनीय स्वामी रामदेव जी अध्यक्ष हैं, आचार्य बालकृष्ण जी उसके महामंत्री हैं और मुझे स्वामी जी ने इस ट्रस्ट के राष्ट्रीय सचिव की जिम्मेदारी दी हुई है। उस हैसियत से मैं आज आपसे भारत स्वाभिमान के बारे में बात करना चाहता हूँ। ये भारत स्वाभिमान अभियान क्या है, <clears throat> ये ट्रस्ट की स्थापना क्यों हुई है, इसका क्या कार्य है, क्या उद्देश्य है, क्या हम करना चाहते हैं इस देश में जिसके लिए हमने ये बनाया, ये सब विषय मेरे इस व्याख्यान में आएंगे। आपसे इस बात के लिए क्षमा चाहता हूँ कि बहुत अच्छे से मराठी भाषा में नहीं बात कर सकता, इसलिए हिंदी में बात करता हूँ। सरल हिंदी बोलूँगा, आपको समझ में आएगी। हमारा भारत देश 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हो गया, लेकिन स्वतंत्र नहीं हुआ। आप ये पूछेंगे कि आज़ादी और स्वतंत्रता में क्या अंतर है। भारत को आज़ादी मिली अंग्रेजों की गुलामी से, अंग्रेजों की सरकार यहाँ से समाप्त हो गई और भारत में आज़ादी के बाद भारत की सरकार बन गई, लेकिन स्वतंत्रता नहीं आई इस देश में। स्वतंत्रता का अर्थ है अपना तंत्र हम नहीं बना पाए। हिंदी का शब्द है स्वतंत्र, वो मराठी में भी है, संस्कृत में भी है। स्व माने अपना, तंत्र माने व्यवस्था। हम अपनी व्यवस्था नहीं बना पाए आज़ादी के बासठ तिरसठ साल के बाद भी। अपना तंत्र नहीं बना पाए, अपना सिस्टम नहीं बना पाए।
तो आप बोलेंगे, फिर क्या है? वास्तविकता यह है कि आज़ादी के तिरसठ साल अभी हो रहे हैं। हमारा तंत्र वही चल रहा है जो अंग्रेज़ों ने बनाया था, अंग्रेज़ों ने जिसको चलाया था। उसमें कहीं कोई बदल नहीं हुआ, कहीं कोई उसमें परिवर्तन नहीं हुआ। इसलिए हम मानते हैं कि भारत आज़ाद तो हो गया, स्वतंत्र नहीं हुआ। जब हम अपना तंत्र बना लेंगे, अपनी व्यवस्थाएँ बना लेंगे, तब ये देश स्वतंत्र होगा, ऐसा हमारा मानना है। और जब तक स्वतंत्रता नहीं होती, तब तक स्वराज्य की स्थापना नहीं होती। स्वराज्य की नींव स्वतंत्रता के आधार पर खड़ी होती है। तो भारत में स्वराज्य की स्थापना करनी है तो उसके पहले स्वतंत्रता आनी चाहिए और स्वतंत्रता आने के लिए अपना तंत्र बनना चाहिए, अपनी व्यवस्था बननी चाहिए। इसके प्रयास के लिए ये भारत स्वाभिमान अभियान हमने शुरू किया। आप बोलेंगे, ऐसी क्या तकलीफें हैं इस देश में जो हम अपना तंत्र नहीं बना पाए? मैं कुछ उदाहरण से मेरी बात शुरू करना चाहता हूँ। ये देश जो आज़ाद हुआ है, बहुत मुश्किल से आज़ाद हुआ है, बहुत कीमत चुकानी पड़ी है हमें। दुनिया में अलग अलग समय पर बहुत सारे देश गुलाम हुए। भारत है, भारत के बहुत सारे पड़ोसी देश हैं जो अलग अलग समय पर गुलाम हुए। यूरोप ने कई देशों को गुलाम बनाया और इन देशों की आज़ादी की लड़ाई भी पिछले 500 वर्षों में अलग अलग जगह हुई। जैसे अफ्रीका गुलाम हुआ इंग्लैंड का, ब्रिटेन का, और साढ़े चार सौ साल तक गुलाम रहा। अफ्रीका के बहुत सारे देश हैं, जिम्बाब्वे है, वो गुलाम रहा यूरोप के देशों का, अल्जीरिया गुलाम हुआ फ्रांस का। तो अलग अलग समय पर बहुत सारे देश, पचास से ज़्यादा देश दुनिया में गुलाम हुए अलग अलग समय पर। हर देश में आज़ादी की लड़ाई हुई है। भारत में ही नहीं हुई है, अफ्रीका में भी आज़ादी की लड़ाई हुई है, अल्जीरिया में भी आज़ादी की लड़ाई हुई है, जिम्बाब्वे में भी आज़ादी की लड़ाई हुई है, रोडेशिया में आज़ादी की लड़ाई हुई है। दुनिया के 50 देशों में पिछले 500 साल आज़ादी की लड़ाइयाँ हुई हैं, लेकिन सभी देशों की आज़ादी की लड़ाई में इतना बलिदान लोगों को नहीं देना पड़ा जो भारत में हुआ है। इसलिए मैं मानता हूँ कि भारत की आज़ादी बहुत कीमती है, क्योंकि इस देश की आज़ादी को लाने में बलिदान बहुत हुए। आप पूछेंगे कितने बलिदान हुए हैं? भारत की आज़ादी के पिछले करीब करीब डेढ़ सौ वर्ष के इतिहास को बहुत लंबे समय से मैं जान रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, समझ रहा हूँ, उसके दस्तावेज़ इकट्ठे कर रहा हूँ, डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट कर रहा हूँ। अभी तक जो जानकारी मिली है, मैं बात को जो गंभीरता से कहना चाहता हूँ वो ये कि अभी तक जो जानकारी मिली है, उस जानकारी के अनुसार इस देश की आज़ादी को लाने में सात लाख बत्तीस हज़ार सात सौ अस्सी शहीदों की कुर्बानी हुई है। अभी तक मिली जानकारी के अनुसार। हो सकता है थोड़े दिन में कुछ और दस्तावेज़ मिल जाएँ तो पता चला और भी कई लोगों की शहादत हुई हो। हमें तो जो अभी तक जानकारी मिली है वो सात लाख बत्तीस हज़ार सात सौ अस्सी शहीद कुर्बान हो गए इस देश की आज़ादी के लिए। उनमें से भगत सिंह एक हैं, ऊधम सिंह एक हैं, अशफाकुल्ला एक हैं, अजीमुल्ला एक हैं, नाना साहब पेशवा एक हैं, तात्या टोपे एक हैं, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई एक हैं, नाना फड़नवीस एक हैं, वासुदेव बलवंत फड़के एक हैं। अगर आप इन शहीदों के नामों की सूची बनाएँगे तो इन नामों में सात लाख बत्तीस हज़ार सात सौ अस्सी नाम है। हमारा सबका ये दुर्भाग्य है कि आज़ादी के लिए शहीद होने वाले जो हमारे क्रांतिवीर हैं, उनके सबके नाम भी हमें नहीं मालूम। भारत सरकार को भी नहीं मालूम। बहुत दिन मैं भारत सरकार के साथ इस विषय पे बात करता रहा कि हमें हमारे शहीदों की एक सूची बनानी चाहिए। कम से कम पूरे भारत के लोगों को ये जानकारी देने के लिए, माहिती देने के लिए कि आज़ादी में कितने लोग शहीद हुए हैं। तो सरकार कहती है वो सूची पूरी नहीं है, अधूरी है। और अधूरी क्यों है? क्योंकि जो जो लोगों ने शहादत दी है, उनके दस्तावेज़ पूरे अभी एकत्रित ही नहीं हो पाए हैं। अलग अलग समय पर अलग अलग दस्तावेज़ मिलते हैं, फिर जानकारी अलग अलग मिलती है तो पता चलता है कि इतने शहीद अब तक हमारी जानकारी में हैं जो इस देश के लिए कुर्बान हो गए, जिन्होंने अपना सब कुछ इस देश के लिए न्यौछावर कर दिया। हम भारत के बाहर के देशों की आज़ादी का इतिहास जब पढ़ते हैं तो जैसे अफ्रीका की आज़ादी का इतिहास मैंने पढ़ा तो पता चला कि कुछ हज़ार लोगों की कुर्बानी हुई और वो देश आज़ाद हो गया। जिम्बाब्वे का इतिहास पढ़ते हैं, रोडेशिया का इतिहास पढ़ते हैं, अल्जीरिया का इतिहास पढ़ते हैं, मिस्र का इतिहास पढ़ते हैं, जिसको हम अंग्रेज़ी में इजिप्ट कहते हैं। इन सभी देशों की आज़ादी की लड़ाई में कुछ हज़ार लोगों की कुर्बानियाँ हुई हैं, लेकिन भारत अकेला एक ऐसा देश है जहाँ की आज़ादी के लिए सात लाख बत्तीस हज़ार सात सौ अस्सी लोगों की कुर्बानी हुई। और ये सात लाख बत्तीस हज़ार सात सौ अस्सी वो शहीद हैं जिनको अंग्रेज़ों की सरकार ने फांसी के फंदे पे चढ़ाया या फांसी दे दी जिनको, सीधे जिनको फांसी दी गई। ये वो लोग हैं जिनको अंग्रेज़ों ने भारत की जेलों में फांसी दी और जिनको अंग्रेज़ों ने इंग्लैंड की जेल में फांसी दी।
आप जानते हैं कुछ शहीदों को फांसी लंदन में हुई, इंग्लैंड में हुई। जैसे शहीद ऊधम सिंह, उनको लंदन में फांसी दी गई। मदन लाल धींगरा, उनको लंदन में फांसी हुई। भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को लाहौर में फांसी हुई, जो भारत का अंग था। तो कई शहीद ऐसे थे जिनको विदेशों में फांसी हुई, इंग्लैंड की जेलों में फांसी हुई, और कुछ शहीद ऐसे जिनको भारत की जेलों में फांसी हुई। दोनों मिलाकर सात लाख बत्तीस हजार सात सौ अस्सी हैं। इसके अलावा ऐसे बहुत लोग हैं जिनको अंग्रेजों की पुलिस ने गोलियां चलाकर मार दिया। अंग्रेजों की पुलिस के आमने सामने में शहीदों की कुर्बानी हुई। हम तो उनको भी शहीद मानते हैं क्योंकि वो किसी शहीद से कम नहीं है। अंग्रेजों की सरकार की नीतियों का विरोध करते हुए, अंग्रेजों की सरकार का कानून विरोध करते हुए जिन भारतवासियों पर गोलियां चलाई गईं और उसमें उनकी मृत्यु हुई, वो भी शहीद हैं इस देश में। वो कोई साधारण नागरिक नहीं है। और इसके अलावा अंग्रेजों की पुलिस का अत्याचार सहन करते हुए जो भारतवासियों की शहादत हुई, जैसे हमारे देश में कई शहीद ऐसे हैं जिनको अंग्रेजों की पुलिस ने लाठियों से पीट पीट कर मार दिया। उनमें से एक का नाम तो आप सभी जानते हैं, लाला लाजपत राय। उनको तो सिर में इतनी लाठियां मारी गई थी कि उनको ब्रेन हेमरेज हो गया था और उसमें उनकी मृत्यु हुई थी। लाला लाजपत राय को अंग्रेज सरकार भारत का शहीद नहीं मानती, वो पुलिस के साथ मुठभेड़ में मारे गए, ऐसा अंग्रेज सरकार कहती है। लेकिन हम तो ये बात नहीं कह सकते लाला लाजपत राय के बारे में। हमारे लिए तो लाला जी भी वैसे ही शहीद हैं जैसे शहीद आजम भगत सिंह। तो अंग्रेजों की पुलिस की लाठियां खाकर, अंग्रेजों की पुलिस की गोलियां खाकर जो भारत के क्रांतिवीर शहीद हुए हैं, और अंग्रेजों की सरकार ने जानबूझकर जिन भारतवासियों को मरने के लिए मजबूर कर दिया है, उनकी संख्या जब जोड़ने की कोशिश हमने की तो वो करोड़ों में है। मैं एक उदाहरण से मेरी बात समझाता हूं। भारत में जो क्रांतिवीर ने सबसे पहले अंग्रेजों की सरकार को हटाने की और अंग्रेजी शासन व्यवस्था को खत्म करने की कसम खाई थी, वो नाना साहब पेशवा थे। आप जानते हैं कि मूलतः पुणे के रहने वाले थे, लेकिन यहाँ से उनको हटा दिया गया। उनकी पूरी रियासत, उनका पूरा राज्य अंग्रेजों ने छीन लिया। बाजीराव पेशवा का सारा रियासत, पूरा राज्य अंग्रेजों ने छीन लिया। उनको यहाँ से उत्तर भारत में चले जाना पड़ा अपनी जान बचाने के लिए। उत्तर भारत में कानपुर के पास एक छोटा सा नगर है बिठूर, वहां पर उन्होंने रहना शुरू किया और बिठूर में बैठकर क्रांति की पूरी योजना बनाई नाना साहब पेशवा ने। तो उनके सहयोगी थे तात्या टोपे, उनकी सहयोगी थी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, उनकी सहयोगी थी रानी झलकारी बाई। ये सब ने मिलकर आज़ादी का पहला स्वप्न देखा और इस देश का पहला स्वाधीनता संग्राम लड़ा।
इस स्वाधीनता संग्राम में लड़ने के बाद अंग्रेज़ों ने जो उनसे बदला लिया, उस बदले में उन्होंने क्या किया कि जो क्रांतिकारियों के शहर हुआ करते थे, जैसे नाना साहब पेशवा का शहर था बिठूर, ऐसे ही लखनऊ था दूसरे क्रांतिकारियों का शहर बेगम हजरत महल और उनके सहयोगियों का। तो अंग्रेज़ सरकार क्या करती थी कि इन शहरों को चारों तरफ़ से बंद कर देती थी। अंग्रेज़ी में एक शब्द होता है कॉर्डन ऑफ़, माने सब तरफ़ से बंद कर दिया पूरा शहर। अब ना खाने की सामग्री उस शहर में जाएगी, ना शहर का कोई नागरिक वहाँ से बाहर आएगा। अभी जो कर्फ्यू जैसी स्थिति होती है, वैसी अंग्रेज़ों के जमाने में बहुत शहरों में हो जाया करती थी। चारों तरफ़ से शहर को सील कर दिया, पाँच दिन के लिए, दस दिन के लिए, पंद्रह दिन के लिए, बीस दिन के लिए, एक महीने के लिए। उस शहर में ना दूध जा सकता है, ना सब्ज़ियाँ जा सकती है, ना भाजी जा सकता है, ना खाने पीने का सामान जा सकता है। और वो स्थिति में लोग भूख से मर जाते थे। उनकी अगर संख्या हम जोड़ना शुरू करें तो ये संख्या साढ़े चार करोड़ है। अंग्रेज़ों की सरकार के कठोर नीतियों के चलते, दुर्नीतियों के चलते जो लोग भूख से मरे, अंग्रेज़ों की सरकार ने तोप के मुँह से जिनका शरीर बांधकर गोले से उड़ा दिया। आपको मालूम है, बहुत बार ऐसा होता था कि हमारे क्रांतिकारियों का शरीर तोप के मुँह से बाँध दिया जाता था रस्सी से और उसमें गोला दाग कर उड़ा दिया जाता था वो पूरे शरीर को, तो परखच्चे उड़ जाते थे, चिथड़े हो जाते थे शरीर के। तो जिन भारत के क्रांतिवीरों को, शहीदों को अंग्रेज़ों ने तोप के मुँह से गोला बांधकर उड़ाया, जिनको भूखे मरने के लिए मजबूर कर दिया, जिनको गोलियों से मारा, जिनको लाठियों से मारा, जिनको तड़पा तड़पा कर अंग्रेज़ों ने मारा, नाखून खींच दिए, सब खाल उतार लिया, ऐसे लोगों की संख्या जब हम जोड़ते हैं तो वो चार करोड़ पचास लाख है। माने साढ़े चार करोड़ लोग इस देश की आज़ादी के लिए परोक्ष रूप में शहीद हुए हैं और सात लाख बत्तीस हज़ार सात सौ अस्सी शहीद प्रत्यक्ष रूप से शहीद हुए हैं। दोनों को मिला दिया जाए तो ये बहुत बड़ी संख्या बनती है। दुनिया के किसी देश में इतना बड़ा आज़ादी का संग्राम नहीं हुआ है जो भारत में हुआ है। इसलिए मैंने आपको कहा, आज़ादी बहुत कीमती है। जो भी मिली है हमें बहुत कीमत हमें चुकानी पड़ी है उसकी। आसानी से अंग्रेज़ इस देश को छोड़कर नहीं गए हैं। बहुत मुश्किल से हमने अपने देश को उनसे छुड़ाया। तो चार करोड़ पचास लाख तो परोक्ष शहीद है, सात लाख बत्तीस हज़ार सात सौ अस्सी प्रत्यक्ष शहीद हैं। दोनों मिलाकर इतनी बड़ी संख्या दुनिया के किसी देश में नहीं है जो आज़ादी के लिए शहीद होने वाले लोगों की हो। अपना देश बहुत मुश्किल से आज़ाद हुआ है, बहुत जानें हमने गंवाई है, बहुत कीमत हमने चुकाई है। ये हमें हमेशा याद रखना चाहिए। ये भारत का वो इतिहास है जो हर व्यक्ति को याद होना चाहिए, हर बच्चे को मालूम होना चाहिए, हर देश के नागरिक को पता होना चाहिए कि कितनी कीमती है ये आज़ादी।
अब इससे भी बड़े महत्व की बात है जो मैं कहना चाहता हूँ कि जिन शहीदों ने ये आज़ादी लाई हमारे लिए, हमने तो कोई कुर्बानी नहीं दी है। कम से कम मैं अपनी बात कह सकता हूँ, मेरी उम्र के बहुत सारे युवाओं की बात कर सकता हूँ, हमने तो इस आज़ादी की लड़ाई में कोई हिस्सा लिया नहीं है। लेकिन हमारे से पूर्व की जो पीढ़ी है जिसने बहुत सारी तकलीफें सहन करके ये आज़ादी लाई है, उन शहीदों के, उन क्रांतिकारियों के कुछ सपने रहे और उन सपनों को पूरा करने के लिए उन्होंने अपना बलिदान किया। सारे के सारे क्रांतिकारी जो इस देश की आज़ादी के लिए शहीद हुए, वो प्रत्यक्ष हुए या परोक्ष रूप से हुए, उन सबके सपने कुछ ना कुछ रहे हैं। ऐसे ही किसी ने अपनी जान नहीं दी है। पिछले कुछ वर्षों से मैं क्रांतिवीरों के जो सपने रहे आज़ादी के लिए उनको इकट्ठा कर रहा हूँ, दस्तावेज मिल रहे हैं। भारत में बहुत सारे अभिलेखागार हैं जिनको हम सब आर्काइव्स कहते हैं, नेशनल आर्काइव्स, वहाँ पर दस्तावेज रखे हुए हैं जो शहीदों के बारे में। उनमें से पता चल रहा है कि किस शहीद ने किस सपने के लिए अपने को कुर्बान किया। शहीद आजम भगत सिंह का कोई सपना था, चंद्रशेखर आजाद का कोई सपना था, अशफाक उल्ला का कोई सपना था, ठाकुर रोशन सिंह का कोई सपना था, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल का कोई सपना था, अजीमुल्लाह का कोई सपना था, बेगम हजरत महल का कोई सपना था, बहादुर शाह जफर का कोई सपना था। ये सारे क्रांतिवीर जो लड़े देश की आज़ादी के लिए, इनके कुछ न कुछ सपने रहे हैं और उन सपनों को जब हम जानने की, समझने की कोशिश करते हैं तो अफसोस होता है बहुत ज़्यादा कि किसी भी शहीद का, किसी भी क्रांतिवीर का एक भी सपना आज़ादी के बाद पूरा नहीं हुआ। हम आज़ाद हो गए 15 अगस्त सैंतालीस को, तो सबसे पहला काम जो था इस देश की सरकार के लिए, इस देश के नागरिकों के लिए, वो ये था कि हमारे शहीदों के सपनों को हम पूरा करें, जिन्होंने आज़ादी ला के हमको दी है। उनका बहुत बड़ा एहसान हमारे ऊपर है। हम हमारे शहीदों के जन्मदिन मनाते हैं, मृत्यु दिवस मनाते हैं। मृत्यु दिवस मनाते हैं तो श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं, जन्मदिन मनाते हैं तो खुशी अर्पित करते हैं। तो जिन शहीदों का जन्मदिन हम मनाते हैं, जिन शहीदों के प्रति हम श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं, उनका अगर एक भी सपना पूरा नहीं होता आज़ादी के बाद, तो उनको श्रद्धांजलि देना एक पाखंड से बड़ा कुछ नहीं। उनका जन्मदिन मनाना एक तरह का अट्टहास करने जैसा है, हंसी उड़ाने जैसा है। क्योंकि जिस आदर्श के लिए, जिस परिस्थिति को बनाने के लिए उन्होंने अपने आप को कुर्बान कर दिया, अगर वो आदर्श स्थापित नहीं होता, वो परिस्थिति नहीं बनती, तो उनका तो सारा बलिदान व्यर्थ है।
मैं एक दो नाम लेके बताता हूँ। शहीद आजम भगत सिंह को जब लाहौर जेल में फांसी हुई, उसके थोड़े दिन पहले उन्होंने एक पत्र लिखा, जिसको उन्होंने कहा कि ये मेरा घोषणा पत्र है और ये पूरे देश के लोगों को पता होना चाहिए। बात क्या थी? जब भगत सिंह को फांसी होने की घोषणा हो गई तो देश के अखबारों में एक चर्चा चल पड़ी। अंग्रेजी सरकार उस चर्चा में हिस्सेदार हो गई। अंग्रेजी सरकार कहती थी कि भगत सिंह आतंकवादी है। भारत के लोग कहते थे कि भगत सिंह क्रांतिकारी है। अब क्रांतिकारी और आतंकवादी की बहस शुरू हुई। तो अंग्रेजी अखबार जो उस समय छपा करते थे, आज भी उनमें से एक दो अखबार इस देश में चलते हैं। तो उन अंग्रेजी अखबारों में अंग्रेज सरकार के समर्थन में लिखा जाता था कि भगत सिंह और उनके जो सहयोगी हैं चंद्रशेखर, उनके जो सहयोगी रोशन सिंह, मन्मथनाथ गुप्त, ये सब आतंकवादी हैं। तो भगत सिंह को एक घोषणा पत्र जारी करना पड़ा और उनको ये बताना पड़ा कि हम आतंकवादी नहीं हैं, हमने बहुत सोच समझकर जानबूझकर ये क्रांतिकारी कदम उठाया है और हमारे कोई सपने हैं जिनके लिए हम अपने को बलिदान कर रहे हैं। हम ऐसे ही साधारण लोग नहीं हैं, आतंकवादी नहीं। उन्होंने जो घोषणा पत्र जारी किया था उसमें उन्होंने लिखा कि हम क्या चाहते हैं। उन्होंने लिखा कि हम चाहते हैं कि भारत से अंग्रेजों की सरकार चली जाए, अंग्रेजों की शासन व्यवस्था समाप्त हो जाए और उसके बाद भारत में जो व्यवस्था बने वो स्वदेशी व्यवस्था हो, पूर्ण रूप से स्वराज्य वाली व्यवस्था हो। तो उन्होंने जब घोषणा पत्र लिखा तो बहुत स्पष्ट कहा उन्होंने कि अंग्रेजों के जाने के तत्काल बाद इस देश में अंग्रेजों की शासन व्यवस्था चली जानी चाहिए। अंग्रेजों के जाने के बाद इस देश में से अंग्रेजों के बनाए हुए कानून समाप्त हो जाने चाहिए। अंग्रेजों के जाने के बाद इस देश में से अंग्रेजों के बनाए गए सब नियम बदल जाने चाहिए। अंग्रेजों के जाने के बाद इस देश में से अंग्रेजी चली जानी चाहिए। अंग्रेजों के जाने के बाद इस देश में से अंग्रेजी शिक्षा व्यवस्था खत्म हो जानी चाहिए। एक लंबा घोषणा पत्र है जिसमें 29 बातें उन्होंने लिखी और उस घोषणा पत्र पर शहीद आजम भगत सिंह ने सबसे पहले हस्ताक्षर किया। बाद में जब घोषणा पत्र जेल के बाहर आया तो उनके दूसरे सहयोगियों के हस्ताक्षर उस पर हुए। उस पर चंद्रशेखर आजाद के हस्ताक्षर हैं, उस पर ठाकुर रोशन सिंह के हस्ताक्षर हैं, उस पर रामप्रसाद बिस्मिल के हस्ताक्षर हैं। ऐसे उस जमाने के सात बड़े क्रांतिकारियों के हस्ताक्षर से वो घोषणा पत्र जारी हुआ।
सारे देश के अखबारों में वो छपा। तब भारत के लोगों को ये पता चला कि ये सारे क्रांतिकारी किसी सपने के लिए अपने आप को कुर्बान कर रहे हैं, शहादत को अपने ऊपर ओढ़ रहे हैं। और वो सपना क्या है? अंग्रेज़ चले जाएँ, ये बड़ी बात नहीं है। भगत सिंह ने तो 1928 में ये बात कही थी, आप हैरान हो जाएँगे ये सुनकर। सन 1928 में एक अखबार का संपादक भगत सिंह जी को मिलने गया लाहौर के सेंट्रल जेल में तो उन्होंने कहा कि आज़ादी तो आने ही वाली है। वो संपादक हैरान हो गया, आपको कैसे मालूम? उन्होंने कहा, मुझे मालूम है आज़ादी आने वाली है। तो संपादक ने पूछ लिया, कितने दिन में? तो उन्होंने कहा, पंद्रह सोलह साल में। आज़ादी तो आ ही जाएगी, अंग्रेज़ों को तो जाना ही पड़ेगा, वो तो यहाँ नहीं रह पाएँगे। और हम तो उनसे किसी भी तरह से आज़ादी ले लेंगे, लड़कर ले लेंगे, भिड़कर ले लेंगे, जैसे भी चाहें हम तो आज़ादी ले ही लेंगे, वो बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात यह है कि आज़ादी आने के बाद अंग्रेज़ तो चले जाएँगे, अंग्रेजियत जाएगी क्या? ये सवाल उन्होंने किया था। तो संपादक को समझ में नहीं आया अंग्रेजियत का माने क्या, तो भगत सिंह ने कहा कि अंग्रेज़ों की शिक्षा व्यवस्था, अंग्रेज़ों की कानून व्यवस्था, अंग्रेज़ों की न्याय व्यवस्था, अंग्रेज़ों की प्रशासन व्यवस्था, ये सब मिलाकर अंग्रेजियत, ये चली जाए इस देश में से, तब हमारा स्वप्न पूरा होगा। और इस बात को कहने वाले उस जमाने के सात बड़े क्रांतिकारी थे जिनके हस्ताक्षर से ये जारी हुआ। ये सारे क्रांतिकारी थे जो हिंसा को अपनी आज़ादी का रास्ता मानते थे और वो बोलते थे कि अंग्रेज़ों से हिंसा करके ही हम आज़ादी ले सकते हैं। कुछ ऐसे भी क्रांतिकारी इस देश में हुए जो अहिंसा को आज़ादी का रास्ता मान के काम करते थे। उनमें महात्मा गांधी एक थे, फिरोज शाह मेहता एक थे, गोपाल कृष्ण गोखले एक थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल एक थे। ऐसे क्रांतिकारी जो अहिंसा को रास्ता मान के चलते थे, ऐसे क्रांतिकारी जो हिंसा को रास्ता मानकर चलते थे, दोनों के समय के अलग-अलग समय के घोषणा पत्रों को मैंने पढ़ा है, वो एक ही हैं दोनों के, रास्ते अलग-अलग। महात्मा गांधी ने घोषणा पत्र जारी किया संपूर्ण स्वराज्य के लिए और महात्मा गांधी के सहयोगियों ने उस पर हस्ताक्षर किए। लाहौर में वो जारी हुआ 1930 में। तो उस घोषणा पत्र में भी यही लिखा हुआ है कि हमको संपूर्ण आज़ादी चाहिए, संपूर्ण स्वराज्य चाहिए। और उसको स्पष्ट किया गया है वो ये कि अंग्रेज़ तो चले ही जाएँगे, उनके जाने का हमें कोई मन में संशय नहीं है। अंग्रेज़ों के जाने के बाद उनकी जो व्यवस्था है वो इस देश में नहीं रहनी चाहिए।
गांधी जी भी वही बात कहते हैं, अंग्रेजियत जानी चाहिए, अंग्रेज़ों की व्यवस्था, अंग्रेज़ों के कानून, अंग्रेज़ों की शिक्षा, अंग्रेज़ों की भाषा। गांधी जी तो इतने ज़्यादा उग्र थे, वो कहते थे कि एक दिन के लिए मुझे भारत में अंग्रेज़ों के जाने के बाद राज्य चलाने का मौका मिले, सिर्फ़ एक दिन के लिए। तो सबसे पहले मैं दो ही काम करूँगा, एक तो अंग्रेज़ों के बनाए हुए सारे कानून जला दूँगा और अंग्रेज़ों की जो भाषा है अंग्रेज़ी, इसको एक दिन में पूरे देश में से खत्म कर दूँगा। अब हम ध्यान से देखें तो मैं ये मानता हूँ वो ये कि भगत सिंह हों, चंद्रशेखर आज़ाद हों, राम प्रसाद बिस्मिल हों, ठाकुर रोशन सिंह हों, अशफाक उल्ला हों, ये क्रांतिकारी हिंसा को रास्ता मान के काम करने वाले, महात्मा गांधी हों, मदन मोहन मालवीय हों या सरदार पटेल हों या उनके सहयोगी हों, फिरोज शाह मेहता वगैरह, ये अहिंसा को रास्ता मानकर चलने वाले, दोनों ही क्रांतिकारी कैंची की तरह से काम करते थे। कैंची होती है ना, सीजर जिसको हम कहते हैं, उसमें एक फलक मान लो हिंसा वाला, दूसरा अहिंसा वाला, काम दोनों मिलके अंग्रेज़ों की जड़ काटने का ही कर रहे थे। रास्ते अलग अलग थे, मान्यताएँ अलग अलग थी, उद्देश्य दोनों का एक ही था। तो मैं कहना चाहता हूँ वो ये कि जब हिंसा को आधार बनाकर क्रांति करने वाले, अहिंसा को आधार बनाकर क्रांति करने वाले सबके सपने एक ही थे, तो आज़ादी मिलने के तत्काल बाद भारत सरकार को ये करना चाहिए था कि क्रांतिकारियों के सपनों को पूरा करने के लिए इस देश में काम होना। लेकिन दुर्भाग्य से इस देश में कोई काम नहीं हुआ। मुझे तो इतना अफसोस है इस देश के बारे में, आज़ादी मिलने के बाद का देश हमारा कैसा है। हमारे देश में जिन लोगों ने शहादत दी, जिन लोगों ने बलिदान किया, जिन लोगों ने कुर्बानी दी, ऐसे लोग इस देश की सरकार की सूची में कहीं नहीं है। और जिन लोगों ने देश से गद्दारी की, अंग्रेज़ों से वफादारी की, अंग्रेज़ों से दोस्ती की, अंग्रेज़ों का सहयोग किया, वो इस देश की शासन व्यवस्था में सबसे ऊँचे पदों पर बैठे हुए। मैं आपको बहुत अफसोस की बात कहना चाहता हूँ, जो मेरे दिल का दर्द है। एक दिन मैं कानपुर रेलवे स्टेशन पर उतरा था, एक व्याख्यान देने के लिए गया था। कानपुर आप जानते हैं कि एक ज़माने में क्रांतिकारियों का घर था। नाना साहब पेशवा, तात्या टोपे, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, ये सब कानपुर में इकट्ठे होकर आज़ादी की योजनाएँ बनाया करते थे। बहुत ऐतिहासिक शहर है। तो वहाँ एक बार मैं व्याख्यान देने के लिए रेलवे स्टेशन पे उतरा, तो रेलवे स्टेशन के बाहर निकला तो वहाँ चाय की कुछ दुकानें हैं, आप कभी जाएँगे तो आपको भी दिखाई देंगी। तो एक चाय की दुकान के सामने से मैं गुजर रहा था, मेरा अचानक से मोबाइल फ़ोन बज गया। मैंने रुक के उस मोबाइल फ़ोन को सुनना शुरू किया। तो एक कान से मैं मोबाइल फ़ोन सुन रहा था, दूसरे कान से एक चाय की दुकान पर एक माँ और एक उसकी बेटी आपस में बातें कर रहे थे।
दोनों बातें मुझे सुनाई दे रही थी, फ़ोन भी सुनाई दे रहा था, उनकी बातें सुनाई दे रही थी। तो माँ और बेटी आपस में बात कर रहे थे। थोड़ी देर के बाद मेरा फ़ोन बंद हो गया और मैंने ध्यान से उनकी बात सुनी तो उनकी बात का एक ही विषय था। बेटी अपनी माँ से पूछ रही थी, हम इतने गरीब क्यों हैं? तो उसकी माँ समझा रही थी कि हम गरीब इसलिए हैं कि भगवान ने हमको ऐसा बनाया। तो मुझे थोड़ा सा क्रोध आ गया, मैंने उनकी बातों में हस्तक्षेप किया और मैंने कहा कि भगवान ने आपको गरीब नहीं बनाया, हमारे देश की शासन व्यवस्था ने आपको गरीब बनाया, सरकार ने गरीब बनाया। अगर भगवान ने आपको गरीब बनाना होता तो भारत में आपको जन्म क्यों देता? पाकिस्तान में पैदा कर देता, बांग्लादेश में पैदा कर देता, अफ्रीका में पैदा कर देता, इंडोनेशिया, मलेशिया में पैदा कर देता, आपको भारत में जन्म क्यों दिया उस भगवान ने? जो स्वर्ण भूमि है, जो पुण्य भूमि है, जो शहीदों की भूमि है, महापुरुषों की भूमि है, जो हज़ारों साल तक सारी दुनिया का केंद्र रही है, ऐसे देश में आपको जन्म मिला है तो ये तो आप भूल जाइए कि भगवान ने आपको गरीब बनाया। इस देश की सरकार की नीतियाँ हैं जिन्होंने आपको गरीब बनाया। तो ऐसी बात जब मेरी उनकी शुरू हुई तो मैंने उनका परिचय पूछ लिया, आप कौन हैं, कहाँ के रहने वाले हैं, ये चाय की दुकान कब से चलाते हैं, वगैरह वगैरह। जब उन्होंने परिचय दिया तो मेरे पैर के नीचे की ज़मीन हट गई। मुझे ऐसा लगा कि मैं कहीं बहुत नीचे गिर गया हूँ। वो माँ ने, उस बेटी ने परिचय दिया कि हम तात्या टोपे के वंशज हैं और हमारी गरीबी ने हमको चाय बेचने के लिए मजबूर किया है। उस दिन मैंने अपने आप से ये पूछना शुरू किया कि तात्या टोपे के वंशज अगर इस देश में चाय बेच रहे हैं, कौन सी आज़ादी की बात हम कर और उससे ज़्यादा क्रोध मेरे मन में इस बात का है कि तात्या टोपे जिन्होंने पूरी जवानी इस देश के लिए अपनी लगाई, आप जानते हैं, सबसे देर में पकड़े गए तात्या टोपे। अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति का संग्राम हुआ, नाना साहब पेशवा के कंधे से कंधा मिलाकर जिन्होंने काम किया, नाना साहब पेशवा को, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को, झलकारी बाई को, सारे उनके सहयोगियों को शहादत हो गई। सबसे अंत में तात्या टोपे पकड़े गए थे। इतने कुशलता के साथ उन्होंने आज़ादी की लड़ाई का नेतृत्व किया था और उनके परिवार के लोग चाय बेचें इस देश में अपना जीवन चलाने के लिए। और इसी देश में ऐसे कई लोगों को मैं जानता हूँ, आप जानते हैं, जिन्होंने अंग्रेज़ों की सरकार के साथ सहयोग किया था देश को गुलाम बनाने में, जिन्होंने अंग्रेज़ों की सरकार को सहयोग दिया था इस देश के क्रांतिकारियों को मरवाने में, वो लोग इस देश में मुख्यमंत्री बनकर राज करें।
उनके परिवारों के लोग केंद्रीय मंत्री बनकर इस देश में राज करें। आप जानते हैं एक इस देश में सिंधिया परिवार है जिसने अंग्रेज़ों की कितनी मदद की है, अंग्रेज़ों से कितनी वफादारी उन्होंने निभाई है। अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में एक तरफ़ क्रांतिकारी लड़ रहे थे, दूसरी तरफ़ सिंधिया परिवार की फौज अंग्रेज़ों के साथ क्रांतिकारियों के खिलाफ लड़ रही थी। उस सिंधिया परिवार के बड़े बड़े लोग देश में मुख्यमंत्री बने, प्रधानमंत्री के साथ केंद्रीय मंत्री बने और तात्या टोपे के परिवार के लोग चाय बेचे इस देश में। सिंधिया परिवार की तरह इस देश में एक और परिवार है, पटियाला राजघराना जिसको कहा जाता है, जिन्होंने अपनी पूरी फौज, पूरी सेना अंग्रेज़ों को दान में दे दी। एक करोड़ स्वर्ण मुद्राएँ अंग्रेज़ों को दी थी उस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के खिलाफ काम करने के लिए। उस पटियाला परिवार के लोग मुख्यमंत्री बने पंजाब के और तात्या टोपे के परिवार के लोग चाय बेचें इस देश में आज़ादी के तिरसठ साल के बाद। अगर यही है तो कैसे कहें देश आज़ाद हो गया। पंद्रह अगस्त मनाना, तिरंगा झंडा फहराना, जनगणमन गाना, ये आज़ादी का नाम नहीं है। आज़ादी इससे गहरी कोई चीज़ है। होना तो ये चाहिए था इस देश में आज़ादी के बाद कि जिन्होंने अंग्रेज़ों से वफादारी की, जिन्होंने अंग्रेज़ों के साथ दोस्ती निभाई, जिन्होंने अंग्रेज़ी सरकारों को मदद की, उन सबको इस देश में आज़ादी के बाद या तो फांसी होनी चाहिए थी या गोली से उड़ा देना चाहिए था या बम लगाकर तोप से उनका शरीर खत्म कर देना चाहिए था। वो लोग सत्ता व्यवस्था में बैठे हैं, हमारे ऊपर शासन कर रहे हैं। उस समय अंग्रेज़ों के साथ दोस्ती करके शासन करते थे, अब काले अंग्रेज़ों के साथ दोस्ती करके शासन कर रहे हैं, लेकिन हमको तो मुँह चिढ़ा ही रहे हैं। और जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए सब कुछ अपना दे दिया, तन मन धन परिवार सब कुछ कुर्बान कर दिया, उनके सहयोगी, उनके परिवारीजन चाय बेच रहे हैं, कहीं कोई छोटा मोटा नौकरी कर रहे हैं अपने जीवन को चलाने के लिए, तो लगता है कि कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो अधूरापन है इस देश की आज़ादी में, और ये अधूरापन पूरा करना ही होगा। आज नहीं तो कल शहीदों के सपनों को सम्मान देना ही होगा, आज नहीं तो कल शहीदों के परिवारी जनों को सम्मान देना होगा, आज नहीं तो कल, नहीं तो शहीदों की शहादत बेकार जाएगी, उसकी सार्थकता खत्म हो जाएगी। आने वाली पीढ़ी कैसे अपने आप को कुर्बान करेगी देश के लिए? अगर ये कहानी मैं देश के बच्चों को सुनाऊं कि तात्या टोपे ने देश की आज़ादी के लिए अपना तन मन धन वतन सब कुछ वार कर दिया और आज उनके परिवार के लोगों को चाय बेचकर ज़िंदगी बितानी पड़ रही है, तो नौजवान पीढ़ी के मन में क्या दृश्य बनेगा? कौन सा उनके दिमाग में सपना पैदा होगा? किस ताकत से वो ये कह पाएँगे कि हमारे शहीदों ने जो किया वो ठीक किया?
इसलिए मैं मानता हूँ कि आज़ादी आ तो गई है, लेकिन आज़ादी के बाद की व्यवस्था वैसी नहीं है जो आज़ादी के लिए सपना देखने वाले शहीदों ने सोची थी। इससे भी ज़्यादा खराब बातें हैं मुझे जो आपको कहनी नहीं चाहिए कि इस देश में एक नहीं ऐसे सैकड़ों शहीदों के परिवार हैं जिनके लिए खाने को पैसे नहीं। थोड़े दिन पहले शहीद आज़म भगत सिंह के परिवार के लोगों को, शहीद आज़म भगत सिंह का एक बहुत बड़ा संदूक था जो उनके दस्तावेजों से भरा हुआ था, वो सहारनपुर से लेकर और उनके अपने जलंधर ज़िले में लेके जाना था। उस ट्रंक को भेजने के लिए पैसे इकट्ठे नहीं हो पा रहे थे। इतनी गरीबी में भगत सिंह के परिवारी जन लोग रह रहे हैं इस देश में। ठाकुर रोशन सिंह के परिवार के लोग, चंद्रशेखर आज़ाद के परिवार के लोग अभी भी मध्य प्रदेश में बड़ी जलालत और गरीबी की ज़िंदगी जी रहे। एक भी शहीदों के परिवार में से ऐसा नहीं मिला मुझे। मैंने तो पिछले 10-12 वर्षों में कुछ 50 से ज़्यादा शहीदों के परिवारों में जाकर स्थिति को समझने की कोशिश की है। एक भी परिवार ऐसा नहीं मिला जो ये कहता हो कि हाँ, आज़ादी के बाद हम कोई सम्मान की ज़िंदगी जी रहे हैं, कोई सुकून की ज़िंदगी जी रहे हैं। और ये तो वो पचास परिवार हैं जिनको मैंने खोज लिया इस देश में से, पता नहीं ऐसे कितने हज़ार परिवार, कितने लाख परिवार। इसलिए हम मानते हैं भारत स्वाभिमान की तरफ़ से कि ये आज़ादी अधूरी है और ये आज़ादी पूरी तब होगी जब शहीदों के सपनों का सम्मान होगा, शहीदों के परिवारियों का सम्मान होगा, उनको इस देश में वो स्थान मिलेगा जो इस देश में आज सत्ता चलाने वालों को मिला हुआ है, जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में अपने जीवन में से कुछ नहीं गंवाया, जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में कभी कोई भाग नहीं लिया, जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में अपने खून की एक बूंद भी कभी दान नहीं की, उन लोगों के हाथ में पूरे देश की शासन व्यवस्था हो, और जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में अपना सब कुछ गंवाया, वो तिल तिल भूखे मरें, चाय बेचनी पड़े, पकौड़ियाँ बेचनी पड़े उनको, ये हमारे लिए बहुत शर्मनाक है, बहुत अफसोस है। इस व्यवस्था को ठीक करना है। इसी व्यवस्था को ठीक करने के लिए भारत स्वाभिमान का जन्म हुआ है, वरना इस अभियान की कोई जरूरत नहीं थी। तिरसठ साल हमने देखा कि कोई सरकार ये काम नहीं कर रही है। तिरसठ साल में इस देश में बीसियों सरकार आई और चली गई, अलग-अलग पार्टियों की सरकारें आई और चली गई, किसी को ध्यान में नहीं आया कि तांत्या टोपे के परिवार के लोग चाय बेचें। किसी का दिल नहीं धड़का, किसी के पेट का पानी नहीं हिला इस देश में। सालों साल से वो कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर चाय की दुकान लगाते।
इसका मतलब है कि हमारी शासन व्यवस्था में संवेदनहीनता आ गई है, पूरी तरह से संवेदन शून्य हो गया है। चोर उचक्के, लुच्चे, लफंगे, बदमाश, लंपट किस्म के लोग शासन व्यवस्था में आए, जिन्होंने अपराध किए हैं वो इस देश के मंत्री बन जाएँ, जिनको जेलों में होना चाहिए वो संसद में जाकर बैठ जाएँ, जिनको जेलों में होना चाहिए वो विधानसभाओं में जाकर बैठें, जिन्होंने ज़िंदगी भर कानून तोड़ने का काम किया है वो कानून बनाए इस देश में। ऐसी आज़ादी हमें नहीं चाहिए। इस आज़ादी की व्यवस्था को तो बदलना ही चाहिए और इसी बदलाव के लिए भारत स्वाभिमान का अभियान शुरू हुआ। मैं और एक बहुत गहरी बात आपसे कहना चाहता हूँ। थोड़ी देर पहले मैंने नाम लिया लाला लाजपत राय का, जिनकी मृत्यु हुई थी अंग्रेज़ी पुलिस के सिर पर लाठियाँ और डंडे खाने से। आपको मालूम है एक जमाना था जब अंग्रेज़ों की सरकार चला करती थी तो उन्होंने एक कानून बनाया था, उसका नाम था रॉलेट एक्ट। थोड़ा भी इतिहास आपने पढ़ा होगा तो आपको ये कानून का नाम याद आ जाएगा, रॉलेट एक्ट। ये कानून को अंग्रेज़ लागू करना चाहते थे इस देश में। कानून क्या था? किसी भी भारतवासी को कोई भी अंग्रेज़ पुलिस का अधिकारी घर में जाए, गिरफ़्तार करके जेल में डाल दे, उसके ऊपर मुकदमा ना चलाए, फिर भी वो व्यक्ति सालों साल जेल में बंद रहे, ऐसा कानून था रॉलेट एक्ट। किसी भी भारतवासी को कोई अंग्रेज़ों का पुलिस का अधिकारी रात के दो बजे, रात के तीन बजे सोते से उठाकर लाए, थाने में बंद कर दे और उसको ये ना बताए कि तुम्हारा अपराध क्या है और उसको ये ना बताए कि तुमको किस अपराध में गिरफ़्तार किया गया है, फिर भी उस व्यक्ति को बंद रहना पड़े महीनों महीनों, सालों सालों। ये कानून था रॉलेट एक्ट। अंग्रेज़ों की सरकार इस कानून को लागू करना चाहती थी। भारत के जो क्रांतिकारी लोग थे वो इस कानून का विरोध कर रहे थे। तो इस कानून का विरोध करने के लिए लाहौर में एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई थी, जैसे हम आजकल निकालते हैं सरकार की नीतियों का विरोध करने के लिए। उस रैली का नेतृत्व कर रहे थे लाला लाजपत राय और शांतिपूर्ण रैली थी। उस रैली के ऊपर एक अंग्रेज़ पुलिस अधिकारी सांडर्स ने लाठियाँ चलाई थी और इतनी लाठियाँ चलाई थी कि लाला जी की रैली से हॉस्पिटल ले जाते हुए मृत्यु हुई थी। लाला जी के सिर में लाठियाँ मारी गई थी, एक नहीं चौदह लाठियाँ मारी गई। आपको मालूम है कि लाठी मारने का भी एक नियम है पुलिस का, और वो नियम ये है कि कमर से नीचे के भाग में ही लाठी मारी जा सकती है, उससे ऊपर लाठी मारी नहीं जा सकती। नियम है ये, पुलिस का नियम। लेकिन अंग्रेज़ी अधिकारी सांडर्स ने उस नियम का उल्लंघन किया, लाला जी के सिर में लाठियाँ मारी, खून निकला, हॉस्पिटल ले गए, उनकी मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु के बाद भारत के क्रांतिवीर भगत सिंह ने अंग्रेज़ी अधिकारी सांडर्स के खिलाफ एक मुकदमा दायर करने का प्रयास किया।
और मुकदमे का आधार यही था, कानून ये कहता है कि लाठियाँ कमर के नीचे मारी जानी चाहिए थी, लेकिन शहीद आज़म भगत सिंह का कहना था कि सिर पे मारी गई, उससे उनकी मृत्यु हुई। तो <coughs> भगत सिंह का ये कहना था कि सांडर्स को सजा मिलनी चाहिए। उसके लिए पहले उन्होंने एफआईआर दर्ज कराने की कोशिश की, लेकिन आसानी से एफआईआर दर्ज नहीं हुई। तो फिर ये सब क्रांतिकारियों ने मिलकर मुकदमा करने के लिए ऊपर के अधिकारियों से बात की। तो ऊपर के अधिकारियों से जब वार्तालाप हुआ इनका, मुकदमा तो दर्ज नहीं हुआ, सिर्फ़ वार्तालाप हुआ, तो इनको पता चला कि अंग्रेज़ों की सरकार ने एक कानून बनाया हुआ है, उसका नाम है इंडियन पुलिस एक्ट। ये कानून बनाया था 1860 में और लाला जी को लाठी मारने की घटना हुई 1927 में। तो 1860 से भारत में कानून लागू था इंडियन पुलिस एक्ट। उस कानून में हर अंग्रेज़ अधिकारी को राइट टू ऑफेंस और किसी भी भारतीय व्यक्ति को राइट टू डिफेंस नहीं। इसका मतलब क्या? कोई भी अंग्रेज़ अधिकारी चाहे तो लाठियों से किसी भी भारतवासी को पीट सकता है, कोई भी भारतवासी अपनी जान बचाने के लिए लाठी को पकड़ नहीं सकता। कानून ये थे। राइट टू ऑफेंस माने अंग्रेज़ अधिकारी चाहे तो लाठियों से मार मार के आपको घायल कर दे, अधमरा कर दे, ये उसका अधिकार है, ये उसका कर्तव्य है, ये उसकी ड्यूटी है। लेकिन कोई भारतवासी उस लाठियों की मार से बचने के लिए लाठी पकड़ ले तो ये कानून के विरुद्ध है। और मुकदमा जो चलेगा वो भारतवासी पर चलेगा, क्योंकि उसने पुलिस को ड्यूटी करने से रोका। और पुलिस की ड्यूटी है कि वो लाठियों से आपको पीटे, ये उसका कर्तव्य है। तो आपने उसको रोक दिया, इसलिए मुकदमा आपके खिलाफ चलेगा। तो जब ये मामला आया और इंडियन पुलिस एक्ट की व्याख्या हुई, तो शहीद आज़म भगत सिंह को उत्तर मिला अंग्रेज़ सरकार की तरफ़ से कि सांडर्स के खिलाफ कोई केस नहीं बनता, क्योंकि सांडर्स का कर्तव्य था, अधिकार था, उसने लाला जी को मारा। अब मृत्यु हो गई तो हम अफसोस व्यक्त कर सकते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। लिहाजा सांडर्स के ऊपर मुकदमा नहीं चला, न्याय इनको नहीं मिला। तब भगत सिंह को गुस्सा आया और उन्होंने कहा कि अंग्रेज़ी शासन व्यवस्था में अगर हमको न्याय नहीं मिलता तो हम कानून को अपने हाथ में लेंगे। और उस दिन भगत सिंह ने पिस्तौल उठाई और कसम खाई कि सांडर्स को मैं मारूँगा। और उसके लिए उन्होंने योजना बनाई और उस योजना में उनके सहयोगी शामिल हुए, चंद्रशेखर आज़ाद उनके साथ शामिल हुए, उनके दूसरे सहयोगी शामिल हुए। और एक दिन उस योजना को उन्होंने पूरा किया। सांडर्स को उन्होंने गोली मारी, भगत सिंह ने गोली मारी। एक गोली में सांडर्स मर गया था, दो और मारी।
जब भगत सिंह को किसी ने पूछा कि वो तो एक ही गोली में मर गया था, दो और आपने क्यों मारी, तो भगत सिंह को गुस्सा इतना था, उन्होंने कहा रिवॉल्वर में तीन ही गोलियाँ थी, अगर तीन और होती तो मैं छह मारता उसको। क्यों? गुस्सा था उसके खिलाफ। और गुस्सा किस बात का था? सांडर्स को इंडियन पुलिस एक्ट के आधार पर राइट टू ऑफेंस मिला हुआ था और किसी भी भारतीय व्यक्ति को राइट टू डिफेंस नहीं था। अब इस अपराध की सजा क्या हुई? भगत सिंह की गिरफ्तारी हुई और उनको फांसी की सजा हुई। आपको मालूम है उनको फांसी की सजा इसी अपराध में हुई थी। उन्होंने एक बार भारत की संसद में, जिसको उस जमाने में असेंबली कहा जाता था, बम भी फेंका था, लेकिन उस बम से कोई घायल नहीं हुआ था, कोई मरा नहीं था। उस बम में ऐसा कोई गोला बारूद नहीं था, इसलिए हानि किसी की नहीं हुई थी। उसमें तो उनकी गिरफ्तारी हुई थी और कुछ साल की सजा देने का ऐलान था, लेकिन चूँकि सांडर्स को उन्होंने गोली से मारा, उस अपराध में उनको फांसी हुई थी। तो भगत सिंह जी को फांसी के पहले पूछा गया बार-बार कि आपको क्या कहना है, क्या कहना है, तो वो एक ही बात बार-बार कहते थे। जो भी कोई मिलने गया उनसे, विजिटर बुक में लिखा है, लाहौर की जेल में जो जो लोग भगत सिंह जी को मिलने गए, छोटे से लेकर बड़े तक, भगत सिंह सबको एक बात कहते थे कि मैं तो शहीद हो जाऊँगा, मुझे तो फांसी हो जाएगी, लेकिन आप सब भारतवासी मिलकर ये अंग्रेजों का कानून जिसका नाम है इंडियन पुलिस एक्ट, इसको सबसे पहले खत्म कराना। जिस दिन अंग्रेज भारत से जाएँ उस दिन इंडियन पुलिस एक्ट को जला देना, ये आजाद भारत के लिए कानून नहीं होना चाहिए। ये उनके दिल का दर्द था। अब मैं आपसे विनम्रता पूर्वक एक बात कहना चाहता हूँ, वो ये कि शहीद आजम भगत सिंह के दिल का जो दर्द था कि इंडियन पुलिस एक्ट 1860 वाला कानून बदल जाना चाहिए अंग्रेजों के जाने के बाद, लाला जी, लाला लाजपत राय को जिस अंग्रेजी कानून के तहत लाठियाँ मारी गई, पुलिस ने उनको पीटा और उनकी मृत्यु हुई, वो कानून आजादी मिलने के तिरसठ साल के बाद भी इस देश में चल रहा है, वैसे ही चल रहा है जैसे अंग्रेजों के जमाने में चलता था। अभी भी पुलिस अधिकारियों को राइट टू ऑफेंस है और किसी भी भारतवासी को राइट टू डिफेंस नहीं है। अभी भी पुलिस अंग्रेजों की तरह से ही व्यवहार करती है, जैसे अंग्रेजों की पुलिस भारतवासियों पर लाठी चार्ज करती थी, वैसे ही आजाद भारत की पुलिस भी भारतवासियों पर लाठी चार्ज करती है। जैसे अंग्रेजों की पुलिस गोलियाँ चलाती थी, वैसे ही भारत की पुलिस गोलियाँ चलाती है। पुलिस की गोलियों में लोग मारे जाते हैं, लाठी चार्ज में लोग घायल हो जाते हैं। कानून वही चल रहा है जो 1860 में बना था, बस अंतर इतना ही है कि पुलिस को लाठी चार्ज करने का आदेश देने वाले पहले गोरे अंग्रेज़ थे, अब पुलिस को लाठी चार्ज का आदेश देने वाले काले अंग्रेज़ हो गए हैं। व्यवस्था वही है, कानून वही है, नीतियाँ वही है, इसलिए हम भारत स्वाभिमान वाले ये मानते हैं, आज़ादी है कहाँ? आज़ादी तो अंग्रेज़ों के जमाने में पुलिस को थी, आपको मारने की, पीटने की। वो आज़ादी आज तिरसठ साल के बाद भी पुलिस को है, आपको मारने की और पीटने की। इस देश में कई बार ऐसे दृश्य देखने को मिलते हैं जो हम गवार नहीं कर पाते। थोड़े दिन पहले मैंने टेलीविज़न चैनल पर एक खबर देखी, शायद आपने भी देखी हो। दिल्ली में भारत देश के अंधे लोगों ने मिलकर एक प्रदर्शन किया था, थोड़े दिन पहले की घटना है। एक संगठन है हमारे देश में, उसका नाम है नेशनल ब्लाइंड्स एसोसिएशन, राष्ट्रीय अंध लोगों का संगठन। उनको आँखों से दिखाई नहीं देता। उन्होंने अपनी कुछ मांग भारत सरकार के सामने रखने के लिए प्रदर्शन किया था और मांग बहुत साधारण सी थी कि अंधे लोग अकेले कहीं यात्रा नहीं कर सकते, उनके साथ किसी न किसी एक व्यक्ति को साथ में रहना पड़ता है। तो उनकी ये मांग थी कि उनके साथ जो भी व्यक्ति यात्रा करे उसको टिकट ना लेनी पड़े, क्योंकि वो व्यक्ति अपने लिए यात्रा नहीं कर रहा है, उस अंधे व्यक्ति को सहारा देने के लिए यात्रा कर रहा है। इतनी सी मांग उन्होंने रखी थी सरकार के सामने। और इसके लिए दिल्ली में एक स्थान है जंतर मंतर, वहाँ पर उन्होंने एक प्रदर्शन आयोजित किया था। मैंने उस दिन समाचार में देखा, मेरी आँखों से पुलिस ने उन अंधे लोगों के ऊपर लाठीचार्ज किया, जो भाग नहीं सकते अपने को बचाने के लिए, जिनको कुछ दिखाई नहीं देता। और मैं देख रहा था पुलिस लाठियों से मार रही थी और वो हाथों से एक दूसरे को टटोल टटोल कर उन लाठियों से बचने की कोशिश कर रहे थे। सत्रह लोग उसमें घायल हुए थे, खून उनको निकल रहा था, लेकिन पुलिस पूरी बर्बरता से उनको पीट रही थी। उस दिन मैं अपने आप से पूछ रहा था, भारत आजाद है, हम स्वतंत्र हैं, हमारे देश में Swaraj आ गया है क्या? लाला लाजपत राय को जिस बेदर्दी से पुलिस पीटती थी, आज भी देश के लोगों को उसी बेदर्दी से पीटती है। कानून अगर नहीं बदला, व्यवस्था अगर नहीं बदली, तो आजादी का कोई अर्थ नहीं। एक और उदाहरण देता हूँ। हमारे देश में बहुत सारे लोग हैं जिनको पोलियो हुआ है और उनके पाँव काम नहीं करते, वो बाइसिकल पर, ट्राईसाइकिल पर बैठकर अपनी जिंदगी चलाते हैं। तो ऐसे कुछ हजार लोगों ने एक बार दिल्ली में अपनी मांग के लिए, कुछ जानकारी देने के लिए प्रदर्शन किया था। पुलिस ने उन पे भी लाठी चलाई थी, चौबीस लोग घायल हुए थे उसमें।
अभी थोड़े दिन पहले की घटना है, राजस्थान में सरकार एक चला करती थी जो अब चली गई, अब भूतपूर्व हो गई वो सरकार। उस सरकार ने राजस्थान में एक नियम बना दिया, नीति बना दी, हर गाँव में शराब की दुकान होनी ही चाहिए। ये नीति जिस सरकार ने बनाई वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी। और वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार स्वदेशी की बात, राष्ट्रवाद की बात, संस्कृति की बात, सभ्यता की बात करने वाले लोगों ने नीति बनाई राजस्थान में, हर गाँव में शराब की दुकान होनी ही चाहिए। क्यों? मुख्यमंत्री का आदेश है, हर गाँव में शराब बिकनी चाहिए। तो किसानों ने इसका विरोध किया था और किसानों ने यह कहा कि हमको शराब नहीं चाहिए, पीने का पानी चाहिए, क्योंकि राजस्थान में पानी की बहुत ज्यादा कटौती है, कमी। उन्होंने कहा हमारे खेत को पानी चाहिए, हमको पीने का पानी चाहिए, हमको शराब नहीं चाहिए। तो इसके लिए किसानों ने एक बहुत बड़ा प्रदर्शन किया था। उस प्रदर्शन के ऊपर राजस्थान की मुख्यमंत्री का आदेश हुआ, पुलिस ने गोलियाँ चलाई, 21 किसान मारे गए उसमें। उनका अपराध क्या था? किसानों ने सिर्फ ये कहा था कि हमें शराब नहीं चाहिए, हमें पीने का पानी चाहिए। पुलिस ने उस दिन बर्बरता दिखाई है। उस दिन भी मैंने अपने आप से पूछा, देश आजाद हो गया है क्या? हम स्वतंत्र हो गए हैं क्या? और एक घटना सुनाता हूं, ये तो बीजेपी की सरकार की बात कर रहा हूं। पश्चिम बंगाल में कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार है, वहां एक छोटा सा गाँव है, उसका नाम है नंदीग्राम। उस नंदीग्राम के किसानों ने अपनी जमीन बचाने के लिए एक आंदोलन किया था। सरकार उनकी जबरदस्ती जमीन छीन रही थी। किसानों का कहना था ये जमीन हम नहीं बेचेंगे क्योंकि इस पर हम खेती करना चाहते हैं। सरकार ने जबरदस्ती करके जमीन छीनी, किसानों ने विरोध किया, पुलिस ने उन किसानों पर गोलियाँ चलाई और बीसियों किसान उसमें मार डाले उन्होंने। बंगाल की सरकार कम्युनिस्ट सरकार थी जिन्होंने ये आदेश दिया गोली चलाने का। और कम्युनिस्ट लोग कहते हैं कि हम सर्वहारा के लोग हैं, हम आम आदमी की बात करते हैं, गरीब आदमी की बात करते हैं, फिर भी गरीबों पे गोलियाँ चली और उनको मार डाला गया, जमीनें जबरदस्ती उनसे छीनी गईं। उस दिन मैंने सोचा, क्या बीजेपी, क्या कांग्रेस, क्या कम्युनिस्ट पार्टी, क्या जनता दल, क्या कोई क्या कोई, सभी पार्टियों की सरकारें वैसे ही व्यवहार करती हैं जैसे अंग्रेज किया करते थे। आम आदमी को कुछ नहीं समझते, मार देते हैं गोलियों से, लाठियों से।
कांग्रेस की कई राज्यों में सरकारें हैं इस समय देश में, और ऐसे कम से कम बारह तेरह राज्यों की कहानियाँ मैं सुना सकता हूँ जहाँ कांग्रेस की सरकार के आदेश पर किसानों पे गोलियाँ चलाई गई, लाठियाँ चलाई गई, उसमें लोग मारे गए। तो आज आकर हम उनकी पोल खोलेंगे। उन नेताओं की जन्म कुंडली हमने बनाई है। हाँ, और उसमें यह पता चल रहा है कि 20 साल पहले जिन नेताओं के पास टूटी साइकिल नहीं थी चढ़ने के लिए, आज उनके पास मुंबई से लेकर पुणे के बीच की हजारों हेक्टेयर जमीन कहाँ से आई है, हजारों हेक्टेयर जमीन कहाँ से आई, वो बताएँ इस देश को कि उनके बाप दादों ने क्या छोड़ा था और उन्होंने देश की सत्ता में आने के बाद क्या इस देश में से लूट कर अपनी व्यवस्था बनाई। हमारे पास कुछ नेताओं की जन्म कुंडलियाँ हैं जो दादर रेलवे स्टेशन पर 20 साल पहले भाजी पाला बेचते थे, आज उनके पास बीस हजार करोड़ की संपत्ति है। हमारे पास एक नेता की जन्म कुंडली है जो नासिक में सिनेमा का टिकट ब्लैक करता था 20 साल पहले, आज उसके पास पच्चीस हजार करोड़ की संपत्ति है। हमारे पास कुछ नेताओं की जन्म कुंडलियाँ हैं जो दूध बेचा करते थे 20 साल पहले अपनी जीविका चलाने के लिए, आज उनके पास तीस हजार करोड़, पैंतीस हजार करोड़ की संपत्तियाँ हैं। कहाँ से आ गया ये सब? तो वो जवाब देंगे भगवान ने दे दिया, यही कहेंगे ना। तो हम कहेंगे ये भगवान को वापस अर्पित कर दो, भगवान ने दे दिया, भगवान को ही अर्पित कर दो, और फिर भगवान तय कर लेंगे कि इस धन का क्या करना। इस देश में कई नेताओं को सीबीआई ने पकड़ा है, आपने सुना होगा उनका जवाब, बिस्तर के नीचे से पांच पांच सौ के नोटों की गड्डियाँ निकली हैं, ऐसे कई नेता इस देश में हैं। वो एक ही जवाब देते हैं, भगवान ने दे दिया। हमारा जवाब है कि भगवान को फिर दे दो आप, उन्होंने आपको दे दिया, आप उनको दे दो, देश का काम उसमें से हो जाएगा। इन देश के अधिकारियों के बारे में भी हमने काफी काम किया है। एक अधिकारी उत्तर प्रदेश में आईएएस कैडर का है, थोड़े दिन पहले सीबीआई ने उसके घर में छापा मारा, उसके एक घर से 480 करोड़ की संपत्ति मिली। उस अधिकारी का नाम है अखंड प्रताप सिंह और वो उत्तर प्रदेश सरकार में चीफ सेक्रेटरी रहा। मैंने उसके 40 साल की नौकरी की पूरी तनख्वाह, पूरी पगार जोड़ी तो चौरासी लाख करोड़ होनी, चौरासी लाख होनी चाहिए, उसकी 480 करोड़ की संपत्ति। और उस अधिकारी ने कहा ये तो उसका एक घर है, ऐसे उसके 9 घर और हैं अभी।
ऐसे इस देश में हज़ारों अधिकारी, हज़ारों नेता हैं। जब हम ये काम में लगे तो सबसे बड़ी मुश्किल हमारे सामने पता है क्या आई? कि स्विट्जरलैंड की बैंकों में किसका खाता है, किसका नहीं, ये माहिती मिलना बड़ा मुश्किल, क्योंकि वो सीक्रेसी मेंटेन करते। तो उनको जब जब हमने संपर्क किया, उन्होंने हर बार हमको यही कहा कि आपको तो माहिती नहीं दे सकते, लेकिन आपकी सरकार कहेगी तो हम माहिती देने के लिए मजबूर हैं। आपको नहीं दे सकते, आपकी सरकार को दे सकते। तो हमने कहा ठीक है, जब हम सरकार कभी बनाएँगे तब आपसे माहिती ले लेंगे। अभी फिर माहिती लेने के लिए दूसरा रास्ता हमने पकड़ा। वो दूसरा रास्ता ये था कि हमने स्विट्जरलैंड की एम्बेसी को पत्र भेजा और ये कहा कि आपके देश में कितने भारतवासी हर साल आते हैं, ये माहिती दे दीजिए। तो उनको शक नहीं हुआ, क्योंकि वो पत्र दूसरे पते से हमने लिखा। हमने कहा कि कितने लोग स्विट्जरलैंड की यात्रा करते हैं, ये माहिती दे दीजिए। फट से माहिती आई, बानवे हज़ार भारतवासी हर साल स्विट्जरलैंड की यात्रा करते फिर हमने दूसरा पत्र भेजा कि हमको अब दूसरी माहिती ये दे दीजिए कि इसमें से कितने भारतवासी हैं जो हर महीने आते हैं आपके। हर महीने में एक बार आते हैं, दो बार आते हैं, तीन बार आते हैं, चार बार आते हैं, वो कितने हैं? और साल में एक बार आते हैं, वो कितने हैं? और इसमें से ऐसी माहिती अलग अलग कर दीजिए कि हनीमून मनाने के लिए कितने भारतवासी स्विट्जरलैंड आते हैं, वो अलग बताइए, और बाकी काम के लिए जो आते हैं वो अलग बताइए। तो उनकी दूसरी भी माहिती आ गई। उन्होंने कहा हनीमून मनाने के लिए हर साल बारह हज़ार भारतवासी आते और ये दोबारा नहीं आते, एक ही बार आते। ये दोबारा क्यों नहीं आते? तो उन्होंने कहा वो आप उनसे पूछो। तो कुछ हनीमून वालों को हमने पूछा आप दोबारा क्यों नहीं गए? तो उन्होंने कहा कुछ देखने लायक है ही नहीं उस देश में, उससे अच्छा तो अपना जम्मू कश्मीर है, उससे अच्छा उत्तराखंड है। एक ने तो मुझे बताया कि राजीव भाई क्या जाना उस देश में, दो घंटे कार चलाओ तो देश खत्म हो जाता है, दूसरे देश में घुस जाते हैं, इतना छोटा सा देश है। फिर किसी ने कहा कि वो बर्फ देखने हम गए थे, उससे सुंदर बर्फ तो जम्मू कश्मीर में दिखती है। फिर एक ने मुझे कहा दूर के ढोल सुहावने होते हैं, तो जब तक हमने देखा नहीं था स्विट्जरलैंड तब तक लगता था बहुत सुंदर है, अब देख लिया तो लगता है बेकार है, क्या करना है, तो वो दोबारा नहीं जाते। लेकिन जो बार बार जाते हैं, हर बार जाते हैं, वो अस्सी हजार।
इसका माने इन्हीं के खाते हैं स्विस बैंक। उनमें से कई हफ़्ते में एक बार जाते हैं, कुछ पंद्रह दिन में जाते हैं, कुछ महीने में दो तीन बार जाते हैं, कुछ साल में दो तीन बार जाते हैं। इन अस्सी हज़ार लोगों पे हमने कंसंट्रेट किया तो सबकी माहिती अब धीरे धीरे मिल रही है। इनमें से एक की माहिती मिली, पुणे में रहता है वो आदमी, उसका नाम है हसन अली, उसका बहत्तर हज़ार कोटि रुपए, एक ही आदमी, बहत्तर हज़ार कोटि, बहत्तर हज़ार करोड़, एक ही व्यक्ति का। और ऐसे अगर सौ इकट्ठे हो जाएँ तो बहत्तर लाख करोड़ तो ऐसे ही हो गए। तो ये अस्सी हज़ार जो खाते हैं स्विस बैंकों में, दूसरे बैंकों में, नेताओं के, अधिकारियों के, इनको राष्ट्रीय संपत्ति घोषित कराना है, कानून बना के, और ये पैसा वापस लाना है। ये 110 लाख करोड़ रुपए वापस आएगा, ये हमारा संकल्प है। और इसको लाने के लिए संसद की मदद हम ले रहे हैं। संसद अगर नहीं करेगी तो हो सकता है एक दिन संसद में ये प्रस्ताव आए और सारे नेता, सारे पुढारी एक स्वर से इसका विरोध करें और प्रस्ताव पास ना हो पाए, ये हमें मालूम है, अंदाजा है, ये हो सकता है। तो हमारा दूसरा संकल्प, और हमारा दूसरा संकल्प ये है कि अगर ये पुढारियों ने होने नहीं दिया तो हम नई संसद बनाएँगे, नए पुढारियों को चुनकर लेके जाएँगे पार्लियामेंट। और हमें भरोसा है कि सारे देश में से 545 ईमानदार लोग हमें मिलेंगे संसद में जाने के लिए, क्योंकि अभी भी इस देश में ईमानदारी समाप्त नहीं हुई है, वो जीवित है। ये ठीक है कि ईमानदारी दबी हुई है, लेकिन समाप्त नहीं हुई। हो सकता है कि हम 545 को ढूँढने के लिए निकलें और हमको 5000 मिल जाए, 10000 मिल जाए, 15000 मिल जाए। तो हमारी तैयारी है कि ईमानदार लोगों को ढूंढ ढूंढ के संसद में भेजेंगे, विधानसभाओं में भेजेंगे और लोगों को एक ही अपील करेंगे कि इनको इसलिए भेजना है कि 110 लाख करोड़ वापस लाना है, इनको इसलिए भेजना है कि अंग्रेजों की सरकार से लड़ाई लड़के 300 लाख करोड़ वापस लाना। तो लोग मदद करेंगे हमारी और लोग उनको चुनकर भेजेंगे, नई संसद बनेगी, नई विधानसभाएँ बनेगी, नई लीडरशिप आएगी और वो इस काम को करके जाएगी। उसके अलावा भी हमने पास तीसरा एक रास्ता है, सुप्रीम कोर्ट की मदद से हम ये काम कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट में एक बार एक मुकदमा हुआ था, आपको मैं पुरानी याद दिलाता हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने यूरिया घोटाले का एक मुकदमा सुना था, जब नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री थे तो यूरिया घोटाला हुआ था। 133 करोड़ रुपए पेमेंट हुआ, यूरिया नहीं आया, आपको मालूम है।
सुप्रीम कोर्ट में केस गया तो उन्होंने फैसला दिया कि 133 कोटि रुपए देश की राष्ट्रीय संपत्ति है, वो जिसके भी खाते में है, वो भारत में वापस आना चाहिए। तो सीबीआई ये जजमेंट की कॉपी लेके स्विट्जरलैंड गई, खाता ट्रेस हुआ तो पता चला नरसिम्हा राव के बेटे के खाते में वो पैसा जमा था। सीबीआई ने उसको गिरफ़्तार किया और भारत की जेल में लाकर बंद किया और आज भी वो जेल में है। उसके पिता तो स्वर्गवासी हो गए, नरसिम्हा राव का बेटा जेल में है और जो खाते में पैसा जमा था वो खाता जब्त हुआ 133 कोटि रुपए वापस आया और हमारे सुप्रीम कोर्ट के खजाने में आ गया। अब हम सुप्रीम कोर्ट में जो कहना चाहते हैं वो ये कि यूरिया घोटाले का पैसा अगर वापस आ सकता है तो चारा घोटाले का भी आ सकता है, बोफोर्स घोटाले का आ सकता है, सब घोटालों का पैसा आ सकता है। घोटाला घोटाला सब एक, पैसा पैसा सब एक, वो भी आ सकता है। और इसके लिए सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा हो चुका है। आपको जानकारी में देने आया, सुप्रीम कोर्ट में दर्ज हो गया है, मुकदमा केस फ़ाइल हो गया है। 27 सितंबर उसकी तारीख है, उस दिन बहस होगी, आपको सूचना मिलेगी अखबारों के माध्यम से, टीवी चैनल के माध्यम से। कोर्ट क्या कह रहा है? कोर्ट ने नोटिस दे दिया सरकार को। कोर्ट का नोटिस सरकार को गया है कि आप जल्दी से बताइए किस किस के खाते हैं, किस किस का पैसा है। सरकार इस समय घबराई हुई है। घबराई क्यों हुई है? जिनके खाते हैं, जिनका पैसा है, उनके समर्थन पे सरकार टिकी हुई है और चल रही है, तो उनकी घबराहट इस बात से है। अब कोर्ट का डंडा अब सरकार पे पड़ेगा और कोर्ट जब सख्ती करेगा तो सरकार को भी ये काम करना पड़ेगा। सरकार ने अभी एक पत्र भेजा है स्विट्जरलैंड में, वहाँ से बात आई है और स्विट्जरलैंड सरकार पता है क्या कह रही है? भारत सरकार ने पत्र इतना कमजोर लिखा है कि हम कुछ नहीं कर सकते, दूसरा पत्र भेजो, ताकतवर पत्र भेजो ताकि हम वो बता सकें कि किसका कितना पैसा है। लीचेस्टर नाम के एक देश में पैसा है, वहाँ से पत्र आ गया है कि हम भारत सरकार को सब माहिती देने को तैयार हैं, आप हमसे पूछो किसका कितना पैसा। और अमेरिका नाम का देश हमको कह रहा है कि आप इसकी लड़ाई लड़ो, मैं आपका साथ देने को तैयार हूं। क्योंकि जो बराक ओबामा इस समय अमेरिका का राष्ट्रपति है, उसने ये काम किया है अपने देश में। आपको मालूम है बराक ओबामा ने राष्ट्रपति बनने के बाद जितना पैसा स्विस बैंक में था अमेरिका के भ्रष्ट लोगों का, वो सब राष्ट्रीय संपत्ति घोषित किया था। उन्नीस हजार 19,740 खाते पकड़े गए अमेरिका के स्विस बैंकों में। वो सारा पैसा 470 अरब डॉलर निकला, वो पूरा अमेरिका को वापस आया। तो अमेरिका ने अगर किया तो भारत भी कर सकता है। और बराक ओबामा कह रहा है कि मैं भारत की मदद करना चाहता हूँ। एक बार किसी ने पूछा बराक ओबामा से, तुम भारत की मदद क्यों करना चाहते हो? तो कहता है कि भारत मेरे नेता का देश है। तो किसी के समझ में नहीं आया, मेरे नेता का मतलब क्या होता है? तो उसने कहा, जिसको मैं नेता मानता हूँ उसका देश है भारत। तो किसको मानते हो? तो उसने कहा महात्मा गांधी। बराक ओबामा की मेज पर महात्मा गांधी की फोटो है और उसके घर में हनुमान जी की मूर्ति स्थापित है। जब उसने चुनाव लड़ा था तो हनुमान जी की प्रतिमा भारत से मंगाई थी, उसको मंदिर बना के स्थापित किया उसने अपने घर में। बराक ओबामा आधा क्रिश्चियन है, आधा मुसलमान है, लेकिन बजरंग बली का भक्त है, महात्मा गांधी का चाहक है। तो कहता है कि बजरंग बली और महात्मा गांधी का देश है भारत, इसलिए मैं मदद करना चाहता हूं। वो तैयार है। वो भारत सरकार को कई बार कह चुका है कि अगर स्विट्जरलैंड की सरकार कुछ गड़बड़ करे तो मुझे बताओ, क्योंकि उसने अभी स्विट्जरलैंड की सरकार का स्क्रू टाइट करके पैसा निकलवाया। तो बराक ओबामा मदद करना चाहता है तो हम मदद ले सकते हैं, और वो ना भी करे तो हम अकेले भी कर सकते हैं। हम स्विट्जरलैंड के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय अदालत में मुकदमा करके भी ये पैसा ला सकते हैं, हम स्विट्जरलैंड से दादागिरी करके भी ये पैसा ला सकते हैं। स्विट्जरलैंड है कितना बड़ा देश, छोटा सा, आर्मी उसके पास नहीं, एयरफोर्स उसके पास नहीं, नेवल फोर्स उसके पास नहीं, पुलिस उसके पास नहीं। थोड़ा अगर हम टाइट कर दें, एक मिनट में दे देंगे वो सारा पैसा। तो इसलिए दादागिरी करके भी ला सकते हैं, कानून से भी ला सकते हैं, संसद की मदद से ला सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट की मदद से ला सकते हैं। रास्ते बहुत हैं, पैसा ये लाना है 110 लाख करोड़। फिर आप बोलेंगे इसका करना क्या है? करना क्या है? देश का विकास करना है, जो नहीं हुआ बासठ साल। तो 110 लाख करोड़ में क्या क्या हो जाएगा? छोटी छोटी कुछ बातें बताता हूं। हिंदुस्तान में छह लाख अड़तीस हजार तीन सौ पैंसठ गांव हैं। हर गांव में सौ सौ उद्योग हम लगाएं, सौ उद्योग हर गांव में, इसको ध्यान से सुनिएगा, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, सौ उद्योग हर गांव में लगाएं तो मात्र दस लाख करोड़ का खर्च होगा। और हमारे पास 110 लाख करोड़ है।
आप बोलेंगे कौन कौन से सौ उद्योग? हमारे भारत में दो लाख से ज़्यादा गाँव हैं जहाँ कपास पैदा होता है। जहाँ कपास पैदा होता है, वहाँ सूत बन सकता है। जहाँ सूत बन सकता है, वहाँ खादी वस्त्र बन सकता है। तो खादी वस्त्र निर्माण का उद्योग हर देश के, माने भारत देश के दो लाख गाँव में चल सकता है। और उनमें जो खादी बनेगी, वो सब हम भारतवासी खरीद कर उसका उपयोग कर सकते हैं। अभी भारत में एक प्रतिशत लोग खादी खरीदते हैं। अगर सौ प्रतिशत लोग खादी खरीदें तो दो लाख गाँवों में बनने वाली सारी खादी बिक जाएगी और पंद्रह करोड़ भारतवासियों को उससे रोज़गार मिल जाएगा। आप बोलेंगे, हम खादी क्यों खरीदें? खादी इसलिए खरीदिए कि उसका उत्पादन करने वाला शेतकरी जो कपास उत्पन्न करता है। खादी इसलिए खरीदिए कि कपास उत्पन्न होने से सूत बनता है, सूत बनने से कपड़ा बनता है। वो कपड़ा आप खरीदेंगे तो पैसा किसी शेतकरी के घर में जाता है। आप ये मानते हैं कि विदर्भ के शेतकरी आत्महत्या ना करें तो उसका एक ही रास्ता है कि आप खादी खरीदें, क्योंकि विदर्भ में सबसे ज़्यादा कपास पैदा होती है। और कपास पैदा करने वाला ही शेतकरी सबसे ज़्यादा आत्महत्या करता है, क्योंकि कपास का भाव नहीं मिलता। भाव क्यों नहीं मिलता? क्योंकि कपास के बने हुए खादी की बिक्री नहीं है। और बिक्री क्यों नहीं है? क्योंकि आप टेरेलिन, टेरिकॉट, शिफॉन, जॉर्जेट पहनते। ये टेरेलिन, टेरिकॉट, शिफॉन और जॉर्जेट आप खरीदेंगे, सारा पैसा धीरूभाई अंबानी के खाते में जाता है। करोड़पति को दस करोड़पति आप बना रहे हैं, दस करोड़पति को अबजपति बना रहे हैं। क्या आप सेवा कर रहे हैं देश की? कोई भी सिंथेटिक कपड़ा आप खरीद रहे हैं, पैसा अंबानी बंधुओं को ही मिलेगा। और अंबानी बंधुओं की एक मिनट की इनकम बीस हज़ार रुपए है। आप उस बीस हज़ार को और तीस हज़ार बना रहे हैं, क्या सेवा कर रहे हैं देश? जो भूखा मर रहा है शेतकरी, उसकी सेवा करिए, उसके घर में पैसा दीजिए। और उसकी सेवा करने का एक ही रास्ता आपके पास है कि आप खादी खरीदिए। और खादी इसलिए खरीदिए कि खादी महात्मा गांधी ने पहनी, खादी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने पहनी, खादी इस देश में भगत सिंह ने पहनी, खादी इस देश में चंद्रशेखर आज़ाद ने पहनी, खादी इस देश के क्रांतिकारियों का कपड़ा है, खादी इस देश के क्रांतिवीरों का कपड़ा है। मैंने एक दिन सोचा कि एक एक दो दो कपड़े भी खादी के खरीदने लगे हम। हमारी तौलिया, हमारा रूमाल, हमारा एक कुर्ता, एक पजामा, ऐसे ही थोड़े थोड़े कपड़े खरीदने लगे तो करोड़ों मीटर खादी बिक सकती है इस देश में। और दो लाख गाँव में उद्योगों की स्थापना हो सकती है। दूसरा एक उद्योग इस देश में हर गाँव में हो सकता है, वो क्या है? भारत में लगभग एक लाख पिचहत्तर हज़ार गाँव हैं जहाँ गन्ना पैदा होता है, ऊस पैदा होता है। और उस ऊस से हम गुड़ बना सकते हैं और वो गुड़ हम सभी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप बोलेंगे साखर का क्या करें? साखर का एक्सपोर्ट करो, गुड़ का इस्तेमाल खुद करो। साखर खाने में अच्छी नहीं है, गुड़ सबसे अच्छा है। साखर और गुड़ का अंतर बता देता हूँ एक ही मिनट में। आप खाना खाइए, मान लीजिए आप 400 ग्राम खाना खाते हैं एक बार में, इससे ज़्यादा कोई खा नहीं पाता। 400 ग्राम खाना खाया और 10 ग्राम गुड़ खा लिया आपने भोजन के बाद, तो 400 ग्राम खाने को वो 10 ग्राम गुड़ पूरा हजम करा देगा, पचा देगा। इतनी ताकत 10 ग्राम गुड़ में है। और अब इसका उल्टा बता देता हूं, आपने 400 ग्राम खाना खाया और उसके पीछे से एक चम्मच साखर आपने खाई, तो एक चम्मच साखर को पचाने में वो 400 ग्राम भोजन की पूरी ऊर्जा खर्च हो जाएगी, फिर भी वो पचेगी नहीं आपको। इतना अंतर है साखर और गुड़ में। इसलिए खाना है तो गुड़ खाइए, साखर बंद करिए। तो आप बोलेंगे फिर ये साखर कारखानों का क्या होगा? ये चलाएंगे हम, विदेशों में बेचेंगे साखर को, जिनको खानी है खाएं, मरना है मरे, हमसे क्या, ले लो। डायबिटीज में मरो, हार्ट अटैक में मरो, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा के मरो, हमको क्या लेना है ले लो। फिर उनको जागृति आ जाएगी, विदेशों में भी जागृति आएगी, तो फिर वो साखर नहीं गुड़ मांगेंगे, तो अच्छा है सब कारखाने बंद करके गुड़ बनाएंगे हम, तो सारी दुनिया को खिलाएंगे, हम खुद खाएंगे। आपको मालूम है साखर बनाने के लिए करोड़ों रुपए का प्रोजेक्ट लगता है, बैंक से लोन लेना पड़ता है, करोड़ों रुपए इन्वेस्ट करना पड़ता है। गुड़ बनाने के लिए छोटे से प्रोजेक्ट में हो जाता है, बैंक से लोन नहीं लेना पड़ता, करोड़ों रुपए खर्च नहीं होते, बहुत आसानी से हो जाता है। और कोल्हापुर, सतारा, सांगली के सब शेतकरी गुड़ बनाने की टेक्नोलॉजी जानते हैं, उनको सिखाने की जरूरत नहीं है, वो हजारों साल से बनाकर इस्तेमाल करते रहे। और गुड़ से भी अच्छी एक चीज है जो सारी दुनिया को हम खिलाएं तो बात ही कुछ और है, वो है काकवी। आपको सुनकर हैरानी होगी, वो गुड़ से भी अच्छी है। गुड़ तो अच्छा है ही, लेकिन वैज्ञानिकों ने जो रिसर्च करके दिया वो बताया काकवी गुड़ से भी सौ गुना अच्छी है। और काकवी बनाना तो सिर्फ शेतकरी जानता है, इसका माने टेक्नोलॉजी उसके हाथ में है। हम अगर उसको प्रमोशन करें, गांव-गांव में जहां भी ऊस उत्पन्न हो रहा है वहां काकवी बने, बोतल में बंद करके अच्छी पैकिंग करके सारी दुनिया में बिके, लोग खरीदने को तैयार हैं, क्योंकि उनको वो क्वालिटी की कोई चीज मिलती नहीं। हम दे सकते हैं। तो दूसरा उद्योग ये चल सकता है। तीसरा एक बड़ा उद्योग हर गांव में हो सकता है, तेल का। हमको मूंगफली का तेल चाहिए, शेंगा का तेल चाहिए, तिल का तेल चाहिए, सरसों का तेल चाहिए, और ये सब शेंगा, तिल, गाँव में उत्पन्न होता है। दो लाख गाँव हैं जहाँ शेंगा होता है, जहाँ तिल होता है, जहाँ सरसों होती है। हर जगह तेल निकल सकता है गाँव में। बिजली नहीं है तो भी तेल निकल सकता है। तेल निकालने का वो पहले एक छोटा सा कोलू चलता था, बैल की मदद से वो अभी फिर चल सकता है। और उसका निकाला हुआ तेल दुनिया में सर्वश्रेष्ठ है। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि वो तेल अगर हम खाएँ तो हार्ट अटैक कभी आ नहीं सकता, क्योंकि उस तेल से एचडीएल बढ़ता है। और अभी जो डब्बा बंद तेल हम खाते हैं उससे एलडीएल और वीएलडीएल बढ़ता है, जो हार्ट अटैक का सबसे बड़ा कारण। हमारे जो पुराने लोग थे ना पूर्वज, वो तेल वही खाते थे जो कोलू से निकलता था। धीरे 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 धीरे, जानते हैं उसमें खासियत क्या है? टेम्परेचर नहीं बढ़ता तेल का, बहुत धीमे धीमे निकलता है। तो तेल की सारी पौष्टिकता, जो उसका प्रोटीन तत्व है, वो ज़िंदा रहता है उसमें। और उसी कारण किसी को हार्ट अटैक नहीं आता था। हमारे पुरखे बहुत तेल खाते थे, तूप भी बहुत खाते थे, तो भी हार्ट अटैक नहीं आता। अभी हम डब्बा बंद तेल खाते हैं, ये डब्बा बंद तेल मशीनों से निकलता है। मशीन से जब तेल निकलता है तो टेम्परेचर इतना बढ़ता है कि तेल की सारी पौष्टिकता जल जाती है। फिर उसमें दूसरे तेल मिलाते, सरकार ने उनको लाइसेंस दिया हुआ है भेड़ सेड़ करने का, मिलावट करने का। आपको मालूम है शुद्ध तेल में बाहर से आयातित बहुत सारे दूसरे तेल मिला देते और वो तेल आपको हजम नहीं होते, फिर आपके जीवन में दुख का कारण बनते हैं। तो हम शुद्ध तेल गांव-गांव निकलवाएँगे, बैलों से फिर तेल का कोलू चलवाएँगे, बैलों को काम मिलेगा, शेतकरी को काम मिलेगा, तेल का डब्बा गाँव से भर के शहर में आके बिकेगा। और इस तेल को खाने के लिए लोग तैयार हैं, देने वाले नहीं है। छप्पन हजार कोटि रुपए का बाजार है तेल का हिंदुस्तान में। हम कम से कम दस कोटि शेतकरी को रोज़गार दे सकते हैं तेल के उद्योग। ये हम करेंगे। फिर और एक काम हो सकता है, भारत में गेहूँ उत्पन्न होता है, लगभग ढाई लाख गाँव हैं जहाँ गेहूँ होता है। जहाँ गेहूँ होता है वहाँ गेहूँ का आटा बन सकता है। अभी गेहूँ का आटा शहर में बनता है मशीन से, उसमें भी वही समस्या है, मशीन बहुत तेज घूमती है, टेम्परेचर ज्यादा हो जाता है, आटे की पौष्टिकता खत्म हो जाती है। हम तो वो हाथ वाली मशीन चलवाएँगे आटे की। हजारों साल इस देश के लोगों ने हाथ से चक्की चला के आटा पीसा है, और जिन माताओं ने ये काम किया है उनको कभी भी पुत्र या पुत्री का जन्म देने के लिए हॉस्पिटल नहीं जाना पड़ा, सिजेरियन नहीं कराना पड़ा। आप जानते हैं क्यों? जब वो चक्की चलाते हैं तो उसमें सबसे बड़ी एक्सरसाइज होती है वो गर्भाशय की होती है, पेट की होती है। और माँ का गर्भाशय सबसे ज्यादा लचीला बनता है जब आप वो चक्की चलाते हैं। और अगर गर्भाशय फ्लेक्सिबल है तो बच्चे का जन्म सबसे आसानी से हो सकता है। तो माँ के लिए बच्चे का जन्म आसान है, वो तो एक बात है। फिर हाथ से पिसा हुआ आटा खाएँगे, जिंदगी में कोई त्रास नहीं हो सकता पेट का, क्योंकि धीरे धीरे पीस कर बना है। और हमारी तो तैयारी ये है कि जो पुरुष हैं और जिनके पेट बाहर निकले हैं उनसे भी, भी चक्की चलवाएँ।
उनका भी पेट अंदर चला जाएगा, वो स्लिम और ट्रिम हो जाएँगे। ऐसे भी चक्की चलाते हैं ना, स्वामी रामदेव जी चलवाते हैं कि नहीं? फिर असली में चलवाएँगे। गांव-गांव में आटा भी बनेगा, लोगों को रोजगार मिलेगा, हमको बेस्ट क्वालिटी। और आपको माहिती है, शेतकरी गेहूं बेचे तो ग्यारह रुपए किलो और गेहूं का आटा छब्बीस रुपए किलो। तो गेहूं क्यों बेचना, आटा बना के बेचना ना, फिनिश प्रोडक्ट देना, रॉ मटेरियल गांव से बाहर नहीं लाना। भारत में नब्बे हजार गांव हैं, नाइन्टी थाउजेंड, जहां बटाटा उत्पन्न होता है। अब बटाटा जहां है वहां बटाटा चिप्स बनवाएंगे गांव-गांव से और शहर में बिकवाएंगे। विदेश की कंपनी आके बटाटा चिप्स बेचती है चार सौ से पांच सौ रुपए किलो, हम सौ रुपए किलो तो बेच ही सकते हैं। रफल्स है, हॉस्टेस है, टॉप रेमन है, ये सब चार सौ पांच सौ रुपए किलो के हैं। हम हमारे गांव का बटाटा चिप्स पचास रुपए सौ रुपए किलो बेचे, करोड़ों लोगों को काम मिल सकता। फिर टमाटर पैदा होता है पैंसठ हजार गांव में, टमाटर का सॉस गांव में बन सकता है, वो शहर में बिक सकता है। अचार है, मुरब्बा है, ऐसे सौ उद्योग हर गांव में चल सकते हैं। और <coughs> एक उद्योग में दस लोगों को भी काम मिला तो एक हजार लोगों को रोजगार हर गांव में मिलता है। और अगर एक हजार लोगों को गांव में रोजगार मिला तो एक हजार परिवार की जिंदगी सुधरेगी, इस देश का बेरोजगारी गांव से बिल्कुल खत्म हो जाएगी। और मैं तो वो दिन देख रहा हूं कि शहरों में बसे हुए लोग गांव भागकर वापस जाएंगे, क्योंकि उनके घर के पास ही उनको रोजगार मिल जाए। शहरों के लोग अगर गांव वापस चले जाएं तो झुग्गी झोपड़ियां खत्म हो जाएंगी। मुंबई की धारावी जो झुग्गी झोपड़ी है वो हमारे मुंह पर तमाचे की तरह से, वो इसलिए है कि गांव में रोजगार नहीं है तो मुंबई जाके उनको रोजगार ढूंढना पड़ता है। जब गांव में काम मिलेगा तो कोई झुग्गी झोपड़ी में क्यों रहने शहर में जाए। ऐसी व्यवस्था हम बनाना चाहते हैं और इस पूरी व्यवस्था को बनाने में मात्र दस लाख करोड़ का खर्चा है और हमारे पास एक सौ दस लाख करोड़ है। फिर बचेगा पैसा सौ लाख करोड़, उसका क्या करेंगे? फिर उसके दूसरे काम करेंगे, सड़क बनवाएंगे गांव-गांव। फिर उसके बाद बचेगा तो क्या करेंगे? बीज की व्यवस्था करेंगे, इलेक्ट्रिक करंट दिलवाएंगे हर गांव में। भारत के हर गांव में चौबीस तास इलेक्ट्रिक करंट मिले, उसके लिए साढ़े चार लाख करोड़ का खर्चा करना आसानी से कर सकते हैं। छोटे-छोटे पावर स्टेशन बना सकते हैं, एक मेगावाट के, दो मेगावाट के, और दस गांवों को बिजली सप्लाई हो वो एक पावर स्टेशन कर देगा। अभी पावर स्टेशन बहुत बड़े हैं, हजार मेगावाट के, पंद्रह सौ मेगावाट के। उनकी समस्या क्या है कि वहां जो बिजली उत्पन्न होती है ग्यारह हजार वोल्ट की होती है, और घर में जो बिजली इस्तेमाल होती है वो 220 240 वोल्ट की होती है। तो 11000 वोल्ट पे पहले बिजली पैदा करते हैं, फिर उसको स्टेप डाउन करके नीचे नीचे लाके 240 वोल्ट पे कन्वर्ट करते हैं। हज़ारों यूनिट बिजली फालतू में बर्बाद होती है। हम इस व्यवस्था को बदलना चाहते हैं। एक यूनिट भी बिजली बर्बाद नहीं होनी चाहिए। क्या करें? छोटे पावर स्टेशन बनाओ, एक मेगावाट का बनाओ, दो मेगावाट का बनाओ तो बिजली ही 240 वोल्ट की पैदा करो। तो स्टेप डाउन करनी ना पड़े। तो घरों में इस्तेमाल करने के लिए बिजली अलग, कारखानों में अलग, रेलवे के लिए अलग, ये तीन स्तर पर हम अलग अलग कर देंगे तो फालतू बिजली खराब नहीं होगी और जितनी बिजली हमने बचाई उतनी उत्पादन हो जाएगी। और 35 से 37 प्रतिशत हमारे यहाँ जो ट्रांसमिशन लॉस है, ये पूरा हम खत्म कर सकते हैं। छोटे पावर स्टेशन बना के ये काम कर सकते हैं। ये करने के बाद भी पैसे बचेंगे। तो हॉस्पिटल बना देंगे, स्कूल बना देंगे, कॉलेज बना देंगे, सब हो जाएगा, गाँव में कुछ नहीं बचेगा तो भी हमारे पास 60 लाख करोड़ बचेगा। 50 लाख कोटी में सब काम हो जाएगा। फिर हमें सोचना पड़ेगा अब क्या करें, कुछ करने के लिए नहीं तो फिर योग करेंगे, प्राणायाम करेंगे, हम सुधरेंगे, उनको सुधारेंगे, अपनी सीट सब स्वर्ग में बुक कराएँगे, और क्या करेंगे, फिर यही करेंगे। और 60 लाख कोटी जो बच गया उसको फिक्स डिपॉजिट में रख देंगे भारत माता के नाम से, उसका 10 टका का ब्याज भी मिला साल का तो 6 लाख कोटी हो गया। उतने पैसे से देश का बजट बना लेंगे, टैक्स लगाने की जरूरत नहीं है, पूरे देश को जीरो टैक्स बना लेंगे। अभी अंग्रेजों के समय के बनाए हुए चौसठ तरह के टैक्स, तेईस अंग्रेजों के और काले अंग्रेजों के, चौसठ तरह के सब टैक्स खत्म कर दें तो भी ये देश चलेगा। एक भी टैक्स हम नहीं लें। इनकम टैक्स खत्म, सेंट्रल एक्साइज खत्म, सेल्स टैक्स खत्म, रोड टैक्स खत्म, टोल टैक्स खत्म, कॉरपोरेशन का टैक्स खत्म, सारे टैक्स खत्म। फिर आप बोलेंगे तो देश कैसे चलेगा? जो बचा पैसा है स्विस बैंक का उसके ब्याज पे चलेगा। और कभी कमी पड़ेगी पैसे की, वैसे तो पड़ेगी नहीं, क्योंकि विकास का सब काम हो गया तो फिर पैसे की जरूरत क्या। अगर मान लीजिए कमी पड़ेगी तो लोगों से दान मांग लेंगे। भारत के लोग तो बहुत दान देते, देश के लिए भी दान देंगे। कारगिल युद्ध हुआ तो लोगों ने दान दिया, गुजरात में भूकंप आया तो दान दिया, उड़ीसा में बाढ़ आई थी तो दान दिया, बिहार में अभी बाढ़ आई थी तो हमने दान दिया। तो भारत के लोग तो दान देते हैं, दानवीर हैं, दान मांग लेंगे देश के लिए जरूरत पड़ेगी तो। और मुझे लगता है कि दान ज्यादा देंगे, टैक्स नहीं देते, क्योंकि टैक्स वीर नहीं है, दानवीर है। इस देश के ऐसे बहुत लोगों को मैं जानता हूँ जो टैक्स में पैसा बचाने के लिए चार्टेड अकाउंटेंट्स रखते हैं और रोज दान देते हैं लाखों रुपए का। मैं उनको कहता हूँ लाखों रुपए आप दान दे रहे हो तो टैक्स में क्यों नहीं देते? वो मुझे बहुत गहरी बात कहते, वो कहते राजीव भाई भारतीय संस्कृति में कुपात्रों को दान नहीं देते।
ये टैक्सेशन का डिपार्टमेंट कुपात्र लोगों का, इनको हम एक पैसा भी नहीं दे सकते। सुपात्र को हम चाहे उतना दे सकते। मैंने एक दिन कैलकुलेशन किया, आप सोचेंगे, हैरान हो जाएँगे। हर आदमी चाय के एक प्याले के बराबर का धन, चाय का एक प्याला पाँच रुपए का है ना, हर आदमी पाँच रुपए भारत देश को रोज दान दे दे तो साल भर का कुल कलेक्शन इनकम टैक्स से तीन गुना ज़्यादा आता है। इतनी ताकत है दान में। और हम जब सारे टैक्स खत्म कर दें, income tax, central excise, sales tax, road tax, toll tax, तो लोग तो और ज़्यादा दान दे देंगे, क्योंकि उधर से पैसा बचेगा उनका। देश के लिए दान देने में किसी को त्रास नहीं। वो ये कहते हैं कि दान लेने वाले में पात्रता होनी चाहिए। लोग तो करोड़ों रुपए देने को तैयार हैं इस देश में। तो हम दान आधारित देश चलाएँगे। और अगर कभी टैक्स लगाना भी पड़ा, मान लीजिए, वैसे तो ज़रूरत पड़ेगी नहीं, फिर भी हमने हिसाब जोड़ रखा है कि अगर टैक्स की कहीं कोई थोड़ी भी ज़रूरत पड़ी तो भारत में जो ट्रांजैक्शन होता है रोज का, बैंक में होता है चेक और ड्राफ्ट से एक लाख पच्चीस हज़ार कोटी रुपए रोज का, कैश में ट्रांजैक्शन होता है पाँच लाख कोटी रुपए का, दोनों जोड़ दें तो छह लाख पच्चीस हज़ार कोटी का डेली ट्रांजैक्शन है। एक साल का ट्रांजैक्शन निकालें तो तीन सौ पैंसठ का गुणा कर दें। इस पूरे ट्रांजैक्शन पर अगर दो टका टैक्स ले लें तो आज के टैक्स से कुल मिलाकर तीन गुना ज़्यादा इकट्ठा होता है। सिर्फ़ दो टका ले लें और एक टका ले लें तो आज के कुल टैक्स से डेढ़ गुना ज़्यादा इकट्ठा होता है। माने पैसे की कोई कमी नहीं पड़ेगी इस देश में। और लोग मुझे कहते हैं कि आप चौसठ तरह के टैक्स हटा दो, हम बहुत आसानी से आप जो कहोगे वो दान में दे देंगे। इस देश में बहुत सारे उद्योगपतियों को मैंने बात की है, वो ये कहते हैं कि आप ये कर दो काम, हम आपको गारंटी देते हैं कि एक एक हज़ार गाँव को हम उतनी सुविधाएँ दे देंगे जितनी शहर में। और एक एक भारत का बड़ा उद्योग, टाटा, बिरला, डालमिया वगैरह वगैरह, एक हज़ार गाँव को अगर गोद लेकर विकास कर दे तो भारत के हर गाँव की तकदीर बदल जाएगी, कहानी दूसरी हो जाएगी। वो ये कहते हैं हमें क्या फ़र्क पड़ता है, जो हम सरकार को दे रहे थे टैक्स में वो गाँव को लगा देंगे, हमें तो पैसे लगाने ही है। तो विकास की सारी योजनाएँ इस तरह से हम बना सकते हैं, इस देश को जीरो टैक्स बना सकते हैं। और जीरो टैक्स होते ही दो फायदे होंगे। पहला फायदा ये होगा कि महँगाई एकदम नीचे आएगी, सत्तर प्रतिशत चीजों के दाम एक झटके में खत्म हो जाएँगे। जो चीज आपको सौ रुपए की मिल रही है वो तीस रुपए की।
अगर हम सारे टैक्स खत्म कर दें इस देश में से तो मैं आपको छोटी बातें बताता हूँ। एक लीटर पेट्रोल मिलेगा बारह रुपए का, एक लीटर डीजल मिलेगा साढ़े सात रुपए का, एक रसोई गैस का सिलेंडर मिलेगा चालीस रुपए का, एक पेन आपको मिल जाएगा दो रुपए का, दाल मिल जाएगी बारह पंद्रह रुपए किलो, चावल मिल जाएगा सत्रह अठारह रुपए किलो, साखर मिल जाएगी बारह तेरह रुपए किलो। आप न्यूयॉर्क जाएँ और न्यूयॉर्क से वापस आएँ, सात हजार रुपए में सब काम हो जाएगा जो अभी नब्बे हजार में होता है। आपका बेटा अगर इंजीनियरिंग पढ़ेगा आईआईटी में तो पांच साल का खर्चा पच्चीस हजार आएगा जो अभी पांच लाख आता है। एमबीबीएस करेगा तो एक पांच साल का उसका खर्चा पैंतीस चालीस हजार आएगा। सब टैक्स कम होंगे, हर चीज सस्ती हो जाएगी। और जब चीजें सस्ती होंगी तो गरीब से गरीब आदमी को जिंदगी बिताने का रास्ता खुलेगा। और एक सबसे बड़ा काम ये होगा कि आपको अभी बहुत पगार मिलती है तो भी घर खर्च नहीं चलता, क्योंकि महंगाई आपकी मार करती है। फिर पगार थोड़ी सी भी मिलेगी तो घर खर्च बहुत अच्छे से चलेगा। मेरे पिताजी मुझे बताते हैं कि वो सरकारी नौकरी में पहली बार आए तो उनको ढाई सौ रुपए की पगार मिली थी। उसमें उन्होंने घर का सारा खर्च चलाया था और तीन तोला सोना खरीदा था पहली पगार से। ढाई सौ रुपए मिली थी। घर का खर्च चलाने के बाद तीन तोला तीस ग्राम सोना खरीदा था। और वो कहते हैं हर महीने में मैं तीस ग्राम सोना खरीदता था, इतनी ढाई सौ रुपए की वैल्यू थी। अब अब तीन तोला सोना खरीदना हो तो तीस हजार तो ऐसे ही चाहिए, अब तो पैंतालीस हजार चाहिए। पैंतालीस हजार तो सोने के लिए चाहिए, पंद्रह बीस हजार घर चलाने के लिए, माने पचास हजार का खर्चा मिले तो तीन तोले सोना खरीदे और घर खर्च चले। इतनी महंगाई बढ़ी है, इतना इन्फ्लेशन बढ़ा है, ये खत्म कर सकते हैं हम। कम पैसे में जिंदगी गुजर सकती है, कम पगार में जीवन चल सकता है। और कम पगार में जीवन चलने लगे तो सिक्स्थ पे कमीशन की जरूरत नहीं, फिफ्थ पे कमीशन की जरूरत नहीं, फोर्थ पे कमीशन की जरूरत नहीं। ये सब खत्म कर सकते हैं। व्यक्ति को असमानता से निकालकर हम समानता में ला सकते हैं। ये व्यवस्थाएं हो सकती है। और एक सबसे बड़ी बात मैं कहना चाहता हूं, अगर टैक्स खत्म हो जाए, इनकम टैक्स, तो काला धन रह नहीं सकता, ब्लैक मनी होगा नहीं। ब्लैक मनी होगा नहीं तो कोई बेईमान हो नहीं सकता, सब ईमानदार हो जाए। और जिनके पास काला धन नहीं है वो रिश्वत किसी को दे नहीं सकते। जब मनी ब्लैक होता है तभी रिश्वत दी जाती है और ली जाती है। जब काला धन रहेगा नहीं तो कोई रिश्वत देगा नहीं, कोई लेगा नहीं। तो ईमानदारी ऐसे ही पूरे देश में आ जाएगी। और एक बड़ा काम होगा, काला धन होगा नहीं तो सब धन सफेद होगा। सफेद होगा तो या तो बैंकों में जमा होगा या उद्योगों में लगेगा, व्यापार में लगेगा, या लोग उसको खर्च करेंगे। अभी भारत में 36 लाख कोटि रुपए का काला धन है। इनकम टैक्स खत्म करते ही ये सारा सफेद हो जाए।
और जब धन सफ़ेद हो जाएगा तो कोई भी उस धन का एक पैसा स्विस बैंक में ले जाके जमा करेगा नहीं, क्योंकि वो व्हाइट मनी है, वो ब्लैक नहीं। तो स्विस बैंकों में पैसा जाना बंद हो जाएगा। जो पैसा जमा होगा, वो भारत की बैंकों में ही जमा होगा। और जो यहाँ जमा होगा पैसा, वो यहाँ की समृद्धि बढ़ाने के काम में आएगा। माने बहुत जल्दी हम इस देश को सोने की चिड़िया फिर बना लेंगे, मुश्किल कुछ नहीं। एक काम हम और करना चाहते हैं कि जो बड़े नोट हैं हमारे देश में, हज़ार के, पाँच सौ के, सौ के, ये बंद करना है, छोटे नोट चलाना। क्यों? अभी पाकिस्तान एक देश है जो नकली नोट छाप छाप के हमारे यहाँ डालता रहता है, आपको मालूम है। और हमारी करेंसी में पंद्रह प्रतिशत नोट अभी नकली आ चुके हैं। स्टेट बैंक ऑफ़ india के एटीएम से नकली नोट निकल रहे हैं, ये हालत हो गई है। कहाँ से आ रहे हैं? सब पाकिस्तान छाप के डाल रहा है। पाकिस्तान से जो एजेंट आते हैं नकली नोट लेकर, उनको अभी थोड़े दिन पहले सीबीआई वालों ने पूछा और कहा कि तुम हज़ार के नोट लाते हो, पाँच सौ के लाते हो, सौ के लाते हो, पचास का नोट क्यों नहीं लाते? तो कहते हैं पाकिस्तान छापता नहीं वो पचास का नोट। क्यों नहीं छापता? तो एक एजेंट ने कहा कि पचास रुपए का नोट पाकिस्तान में छपे और भारत में लाकर उसको हम चलाएँ तो पचपन रुपए खर्च होते हैं उसमें। इसलिए हम पचास का नोट नहीं छापते, हज़ार का, पाँच सौ का, सौ का। अब पाकिस्तान की इस योजना को विफल करना हो तो आप हज़ार पाँच सौ सौ के नोट बंद कर दो, पचास के ही नोट रखो। और हज़ार पाँच सौ सौ के नोट जिनके भी पास हैं, एक दिन रिज़र्व बैंक ऐलान करे कि आप उसको एक्सचेंज कर लो, बैंक आपको पचास के नोट दे देगा। दो फ़ायदे होंगे, पाकिस्तान की योजना ध्वस्त, दूसरा फ़ायदा होगा कि फिर कोई माई का लाल रिश्वत कैसे देगा वो हम देखेंगे। अभी दस करोड़ की रिश्वत देनी है तो एक ब्रीफ केस में हज़ार के नोट भर के दे आता है कोई, फिर दस कोटी की रिश्वत देनी है तो ट्रक भर के ले जाना पड़ेगा। देने वाला भी परेशान, लेने वाला भी परेशान। कोई आदमी ट्रक भरा हुआ कहाँ रखेगा घर में, और जो देने जा रहा है वो कितनी जगह चेक होगा और पकड़ा जाएगा। तो घूसखोरी, रिश्वतखोरी सब अपने आप खत्म हो जाएगी। और जो गंभीर बात मैं कहना चाहता हूँ वो ये, अपने भारत में चौरासी कोटि लोग ऐसे हैं जो एक दिन में बीस रुपए ही खर्च कर पाते हैं, तो उनको तो हज़ार के नोट की ज़रूरत नहीं, उनको तो बीस रुपए चाहिए, दस रुपए चाहिए। तो उसके लिए तो हमें ये करना ही पड़ेगा।
बड़ी करेंसी के नोट हम खत्म करना चाहते हैं। और एक दो काम हम करना चाहते हैं इस देश में। शिक्षा व्यवस्था इस देश की बदलना चाहते हैं। स्वदेशी शिक्षा हमें लानी है। ये जितनी अर्थव्यवस्था की बातें हैं वो हम लोग कहते हैं कि स्वदेशी अर्थव्यवस्था में हम ये करना चाहते हैं, शिक्षा में स्वदेशीकरण करना चाहते हैं। अभी शिक्षा है वो मैकॉले की है, आप सभी जानते हैं। जितना पाठ हम पढ़ते हैं, जो अभ्यास करते हैं, वो सब मैकॉले का। पाठ्यक्रम बिल्कुल हमने नहीं बदला तिरसठ साल के बाद भी। मैकॉले ने यह पाठ्यक्रम बनाया था भारत में कारकुन तैयार करने के लिए। अब हम वही पाठ्यक्रम चला रहे हैं, हमारे बच्चों को कारकुन ही बना रहे हैं, और उससे ज्यादा क्या बन रहा है। और इस मैकॉले के पाठ्यक्रम में सबसे बड़ी बुराई है कि ये अंग्रेजी का है पूरा, और अंग्रेजी हमारी मातृभाषा नहीं, वो विदेशी भाषा है, हमको आती नहीं है और आनी भी नहीं चाहिए। क्यों आनी चाहिए? हमको मराठी आनी चाहिए, संस्कृत आनी चाहिए, हिंदी आनी चाहिए, कन्नड़ आनी चाहिए, तमिल आनी चाहिए, तेलुगु आनी चाहिए, अंग्रेजी क्यों आनी चाहिए? किस अंग्रेज को हिंदी आती है जो हमको अंग्रेजी आनी चाहिए? बताओ ना, किस अंग्रेज को मराठी आती है जो हमको अंग्रेजी आनी चाहिए? अंग्रेजी तो नहीं आनी चाहिए। और इस देश में सबसे ज्यादा विद्यार्थी नापास होते हैं वो अंग्रेजी में, कारण कि मातृभाषा नहीं है उनकी, इसलिए नापास होते हैं। बंद करो इस अंग्रेजी को, कोई नापास नहीं होगा, कोई फेल नहीं होगा। विषय पढ़ाओ ना, विषय का ज्ञान दो, गणित का ज्ञान दो, भौतिक शास्त्र का ज्ञान दो, रसायन शास्त्र का ज्ञान दो, इंजीनियरिंग सिखाओ, मेटलर्जी सिखाओ, केमिकल इंजीनियरिंग सिखाओ, कुछ भी सिखाओ, विषय सिखाओ। ये भाषा के चक्कर में क्यों फंस गए? और भाषा भी मूर्खों की है, कुछ दम नहीं है उसमें। कुछ लोग ऐसा तर्क देते हैं कि अंग्रेजी अंतर्राष्ट्रीय भाषा है, बिल्कुल नहीं। दुनिया में 200 देश है, मात्र 14 देशों में अंग्रेजी चलती है, बाकी कहीं अंग्रेजी नहीं। और वो 14 देश वो है जो अंग्रेजों के गुलाम थे। Australia, New Zealand, Canada, America, फिर ब्रिटेन, फिर स्कॉटलैंड, फिर आयरलैंड, फिर भारत, फिर पाकिस्तान, फिर बांग्लादेश। इन्हीं देशों में अंग्रेजी है क्योंकि ये गुलाम थे अंग्रेजों के, बाकी कहीं नहीं है। फ्रांस में फ्रेंच है, जर्मनी में जर्मन है, रूस में रशियन है, जापान में जापानीज है, चीन में चाइनीज है, डेनमार्क में डेनिश है, नीदरलैंड में डच है। सब देशों की अपनी भाषाएँ। कोई देश अंग्रेजी में काम नहीं करता, बात भी नहीं करता। और इन सब देशों के लोगों से जब मैं बात करता हूं, कहता हूं तुम अंग्रेजी क्यों नहीं सीखते? उन्होंने कहा क्यों सीखना, मूर्खों की भाषा है। और अंग्रेजी की मूर्खाई हमें समझ में आती है, फिर भी हम उसको चिपक के पकड़ के रखे हो। दुनिया में किसी भी भाषा में इतनी मूर्खता नहीं है जितनी अंग्रेजी में। PUT put, BUT but, BUT but, PUT पट, सीयूटी कट है, बीयूटी बट है, तो पीयूटी पट होना चाहिए कि नहीं? और अगर पीयूटी पुट है तो बीयूटी बुट, सीयूटी कुट होना चाहिए।
कुछ और छोर ही नहीं है, इतनी मूर्खता की भाषा। अंग्रेज़ी की मूर्खाई क्या है? एक जगह सी एच होता है का और एक जगह सी एच होता है चा। अंग्रेज़ी का एक शब्द है chemistry C H E M I S T R Y chemistry ठीक है? तो Chopra C H O P A R A Chopra तो यहाँ कोपड़ा होना चाहिए। और अगर C H O P A R A Chopra है तो उधर केमिस्ट्री होना चाहिए C H E M I S T R Y और जब भी अंग्रेज़ी के लोगों से बात करो, ये क्या चक्कर है, वो कहते पता नहीं, अब है तो हम कर रहे हैं। मूर्खों की भाषा ऐसी होती है। अंग्रेज़ी जो है ना, बहुत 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 रद्दी भाषा है। इसके पास शब्द नहीं है अपने। पांचवी शताब्दी में तो ये भाषा बनी है। आपको मालूम है अंग्रेज़ी का इतिहास मुश्किल से हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ साल पुराना। पांचवी शताब्दी के पहले तो अंग्रेज़ी ही नहीं थी। पूरे इंग्लैंड और स्कॉटलैंड और उसमें लैटिन चलती थी। अंग्रेज़ी उसमें से उधार लेके कुछ शब्दों से शुरू हुई। फ्रेंच से उधार लिया, जर्मन से लिया, लैटिन से लिया, इससे लिया, कुछ हिंदी से लिया, खिचड़ी बना दिया उन्होंने। शब्द नहीं है उनके पास। इतनी गरीब भाषा है ये जो दुनिया में कहीं नहीं है। इनके पास ले दे के एक ही शब्द है, अंकल। काका, मामा, मौसा, फूफा, काका का काका, मामा का मामा, मौसा का मौसा, सब एक ही है, अंकल। शब्द ही नहीं और ले दे के एक शब्द है, आंटी। काकी भी है, मामी भी है, मौसी भी है, सब आंटी। ये भारत में तो नहीं होता। हमारे यहाँ तो जितने भी रिश्ते हैं, हर एक के लिए अलग शब्द है, इनके पास शब्द ही नहीं। और ऐसी मूर्खता के शब्द हैं, समझ में नहीं आते। फादर इन लॉ कौन सा? इधर वाला इधर वाला, कौन सा father in mother in law कौन सी? इधर वाली की इधर वाली? मूर्खताओं की भाषा। अच्छा मैं अगर आपसे हिंदी में या मराठी में ये कहूँ कि ये व्यक्ति किसी व्यक्ति का साला है, ठीक है? आप एक मिनट में पता लगा लेंगे साला है या माने उसकी बहन का भाई है, ठीक है? अगर मैं कहूँ कि ये उसका जीजा है, इमीडिएट में पता लगा लेंगे। अंग्रेज़ी में साला और जीजा दोनों के लिए एक ही शब्द है, ब्रदर इन लॉ। अब पता ही नहीं है कि वो साला है कि जीजा है। है मूर्खों की भाषा की नहीं? अब ये मूर्खों की भाषा में हम फंसे हुए हैं और अपने को बहुत स्मार्ट समझते और ये मूर्खता पता है कहाँ तक जाती है? हम हिंदुस्तानी लोग अंग्रेज़ी के चक्कर में फंस के हमारा कचरा हो गया। ना हम अंग्रेज़ हो पाए, ना भारतीय रह पाए। आधे अंग्रेज़, आधे भारतीय। वो कैसे है? किसी के घर में जाओ तो पिताजी का नाम रामदयाल, माताजी का नाम गायत्री देवी, बेटे का नाम टिंकू। अब मैं पूछता हूँ, ये रामदयाल और गायत्री देवी का टिंकू कहाँ से आया? और जिन्होंने नाम रखा है ना टिंकू, उनको पूछता हूँ, आपको इसका अर्थ मालूम है टिंकू? अंग्रेज़ी की वेबस्टर डिक्शनरी में टिंकू का अर्थ है आवारा लड़का। जो बाप की ना सुने, माँ की ना सुने, वो टिंकू है। और यहाँ अच्छे खासे अपने बेटे को आप टिंकू बोल बोल के टिंकू बना रहे। क्या मूर्खता के नाम रखे? कैसे कैसे नाम रखते हैं? डब्लू, बबलू, पिंकू, टिंकू, बबली, डबली, ट्विंकल, डिम्पल, क्या मूर्खता। कुछ नामों की कमी है अपने संस्कृत में, मराठी में, हिंदी में। क्यों आप ये फालतू अंग्रेज़ी नाम? और ऐसी मूर्खाई है इस देश में अंग्रेज़ी के नाम पे। कभी कभी कुछ घरों में मैं चला जाता हूँ भोजन आदि करने के लिए, क्योंकि मैं भोजन होटल में नहीं करता, ठहरता भी होटल में नहीं, किसी के घर में ठहरता हूँ, खाता भी घर में ही हूँ, तो अक्सर घरों में जाता रहता हूँ, तो वहाँ अंग्रेज़ी की मूर्खाई दिखाई देती है। अभी थोड़े दिन पहले मैं किसी के घर में गया दिल्ली, तो उनके एक छोटे से बेटे को माता पिता ने मेरे सामने लाके खड़ा कर दिया, ये हमारा बेटा है। मैंने कहा ठीक है, बहुत अच्छा, ये बहुत होशियार है। मैंने कहा अच्छा, ये बहुत अच्छी कविताएँ सुनाता। मैंने कहा अच्छा सुनवाओ जरा। तो उन्होंने कहा बेटे पोएम सुनाओ अंकल को। मैंने कहा मैं अंकल तो नहीं हूँ। कहने लगे फिर क्या है? मैंने कहा काका बना लो, मामा बना लो, कुछ बना लो, अंकल तो नहीं हूँ। जो सुविधा है बना लो, मामा बना लो, काका बना लो, कुछ कर लो। तो फिर बच्चे ने कविता सुनाना शुरू किया, rain rain go away, come again another day, little baby wants to play. मैंने बच्चे को पूछा तुमको अर्थ मालूम है इस कविता का? नहीं मालूम। क्यों सीखा? मम्मा ने सिखाया। मम्मा को पूछा आपको अर्थ मालूम है? नहीं मालूम। क्यों सिखाया? उसकी टीचर ने सिखाया। टीचर को फोन लगाया, आपको अर्थ मालूम है इस कविता का? नहीं मालूम। किसने सिखाया? हमारे टीचर ने सिखाया। अब मूर्खों के मूर्ख कविता सिखा रहे हैं, rain rain go away, come again another day. फिर मैंने उस बच्चे को समझाया इस कविता का अर्थ है बारिश बारिश तुम चली जाओ, यहाँ मत आओ क्योंकि मुझे खेलना है। अब भारत के बच्चे ये कविताएँ गाएँ, बारिश बारिश तुम चली जाओ यहाँ मत आओ, और करोड़ों बच्चे ये कविताएँ गाएँ। भगवान ने सुन ली तो भगवान ने अगर कविता सुन ली तो बारिश को वापस बुला लेगा, यहाँ बारिश होगी नहीं। और साठ टक्का शेती बारिश पर इस देश में ज़िंदा रहती है, वहाँ अगर बारिश नहीं होगी, आप भूखे मरेंगे, मैं भूखा मरूँगा, शेतकरी भूखा मरेगा। तो भारत में इस कविता की गरज क्या, ज़रूरत क्या? ऐसे मूर्ख लोग अंग्रेज़ी में कविता इसकी। फिर उसकी आई ने, बच्चे की आई ने कहा, फिर कौन सी कविता सिखाऊं? तो मैंने कहा, कविता सिखाओ, ये रे ये रे पाउसा, तुला दे तो पैसा पैसा झाला खोटा, पाऊस आला मोठा। ये कविता सिखाओ, क्योंकि ये कविता भारत की आत्मा है। आत्मा क्यों है? जिस देश में साठ टक्का शेती पाउस आधारित है, उस देश में पाउस को बुलाने की ही कविता हो सकती है, भगाने की कैसे हो सकती है? तो हमारे बच्चों को तो यही सिखाना चाहिए, बारिश बारिश तुम जल्दी आओ, बार बार आओ, मैं तुमको पैसा देना चाहता हूँ, इसलिए आओ। ये भारत की कविता है। अंग्रेज़ों की कविता रेन रेन गो अवे। कविता भी जो होती है ना, वो अपनी ज़रूरत, अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता, अपनी परंपरा से निकलती है। अंग्रेज़ों की संस्कृति, अंग्रेज़ों की सभ्यता, उनकी परंपरा हमसे बिल्कुल अलग है। इंग्लैंड में बारिश कभी भी आती है, यूरोप में बारिश कभी भी आती है, वहाँ के बच्चे शाम को बाहर खेल नहीं सकते, कभी भी मौसम खराब हो जाता है, इसलिए वो कविता गाते हैं, रेन रेन गो अवे। हमारे यहाँ तो बारिश साल में सिर्फ़ तीन महीने आती है और उसका दिन फिक्स है, इस दिन से लेकर इस दिन तक। तो हम कैसे गा सकते हैं रेन रेन गो अवे? और बारिश का समय जब निश्चित है और बारिश पर पूरे देश की अर्थव्यवस्था निश्चित है, तभी इस देश में बारिश आधारित बहुत सारे साहित्य लिखे गए हैं, बहुत सारी किताबें लिखी गई हैं। हमारे देश में महाकवि कालिदास ने जो मेघों का वर्णन किया है और उसमें से जो उस उत्साह उत्पन्न होता है सुनकर, बोलकर, वो हमारी संस्कृति का हिस्सा है, क्योंकि ज़रूरत है हमारी। महाकवि कालिदास इंग्लैंड में नहीं हो सकते, जो मेघों का इतना सुंदर वर्णन कर सकते हैं, वो ज़रूरत है हमारी। तो हम तो हमारी ज़रूरत सभ्यता, संस्कृति, परंपरा में से लेंगे, अंग्रेज़ों की सभ्यता, संस्कृति, परंपरा से हमारी ज़रूरत पूरी नहीं। तो इस अंग्रेजियत को छोड़िए आप, भाषा को छोड़िए। अंग्रेज़ों को आपने छोड़ दिया, इस भाषा को क्यों पकड़ के रखा है? अपनी ज़िंदगी से निकालिए इसको। और फालतू अंग्रेज़ी का रौब मत झाड़िए किसी पर। मुझे बहुत सारे लोग ऐसे मूर्ख मिलते हैं, वो अंग्रेज़ी में बात करते हैं, मराठी आती है फिर भी अंग्रेज़ी में बोलते हैं, हो Rajiv Dixit, she is my missus. मैं पूछता हूँ, really she is your missus?
तब वो थोड़े परेशान होते, वो पूछते, आप क्या बोल रहे हैं? मैं पूछ रहा हूँ, सच में वो तुम्हारी मिसेज है? तुमको मालूम है मिसेज का अर्थ क्या होता है? मिसेज शब्द का अर्थ क्या है? इंग्लैंड में और यूरोप में एक बड़ी खराब परंपरा है। वो आपको अच्छी नहीं लगेगी सुनने में, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ। परंपरा यह है कि कोई भी स्त्री और कोई भी पुरुष एक के साथ पूरे जीवन में नहीं रह सकता। अभी शादी की, दो दिन बाद तलाक होगा, फिर शादी होगी, फिर तलाक होगा, फिर शादी होगी, फिर तलाक होगा। एक स्त्री, एक पुरुष ज़िंदगी भर एक के साथ रह नहीं सकते। बार बार एक दूसरे को बदलते हैं, जैसे हम कपड़े बदलते हैं, शर्ट बदलते हैं, वो एक दूसरे पार्टनर को बदलते हैं। और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स उनके यहाँ कॉमन है। कोई पति पत्नी है, अकेले एक दूसरे से संतुष्ट नहीं होंगे, उनके रिश्ते दूसरों के साथ भी होंगे। एक महिला कम से कम 10-15 पुरुषों के साथ सोएगी रात को, एक पुरुष 10-15 महिलाओं के साथ रात को सोएगा। ये हज़ारों साल पुरानी उनकी परंपरा। अब इसमें होता क्या है? पत्नी तो एक ही है और पति तो एक ही है। तो पत्नी और पति तो एक एक है, लेकिन बाकी जिनके साथ आप बिस्तर में सो रहे हैं, वो सब मिस्टर एंड मिसेज होते हैं। मिसेस का माने होता है धर्म पत्नी को छोड़कर कोई भी स्त्री जिसके साथ आप रात को बिस्तर में सो सकें, वो सब मिसेस होती है। और यहाँ अच्छी खासी धर्म पत्नी को हम मिसेस बनाने में लगे हुए हैं। ओ she is my Mrs. तब मैं पूछता हूँ really she is your Mrs? और मिस्टर इसका उल्टा है, पति को छोड़कर कोई भी पुरुष जिसके साथ बिस्तर में सोए वो मिस्टर है। तो यहाँ का पति मिस्टर नहीं है और यहाँ की पत्नी मिसेस नहीं है। और हमारे पास कितना सुंदर शब्द है पत्नी के लिए, श्रीमती। श्री माने लक्ष्मी, मती माने बुद्धि। सरस्वती और लक्ष्मी दोनों एक साथ, वो श्रीमती, वो मिसेस नहीं। आप मत बोलिए ये शब्द का, मिस्टर भी मत बोलिए। और सबसे खराब शब्द अंग्रेज़ी का है मैडम। हम अक्सर बोलते रहते हैं मैडम मैडम मैडम। मैडम जानते हैं कौन होती है? यूरोप में जो वैश्या घर होते हैं, उन वैश्या घरों को संचालित करने वाली जो मुख्य वैश्या होती है उसको मैडम कहते हैं। और यहाँ हम अपनी बहन को मैडम कह देते हैं, अपनी पत्नी को मैडम कह देते हैं, किसी को भी मैडम कह देते हैं। और यहाँ की स्त्रियाँ मैडम कहलवाती हैं, मैडम बोल। इतना दिमाग खराब है।
मेरी आपको हाथ जोड़कर विनती है कि जिन अंग्रेज़ी शब्दों के अर्थ आप नहीं जानते, कृपया करके उनको मत इस्तेमाल करिए, नहीं तो बहुत मुश्किल आती है। क्यों फालतू में? हमारे पास या तो मराठी शब्द ना हो तो हम अंग्रेज़ी में बोल रहे हैं, या हिंदी में शब्द ना हो, या संस्कृत में ना हो। दुनिया के सबसे ज़्यादा शब्द तो संस्कृत में जो भाषा में धातु रूप और शब्द रूप दोनों अलग अलग होते हैं, उस भाषा में करोड़ों शब्द बन सकते हैं। और अंग्रेज़ी में धातु रूप और शब्द रूप अलग अलग नहीं है, इसलिए शब्दों की संख्या सबसे कम अंग्रेज़ी में ही है। अंग्रेज़ी से अच्छी तो फ्रेंच है। फ्रेंच में धातु रूप अलग है, शब्द रूप अलग है, जैसे संस्कृत में है वैसे ही फ्रेंच में। और एक बार एक फ्रेंच विद्वान से मैंने पूछा, आपने ये फ्रेंच बनाई कहाँ से? शब्द रूप अलग, धातु रूप अलग। उन्होंने कहा, संस्कृत की नकल करके। तो फ्रेंच संस्कृत से निकली, जर्मन संस्कृत में से निकली। तो हम संस्कृति क्यों ना सीखें फिर, जो सारी भाषाओं की माँ है? और उसको सीखें तो अपना साहित्य भी पढ़ पाएँगे, अपने ज्ञान का सारा भंडार संस्कृत में ही है। अगर उसको पढ़ना हो, ऋग्वेद पढ़ना हो, यथर्वेद पढ़ना हो, सामवेद पढ़ना हो, यजुर्वेद पढ़ना हो, उपनिषद पढ़ने हो, सांख्य उपनिषद पढ़ना हो, छांदोग्य, कुछ भी पढ़ना है तो संस्कृत में ही संभव है। तो अपना ज्ञान जिस भाषा में प्रचंड है उस भाषा को सीखें, मातृभाषा को सीखें, राष्ट्रभाषा को सीखें, ये विदेशी भाषा का चक्कर खत्म करें। हम इस देश में एक कानून बनाना चाहते हैं बहुत जल्दी, और ये कानून होगा। वो कानून ये होगा कि किसी भी नौकरी के लिए अंग्रेज़ी भाषा की कंपल्शन माने उसका होना, ये खत्म कर देंगे। अंग्रेज़ी भाषा नहीं है तभी सरकारी नौकरी मिलेगी। आपको महाराष्ट्र में अगर सरकारी नौकरी चाहिए तो मराठी आनी ही चाहिए। आपको अगर कर्नाटक में सरकारी नौकरी चाहिए तो कन्नड़ आनी ही चाहिए। तमिलनाडु में सरकारी नौकरी चाहिए तो तमिल आनी चाहिए। आंध्र में सरकारी नौकरी चाहिए तो तेलुगु आनी चाहिए। उत्तर भारत में सरकारी नौकरी चाहिए, हिंदी आनी चाहिए। ये कानून हम बनाएँगे और इस कानून के थोड़े थोड़े उपकानून ऐसे बनेंगे कि भारत के सुप्रीम कोर्ट में, उच्चतम न्यायालय में कोई भी व्यक्ति मुकदमा करने जाए, वादी या प्रतिवादी, वो मातृभाषा में सुना जाना चाहिए और उसमें बहस होनी चाहिए। अभी सुप्रीम कोर्ट के सारे मुकदमे अंग्रेज़ी में होते हैं, ना वादी जानता है ना प्रतिवादी जानता, वकील जानता है, जज जानता है, घोटाला उसी में होता है।
जिसको न्याय चाहिए उसको अंग्रेज़ी आती नहीं और अंग्रेज़ी में मुकदमा चल रहा है, वो तो बेचारा चुपचाप देखता रहता। जब फैसला आता, वकील अपने तरह से समझाता है, जज अपने तरह से समझाता और इस देश में ये कानून होगा कि जो जज महाराष्ट्र में है या कर्नाटक में है या तमिलनाडु में या आंध्रा में, उनको स्थानीय भाषा में ही फैसला देना है। और अगर नहीं आती उनको स्थानीय भाषा तो वो जज नहीं हो सकते इस देश में, कुछ भी हो सकता। जब स्थानीय भाषा में न्याय मिले, स्थानीय भाषा में शिक्षा मिले, हमारे सारे बच्चे इंजीनियरिंग पढ़ेंगे मराठी में, मेडिकल पढ़ेंगे मराठी में, चार्टर्ड अकाउंटेंसी पढ़ेंगे मराठी में, एमबीए पढ़ेंगे मराठी में। आप बोलेंगे कैसे संभव है? दस ग्यारह करोड़ की आबादी है महाराष्ट्र की। आपको मालूम है दुनिया का सबसे छोटा देश है डेनमार्क, जिसकी तीस लाख की आबादी है, मात्र तीस लाख। उन्होंने सारे इंजीनियरिंग कॉलेज डेनिश में रखे हुए हैं। डेनमार्क की भाषा है डेनिश। तीस लाख की आबादी में सब इंजीनियरिंग कॉलेज डेनिश में चलते हैं, मेडिकल कॉलेज डेनिश में चलते हैं। इतना छोटा देश अगर अपनी भाषा में इंजीनियरिंग सिखा सकता है तो 11 करोड़ का महाराष्ट्र अपनी भाषा में इंजीनियरिंग क्यों नहीं सिखा सकता? आसानी से हो सकता है। भाषांतर करना है, पाठ्यक्रम बदलना है। और मराठी में अंग्रेज़ी से ज़्यादा शब्द हैं, इसलिए आप भाषांतर करना बहुत आसान है। और मराठी से ज़्यादा हिंदी में शब्द हैं, और उससे ज़्यादा संस्कृत में शब्द हैं। माने हमारी भाषाओं के पास शब्दों की कोई कमी नहीं है, हम बहुत आसानी से भाषांतर कर सकते और सबसे बड़ी मुश्किल पता है क्या होती है? किसी भी विद्यार्थी को जब आप अंग्रेज़ी में बात पढ़ाते हैं, उसको याद करने में छह गुना ज़्यादा समय बर्बाद होता है उसका। आप उसको मराठी में सिखाइए कुछ भी, वो दो मिनट, तीन मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट, पचास मिनट, एक घंटे में याद कर लेगा। फिर वही अंग्रेज़ी में सिखाइए, छह महीना लगेगा और याद नहीं कर पाएगा, रटेगा पोपट की तरह से, तोते की तरह से, और रटा हुआ क्लासरूम में जाके वॉमिटिंग करेगा, उगल देगा, और बस नंबर आने के बाद दूसरे दिन भूल जाएगा कि मैंने लिखा क्या है, उसको याद ही नहीं रहे। क्या फ़ायदा है ऐसा पढ़ाने? मैंने एक दिन ईमानदारी से पूरा कैलकुलेशन किया, हिसाब निकाला कि जिस इंजीनियरिंग को पाँच साल में हम पढ़ाते हैं अंग्रेज़ी में, उसी को मराठी में दो साल में पूरा पढ़ा सकते हैं, पूरा इंजीनियरिंग दो साल। जिस मेडिकल साइंस को साढ़े छह साल में हम पढ़ाते हैं, मराठी में उसको तीन साल में पढ़ा सकते हैं। एमबीए की पूरी पढ़ाई अंग्रेज़ी में जो हम पढ़ाते हैं दो साल में, मराठी में चार महीने में होता है पूरा कोर्स। माने हम विद्यार्थियों का कितना बोझा कम कर सकते हैं अगर मातृभाषा में वो पढ़े। और सबसे बड़ी बात है ज़िंदगी की, वो हमेशा याद रखिए आप कि व्यक्ति जो सोचता है, चिंतन कर सकता है, विचार कर सकता है, वो मातृभाषा में ही संभव होता है। विदेशी भाषा में आप चिंतन नहीं कर सकते, विचार नहीं कर सकते। भाषांतर कर सकते हैं, चिंतन नहीं होता, विचार नहीं होता, वो मातृभाषा में ही होता है, क्योंकि माँ की भाषा है ना, इसलिए वो सबसे नज़दीक होती है। और मातृभाषा में किसी चीज़ को जितने अच्छे तरीके से आप कह सकते हैं, किसी भी विदेशी भाषा में नहीं कह सकते। तो जो सहज है, सरल है, आसान है, हमारे व्यक्तित्व से जुड़ी है, हमारी आई के साथ, हमारे परिवार से जुड़ी है, वो भाषा को प्रमुख भाषा बनाना, ये हम चाहते हैं इस देश की शिक्षा व्यवस्था में। हम चाहते हैं कानून व्यवस्था में भी मातृभाषा चले, प्रशासन में भी मातृभाषा हो, संसद में हर एक नेता को बात करनी हो, हिंदी में बोले, मराठी में बोले, नहीं तो संस्कृत में बोले, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ में बोले, उसका भाषांतर किया जा सकता। अंग्रेज़ी में बोले, ये देश के करोड़ों लोगों का अपमान। पुढारी आता है, हमसे वोट माँगता है मराठी में, और फिर संसद में जाके अंग्रेज़ी बकना शुरू कर देता। लोगों से मराठी में वोट लिया और संसद में जाके अंग्रेज़ी में बात किया। इसका माने तुमने जिनका वोट लिया उनका अपमान किया। ऐसे पुढारी को हम चुन के क्यों भेजेंगे संसद, जो हमारी भाषा का सम्मान नहीं करता। और भाषा के सम्मान के साथ सारा सम्मान जुड़ा जुड़ा हुआ। ये अंग्रेज़ी है ना, तो इस अंग्रेज़ी की भाषा अकेली हमारे ऊपर हावी नहीं है, अंग्रेजियत पूरी हावी है। इस अंग्रेज़ी भाषा के चक्कर में पता है हमने हमारी भूषा भी छोड़ दी। अंग्रेज़ी भाषा इस्तेमाल करते हैं, अंग्रेज़ी भूषा भी इस्तेमाल करते हैं, टाई लगाते हैं, कोट पहनते हैं, थ्री पीस सूट पहनते हैं, भयंकर गर्मी में पचास डिग्री तापमान है। इसका कानून बदला जाए, व्यवस्था बदली जाए, नियम बदले जाए, नीतियाँ बदली जाए, और इस देश का आम आदमी पुलिस के अत्याचार से ना मरे, पुलिस के असहयोग से ना मरे, आम आदमी इस देश के पुलिस की बर्बरता से ना मरे। आम आदमी को मरना है तो अपने समय को, अपने जीवन को पूरा करता हुआ मरे, तब तो हम कह सकते हैं कि भारत आजाद हुआ है, भारत स्वतंत्र हुआ है। नहीं तो ये कहने का हमें कोई अधिकार नहीं। मैं फिर वही बात कहता हूँ कि लाला जी की मृत्यु जिस कानून के कारण हुई, भगत सिंह को जो कानून के कारण फांसी हुई, वो कानून अगर 2009 में भी चल रहा है तो हमारे लिए शर्म की बात है, अफसोस की बात है। स्वतंत्रता आई नहीं है, आजादी मिली नहीं। बस इतना ही हुआ है, सत्ता का हस्तांतरण हुआ है। अंग्रेज़ों की सरकार की सत्ता और काले अंग्रेज़ों की सरकार की सत्ता, बस इतना ही परिवर्तन हुआ है। गोरे अंग्रेज़ अपनी सत्ता काले अंग्रेज़ों को सौंप कर चले गए हैं और काले अंग्रेज़ इस देश के लोगों के साथ वैसा ही व्यवहार कर रहे हैं जो अंग्रेज़ किया करते थे। और एक उदाहरण देता हूँ आपको। अंग्रेज़ों का एक अधिकारी था, उसका नाम था डलहौजी। थोड़ा इतिहास अगर आप पढ़ेंगे तो डलहौजी के बारे में आप सब जान जाएँगे। डलहौजी सबसे ज़्यादा अत्याचारी, निरंकुश, संवेदन शून्य अंग्रेज़ अधिकारी था। क्या किया उसने? एक कानून बनाया इस देश में, उसका नाम है लैंड एक्विजिशन एक्ट।
हिंदी में अगर कहें तो भूमि के अधिग्रहण का कानून, ज़मीन को छीनने का कानून, ज़मीन को हड़प लेने का कानून, लैंड एक्विजिशन एक्ट, ये कानून डलहौजी ने बनाया। पूरे देश में इस कानून को लागू किया गया। डलहौजी ने अपनी डायरी में लिखा है कि मैंने जब ये कानून बना दिया और पूरे भारत में इसको लागू कर दिया तो इसका एक ही परिणाम निकला, करोड़ों भारतवासी भारत में भूमिहीन हो गए, लैंडलेस हो गए। कैसे? डलहौजी ने वो कानून बना के भारत के गांव-गांव में प्रवास करना शुरू किया और उसकी सरकार के अधिकारियों ने प्रवास करना शुरू किया। डलहौजी खुद लिख रहा है अपनी डायरी में कि मैं गांव-गांव जाता था, हज़ारों किसानों की मीटिंग बुलाता था। एक एक मीटिंग में पच्चीस हज़ार किसान आते थे। उन सब किसानों को पूछा जाता था कि तुम्हारे पास तुम्हारी ज़मीन के कागज़ हैं क्या, जो ये सिद्ध करें कि ये ज़मीन तुम्हारी है। कोई किसान को ये पूछा जाए आज से डेढ़ सौ साल पहले कि ज़मीन के कागज़ हैं आपके पास जो ये सिद्ध करें कि ज़मीन तुम्हारी है, तो किसी किसान के पास कागज़ नहीं होते थे। क्यों? कागज़ बनाकर ज़मीन को हस्तांतरण करना इस देश की परंपरा नहीं है। इस देश में ज़मीन का हस्तांतरण करने की जो परंपरा है वो ये है कि मेरे पिता ने अपनी ज़मीन मुझे दे दी, मैंने मेरी ज़मीन अपनी आने वाली पीढ़ी को दे दी, उसने अपनी ज़मीन उससे आने वाली पीढ़ी को दे दी, तो परंपरा से ये ज़मीन का हस्तांतरण इस देश में होता रहा हज़ारों साल से। डलहौजी ने कहा कि ये नहीं माना जाएगा, कागज़ होना चाहिए जिस पर लिखा हो कि ये ज़मीन तुम्हारी है और उस पर सरकार की मोहर होनी चाहिए। अब किसी भी किसान के पास कागज़ नहीं और किसी भी किसान के पास मोहर नहीं अंग्रेज़ी सरकार की, तो इसी आधार पर डलहौजी किसानों से जमीनें छीन लेता था और वो कहता था ये ज़मीन तुम्हारी नहीं है, ये अंग्रेज़ सरकार की ज़मीन है। कानून का नाम था लैंड एक्विजिशन एक्ट और उसकी कार्यवाही इस तरह से हुआ करती थी। तो डलहौजी कहता है कि मैंने और मेरे सहयोगियों ने मिलकर 10 करोड़ किसानों से जमीनें छीनी। 10 करोड़ किसानों से जमीनें छीनी। डलहौजी अपनी डायरी में लिख रहा है कि ये कानून भारत में लागू होने से पहले एक भी किसान ऐसा नहीं था जो भूमिहीन हो, लैंडलेस हो। मैंने ये कानून बनाया और जमीनें छीनी, उसके बाद भारत के किसान भूमिहीन हुए, लैंडलेस हुए। तो 10 करोड़ किसानों को जिस डलहौजी ने भूमिहीन बना दिया और जिस कानून के आधार पर उसने किसानों से जमीनें छीनी, वो कानून आजादी के तिरसठवें साल में आज भी इस देश में चल रहा है।
और ऐसे ही चल रहा है लैंड एक्विजिशन एक्ट। उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ, कोई संशोधन नहीं हुआ। बस परिवर्तन इतना ही है कि अंग्रेज़ों की सरकार जो जमीनें किसानों से छीनती थी, अब भारत की सरकार वो जमीनें किसानों से छीन लेती, हज़ारों एकड़ जमीनें छीन लेती। आप जानते हैं हमारे देश की सरकारों ने कुछ योजनाएँ बना रखी हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन करके S E Z. S E Z में हज़ारों हेक्टेयर ज़मीन किसानों से छीनी गई है ज़बरदस्ती, इसी कानून के आधार पर लैंड एक्विजिशन एक्ट। अंग्रेज़ों ने व्यवस्था ये बनाई थी कि भारत के किसानों से जब जमीनें छीनी जाएँ तो कोई भी भारतीय किसान अंग्रेज़ों की अदालत में मुकदमा ना कर सके। तो लैंड एक्विजिशन एक्ट को आप चैलेंज नहीं कर सकते, ये व्यवस्था अंग्रेज़ों ने की हुई थी। तो अंग्रेज़ों के जमाने के किसानों की जमीनें जाती थी तो अंग्रेज़ों की अदालत भी उस मुकदमे को सुनती नहीं थी। आज़ादी के बासठ तिरसठ साल के बाद भारत में भी यही है। जिन जिन किसानों की जमीनें छीनी जाती हैं, उनकी कोई सुनवाई सुप्रीम कोर्ट नहीं करता, हाई कोर्ट नहीं करता। किसानों को झक मार के ज़मीन देनी ही पड़ती। सरकार जब ज़मीन छीनती है किसानों से तो उसकी कीमत लगाती है पंद्रह पैसे स्क्वायर फीट, पचास पैसे स्क्वायर फीट, एक रुपए स्क्वायर फीट। फिर वही ज़मीन को सरकार बड़ी बड़ी कंपनियों को बेचती है तो उसकी कीमत हो जाती है पंद्रह सौ रुपए स्क्वायर फीट। किसान से ज़मीन छीनी जाती है पंद्रह पैसे स्क्वायर फीट, वो ज़मीन कंपनियों को बेची जाती है पंद्रह सौ रुपए स्क्वायर फीट, और सरकार किसान और कंपनी के बीच में एजेंट की तरह से काम करती है, जैसे अंग्रेज़ों के जमाने में होता था। तब मैं, हम सब अपने आप से पूछते हैं, देश आज़ाद हुआ है क्या? कोई स्वतंत्रता इस देश को मिली है? अंग्रेज़ों के जमाने में लैंड एक्विजिशन एक्ट था, अंग्रेज़ों के जाने के बाद भी वही कानून चल रहा है। हमें लगता है कि आज़ादी अधूरी है, वो पूरी नहीं है। स्वतंत्रता तो आई नहीं है, आज़ादी भी अधूरी और एक उदाहरण देता हूँ आपको। अंग्रेज़ों की सरकार ने भारतवासियों से पैसे छीनने के लिए, धन संपत्ति छीनने के लिए कुछ कानून बनाए थे। मैं आपको अंग्रेज़ों के समय की एक घटना सुनाता हूँ, ब्रिटिश पार्लियामेंट के दस्तावेजों पर आधारित है। अठारह सौ सत्तावन में जब इस देश में क्रांति हुई, पूरे देश में अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह हुआ, तो उसका परिणाम आपको शायद मालूम है या नहीं। तीन महीने में भारत की पूरी धरती, भारत की पूरी भूमि अंग्रेज़ विहीन हो गई थी। एक भी अंग्रेज़ ज़िंदा नहीं बचा था अठारह सौ सत्तावन।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुई थी 10 मई को, मेरठ नाम के एक शहर से, उत्तर भारत। और लोगों में इतना गुस्सा आ गया था अंग्रेज़ों के खिलाफ कि लोगों ने अंग्रेज़ों के घर जला दिए थे मेरठ शहर में। एक भी अंग्रेज़ ज़िंदा नहीं बचा था और जो घर से निकलकर भागा उसकी गर्दन काट दी थी लोगों ने। और वो चाकू जो भाजी काटने वाला उससे गर्दन काटी थी। इतना गुस्सा लोगों में था। और मेरठ में जब सारे अंग्रेज़ मारे गए तो दिल्ली में शुरू हो गई ये क्रांति 11 मई को। पाँच दिन में दिल्ली में हज़ारों अंग्रेज़ों का कत्लेआम हो गया। फिर बरेली में, फिर शाहजहांपुर में, फिर अलीगढ़ में, फिर आगरा में, भारत के ऐसे साढ़े तीन सौ शहरों में ये क्रांति हुई थी, सतारा में और कोल्हापुर में, पूरे भारत में, कर्नाटक में, आंध्रा में, तमिलनाडु में। भारत का कोई स्थान बचा नहीं था जहाँ ये क्रांति ना हुई हो। उस क्रांति में तीन लाख चौसठ हज़ार अंग्रेज़ मारे गए थे। भारत के लोगों ने उनको मार डाला। उन भारतवासियों ने मार डाला था जो अंग्रेज़ों से कभी डरते थे, घबराते थे। उन भारतवासियों ने अंग्रेज़ों को कत्लेआम कर दिया था जो चींटी को भी मारते नहीं, जो जानवरों को भी मारते नहीं, जीव जंतुओं को मारते नहीं। वो भारतवासी इतने गुस्से में और क्रोध में थे कि अंग्रेज़ों को कत्ल कर दिया। अंग्रेज़ बच नहीं पाए, मारे गए। दो तीन अंग्रेज़ बच गए उस क्रांति में और वो भागकर लंदन चले गए। तो उनको पूछा गया ब्रिटिश पार्लियामेंट में कि तुम ज़िंदा कैसे बचे? बाकी तो कोई बच के नहीं आया। तो उन्होंने कहा कि हम ज़िंदा ऐसे बचे कि हमने अपने शरीर पर काला रंग लगा लिया था और हम ऐसे ही दिखते थे जैसे भारतवासी, उसमें हम बच गए। भारतवासियों ने यह सोचा कि ये भी हमारे ही जैसा काला आदमी है, इसलिए छोड़ दिया हमको। तो दो तीन अंग्रेज़ छूट कर भाग गए। उन अंग्रेज़ों से पूरी कहानी सुनी ब्रिटिश पार्लियामेंट ने और पूछा कि क्या क्या हुआ। तो उन्होंने विस्तार से बताया कि 350 से ज़्यादा स्थानों पर भारत में ये क्रांति हुई। साढ़े चार करोड़ से ज़्यादा भारतवासी इस क्रांति की लड़ाई में अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़े। करोड़ों करोड़ों भारतवासियों ने तलवारों का इस्तेमाल किया, हंसिए का इस्तेमाल किया, चाकू का इस्तेमाल किया, बंदूकों का इस्तेमाल किया अंग्रेज़ों के खिलाफ। और ये पूरी क्रांति सशस्त्र क्रांति थी, हिंसक क्रांति थी अंग्रेज़ों के खिलाफ। अंग्रेज़ों को कल्पना नहीं थी कि भारत में इतना बड़ा विद्रोह हो सकता है उनके खिलाफ। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में जो अंग्रेज़ बचकर ज़िंदा पहुँचे, उनसे पूछा गया कि इस क्रांति का मुख्य कारण बताओ। तो उन अंग्रेज़ों ने कहा कि हमने भारत में जो लूट मचाई वो सबसे बड़ा कारण, भारतवासियों की लूट हमने की और ये भारत को सोने की चिड़िया के देश से गरीब और भुखमरी वाला देश हमने बना दिया, ये पहला कारण।
और अंग्रेज़ों ने कितनी लूटमार की है इस देश में, उसका अंदाज़ा लगाना चाहें तो एक अंग्रेज़ अधिकारी के डायरी के पन्ने का एक वाक्य सुनाता हूँ आपको। एक अंग्रेज़ था, उसका नाम था रॉबर्ट क्लाइव। वो बंगाल में आया था। सत्रह सौ सत्तावन में उसने प्लासी का युद्ध लड़ा था। युद्ध के बाद वो बंगाल का राजा बन गया था, आप जानते हैं मीर जाफ़र की मदद से। और राजा बनने के बाद उसने बंगाल को लूटा था। तो कलकत्ता के कुछ मोहल्ले उसने लूटे थे और उनका धन लंदन लेके गया था। सात साल उसने कलकत्ता को लूटा था। तो रॉबर्ट क्लाइव को ये पूछा गया ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक बार कि तुम भारत से क्या लूट कर लाए? तो उसने कहा, भारत से नहीं लूट कर लाया, भारत के एक राज्य के एक शहर के एक छोटे से इलाके से कुछ लूट कर लाया। उसने अपना स्टेटमेंट क्लैरिफाई किया। उसने कहा कि पूरे भारत से लूट कर लाने के लिए तो एक हज़ार साल लगेंगे, इतना धन और संपत्ति भारत में है। मैं तो भारत के एक राज्य के एक शहर के एक छोटे से इलाके से कुछ लूट कर लाया। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट का प्राइम मिनिस्टर पूछता, क्या लूट कर लाए तुम? तो उसने कहा, सोने के कुछ सिक्के, चांदी के कुछ सिक्के, हीरे जवाहरात, मोती, पन्ना, माणिक, ये सब लूट के लाया। कितना लेके आए? तो उसने कहा, मालूम नहीं है कितना लेके आए। फिर भी अंदाजा बताओ। तो उसने कहा, मैंने गिना नहीं है अभी तक कितना लाए। तो रफ एस्टिमेट बताओ, कुछ मूल मोटा मोटा आकलन बताओ। तब उसने जो उत्तर दिया ब्रिटिश पार्लियामेंट में, वो मैं आपको सुनाता हूँ। वो कहता है कि कलकत्ता शहर की संपत्ति को लूटकर लंदन लाने के लिए मुझे पानी के 900 जहाज़ किराए पर लेने पड़े। 900 शिप्स किराए पर लेकर मैंने वो संपत्ति उनमें भरी और उसको कलकत्ता से लंदन लेके आया। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट का जो प्राइम मिनिस्टर था, उसने पूछा कि ये शिप की बात कर रहे हो या बोट, नाव की बात कर रहे हो या जहाज़ की? उसने कहा शिप की बात कर रहा हूँ, नाव में नहीं भर के लाया, जहाज़ में भर के लाया। तो फिर उसको पूछा गया कि जहाज़ का आकार बताओ, कितना बड़ा जहाज़, कितनी उसमें धन संपत्ति आ सकती है। तो उसने कहा कि एक जहाज़ में कम से कम सत्तर मीट्रिक टन सामान आ सकता है, ऐसे 900 जहाज़ भर के मैं संपत्ति लाया। सत्तर मीट्रिक टन का माने होता है सत्तर हज़ार किलोग्राम, एक मीट्रिक टन में हज़ार किलोग्राम। तो ऐसे 900 जहाज़ भर के सोने के सिक्के, चांदी के सिक्के, हीरे जवाहरात, मोती, पन्ना, माणिक, वो सब लूट कर ले गया एक अंग्रेज़ जिसका नाम था रॉबर्ट क्लाइव। और रॉबर्ट क्लाइव ने लूटा, उसके बाद वॉरेन हेस्टिंग्स ने लूटा इस देश को, फिर उसके बाद कर्जन ने लूटा, फिर लिनलिथगो ने लूटा, फिर वेवेल ने लूटा, फिर इसके बाद डलहौजी ने लूटा, फिर विलियम बेंटिंक ने लूटा।
और आखिरी लुटेरा अंग्रेज़ों का जो इस देश में आया वो माउंट बेटन था। तो रॉबर्ट क्लाइव से लेके माउंट बेटन तक चौरासी गवर्नर जनरल इस देश में आए अंग्रेज़ों के, और हर एक ने लूटा। किसी ने 900 जहाज़ भर के, किसी ने 700 जहाज़ भर के, किसी ने 500, किसी ने 300, किसी ने 200, किसी ने 50, जैसी जिसकी क्षमता थी सब लूट कर ले गए इस देश को। और ये लूट इतनी बड़ी है कि दुनिया के किसी देश में इसका उदाहरण नहीं मिलता। और इस लूट का दुष्परिणाम था कि भारत एक जमाने में सोने की चिड़िया कहलाने वाला देश अंग्रेज़ों की लूट के बाद कंगाल और भिखारी देश बन गया। अंग्रेज़ों ने ये जो लूट मचाई इस देश में, इस लूट का अंदाज़ा हम लोगों ने लगाया पिछले पंद्रह साल में दस्तावेजों के आधार पर। अंग्रेज़ों ने इस देश में से लगभग 300 लाख करोड़ रुपए की संपत्ति लूटी है। 300 लाख करोड़ रुपए कितने होते हैं इसका अंदाज़ा लगाना हो तो भारत सरकार की एक पंचवार्षिक योजना 10 लाख करोड़ की होती है। एक पंचवार्षिक योजना जो पाँच साल चलती है। और एक पंचवार्षिक योजना अगर 10 लाख करोड़ की है तो 30 पंचवार्षिक योजनाएँ उस धन से इस देश में चलाई जा सकती हैं। इतना धन अंग्रेज़ों ने लूटा इस देश में से। वो सब ले गए यहाँ से। उसमें हमारा खजाना खाली हो गया, हम कंगाल हो गए, गरीब हो गए। वरना अंग्रेज़ों के पहले तो ये देश दुनिया का सबसे अमीर देश था, सबसे श्रीमंत देश था। अंग्रेज़ों के दस्तावेज़ बताते हैं कि इस देश के बारे में जब अंग्रेज़ आए थे पहली बार, जब इस देश में उन्होंने प्रवेश किया, तो अंग्रेज़ों ने बहुत सारे सर्वेक्षण कराए थे इस देश के, सर्वे जिसको आप कहते हैं। उनमें पता चलता है कि भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा निर्यात करने वाला देश था अंग्रेज़ों के आने के पहले। पूरी दुनिया के बाज़ार में जितना सामान बिकता था उसका 33 प्रतिशत माल अकेले भारत बेचता था। पूरी दुनिया में जो कुल उत्पादन होता था उसका 43 प्रतिशत उत्पादन अकेले भारत में होता था। और पूरी दुनिया में जो कुल आमदनी होती थी उसका 27 प्रतिशत आमदनी अकेले भारत की होती। कोई भी देश भारत के कंपटीशन में नहीं था उस समय। चीन नाम का एक देश था जो थोड़ा बहुत हमारा कंपटीशन करता था, लेकिन वो बहुत नीचे था। अब दुनिया के बाज़ार में 27 प्रतिशत निर्यात करने, सॉरी 33 प्रतिशत निर्यात करने वाला देश, दुनिया की कुल आमदनी का 27 प्रतिशत अर्जित करने वाला देश, दुनिया के कुल उत्पादन का 43 प्रतिशत उत्पादन करने वाला देश तो सोने की चिड़िया ही हो सकता है।
और इस देश को सोने की चिड़िया इसलिए कहा गया, तीन हज़ार साल भारत के लोग दुनिया के दूसरे देशों में जाकर अपना सामान बेचा करते थे। तीन हज़ार साल हम नेट एक्सपोर्टिंग कंट्री हुआ करते थे। हमारा कपड़ा बिकता था, हमारा लोहा बिकता था, हमारे लोहे के बहुत सारे सामान बिकते थे। छत्तीस तरह की वस्तुएँ थी जिनका निर्यात इस देश से होता था। हम जो कपड़ा बनाते थे दुनिया के बाजारों में कैसे बिकता था, आप सुनेंगे तो हैरान हो जाएँगे। भारत में एक मलमल नाम का एक कपड़ा बनता था। सूरत में बनता था, मालवा में बनता था, दक्षिण भारत में कोयम्बतूर के आसपास बनता था। वो मलमल का कपड़ा जब दुनिया के बाज़ार में बिकने के लिए जाता था तो तराजू के एक पलड़े में वो कपड़ा रखा जाता था, दूसरे पलड़े में उसके भार के बराबर सोना रखा जाता था, तब वो कपड़ा बिकता था। कारण क्या था? हम अकेले थे जो वो कपड़ा बनाते थे। मोनोपोली थी हमारी पूरी दुनिया में उस कपड़े। तो हमने कपड़ा बेचकर सोना कमाया और वज़न के बराबर। आज से 300-400 साल पहले तक कपड़ा बिकता था वज़न से, अभी कपड़ा बिकता है मीटर से, एक मीटर, दो मीटर, पाँच मीटर। 300 साल बिकता था आधा किलो, एक किलो, दो किलो, पाँच किलो, और जितने वज़न का कपड़ा उतने वज़न का सोना मिलता था। अब तीन हज़ार साल कपड़ा बेच बेच कर हम सोना कमाते रहे, इसलिए सोने का भंडार इस देश में बढ़ा। हम लोहा बेचते थे, सारी दुनिया के देश हमसे लोहा खरीदते थे। आपको सुनकर हैरानी होगी, स्टील बनाने की टेक्नोलॉजी सबसे पहले भारत में विकसित हुई दसवीं शताब्दी। कोई स्टील बनाना नहीं जानता तो दुनिया में हमने सबसे पहले स्टील बनाया और वो स्टील हम बेचते थे दूसरे देशों को। ईस्ट india कंपनी और फ्रांस की सारी कंपनियाँ पानी का जहाज़ बनाने के लिए स्टील भारत से खरीदते थे। और भारत का स्टील खरीदकर जब वो जहाज़ बनाया करते थे, एक बहुत बड़ा फ्रांसीसी व्यक्ति था और एक बहुत बड़ा अंग्रेज़, दोनों भारत में आए स्टील देखने के लिए कि भारत में स्टील क्या क्वालिटी का है। तो यहाँ से कुछ स्टील वो खरीद के ले गए और उनकी लेबोरेटरी में टेस्ट किया तो पता चला उससे अच्छा स्टील कोई बनाता नहीं दुनिया। उन्होंने दो बातें कही। उन्होंने कहा, भारत के स्टील में सबसे बड़ी क्वालिटी है कि ये रस्ट फ्री है, इसमें जंग नहीं लगता, कितने भी पानी में डाल के रखो। और दूसरी क्वालिटी ये है कि ये क्वालिटी में बहुत ऊँचा है, और तीसरी है कि ये सस्ता बहुत है। तो ईस्ट india कंपनी वाले यहाँ से स्टील खरीदते थे और ईस्ट india कंपनी के अधिकारियों ने लिखा है कि भारत के स्टील से जो जहाज़ वो बनाते थे पानी का, वो जहाज़ कम से कम पैंसठ से सत्तर साल चलता था और अंग्रेज़ी स्टील से जो जहाज़ बनाया जाता था वो पंद्रह साल में ही टूट जाया करता।
ईस्ट india कंपनी के कई अधिकारियों ने अपनी डायरियों में लिखा है कि हम भारत में जहाज़ खरीदने आते थे। नया जहाज़ खरीदने के पैसे नहीं होते थे तो पुराना खरीद के ले जाते थे। जो जहाज़ भारत में 50 साल चल चुका होता था उसको हम खरीदते थे और उस जहाज़ को रिपेयरिंग करके और 20-25 साल हम चलाते थे। इतनी अच्छी क्वालिटी का स्टील भारत में बनता। आप जानते हैं कि पानी का जहाज़ हमेशा पानी में रहता है, इसलिए उसमें जंग लगने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। लेकिन भारत के स्टील के जहाज़ 60 साल 70 साल 75 साल बिना जंग के काम करते थे। इस क्वालिटी का स्टील बनता था, इस क्वालिटी के जहाज़ बनते थे और सारी दुनिया में ये बिकते थे। उसके बदले में भी हमें सोना ही मिलता था। हम लोहा बेचते थे और सोना लेके आते थे, कपड़ा बेचते थे, सोना लेके आते थे। ईंटें बनती हैं इस देश में, पतली ईंट बनती है जिससे हमारे किले बनाए गए हैं। भारत के सभी महापुरुषों के बनाए हुए किले को देखेंगे तो बहुत पतली ईंट के हैं जिनकी उम्र 500 से हजार वर्ष है। वो किले में कहीं क्रैक नहीं है, क्योंकि ईंट और जो कैल्शियम है, चूना है, उसके उपयोग से बनाए गए हैं। सीमेंट का कोई भी मकान दूसरे तीसरे साल में क्रैक आ जाता है, क्योंकि सीमेंट की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती, चूने की क्वालिटी इतनी अच्छी। चूना हम बनाते थे, ईंट बनाते थे, उसे बेचते थे। ऐसी 36 तरह की चीजें हम बना के बेचते थे। सब चीजों के बदले में सोना मिलता था, क्योंकि उस समय एक्सचेंज जो होता था वस्तुओं का वो सोने से ही होता था। इसलिए हजारों साल दुनिया का सोना भारत में आया और वो सोना इतना आया कि हमने उसको अपने शरीर पर पहना, शरीर पर लादा, घर में सजावट के लिए इस्तेमाल किया, फिर भी बच गया तो हमने दान कर दिया और उसके मंदिर बन गए इस देश में। दुनिया में कहीं सोने की मस्जिद नहीं है, कहीं सोने का गिरजाघर नहीं है, इस देश में सोने के मंदिर हैं। अंग्रेजों के जमाने में तो तेरह हजार से ज्यादा थे। जब अंग्रेज हिंदुस्तान में आए और उन्होंने सर्वेक्षण किया तो उन्होंने लिस्ट बनाई है कि तेरह हजार सात सौ अस्सी सोने के मंदिर हैं भारत, और एक एक मंदिर के पास सैकड़ों मीट्रिक टन सोना होता था। अंग्रेजों के दस्तावेजों में दर्ज है गुरुवायूर का मंदिर केरल में, फिर उसके बाद तमिलनाडु के मंदिर, तंजौर के मंदिर, फिर उसके बाद हमारा तिरुपति बालाजी का मंदिर। ऐसे हिंदुस्तान में तेरह हजार से ज्यादा मंदिरों में टनों टन सोना लगा हुआ है। और अंग्रेज लिख रहे हैं कि इस सोने को ही लंदन ले जाना पड़े तो हजार साल लगे।
इतना धन संपत्ति इस देश में था। एक अंग्रेज़ आया इस देश में, उसका नाम था मैकॉले, टीबी मैकॉले, जिसने भारत की शिक्षा व्यवस्था को बदल दिया पूरा। उस मैकॉले का एक भाषण का एक वाक्य सुनाता हूँ। ब्रिटिश पार्लियामेंट में वो एक भाषण दे रहा है 2 फरवरी 1835 को, और वो बोल रहा है I have travelled length and breadth of this country India. मैंने संपूर्ण भारत देश को देख लिया। लेंथ एंड ब्रेथ माने उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, सब जगह मैं भारत में घूम लिया। और वो कहता है कि I have spend 17 years continuous in India. वो कहता है सत्रह साल में भारत में रहा, पूरा भारत मैंने घूमा। और घूमने के बाद वो कहता है I have not seen a single person who is a beggar and thief in this country. वो कहता है सारे भारत को घूमा मैंने, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, सत्रह साल घूमा, एक भी आदमी पूरे भारत में मुझे ऐसा नहीं मिला जो भिखारी हो और चोर हो। क्यों? वो कहता है such wealth I have seen in this country India. वो कहता है इतना धन और इतनी संपत्ति मैंने इस देश में देखी है कि कोई व्यक्ति इस देश में भिखारी हो ही नहीं सकता और चोरी कर ही नहीं सकता। चोरी कौन करेगा? जिसके पास संपत्ति नहीं। भिखारी कौन होगा? जिसके पास धन नहीं है। वो कहता है एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसके पास धन और संपत्ति ना हो, इसलिए कोई चोर नहीं है, कोई भिखारी नहीं। और अपने भाषण में वो कहता है कि भारत के सत्रह साल के प्रवास में मैंने एक भी घर नहीं देखा जहाँ ताला कोई लगाता। और ताला नहीं लगाते उसके पीछे कारण क्या है? चोरी का किसी को डर ही नहीं है। और चोरी का डर क्यों नहीं है? क्योंकि चोर नहीं है इस देश में। फिर वो कहता है कि भारत में इतना धन और इतनी संपत्ति है, एक एक घर में मैं कभी जाता हूँ तो वहाँ सोने के सिक्कों का ढेर ऐसे लगा रहता है जैसे चने का ढेर होता है, गेहूँ का ढेर होता है। एक एक घर में इतना सोना, एक एक घर में इतने सोने के सिक्के। वो कहता है इस देश को हम कभी भी गुलाम नहीं बना सकते। क्यों? क्योंकि इंग्लैंड से कई गुना ज़्यादा पैसे वाला ये देश है। इसलिए इस देश को अगर गुलाम बनाना है तो लूटना पड़ेगा पहले, इस देश की संपत्ति को लेके जाना पड़ेगा लंदन। जब ये देश गरीब होगा तभी अंग्रेज़ों का गुलाम बनेगा, अन्यथा नहीं। ये उसका लंबा भाषण है। ये भाषण बताता है कि कितना पैसे वाला, कितना संपत्ति वाला, कितना समृद्धशाली देश था। फिर यही भाषण बताता है कि अंग्रेज़ों ने किस तरह से लूट मचाई इस देश की, जो आज दुनिया का सबसे गरीब देश हो गया। तो इस लूट के खिलाफ भारतवासियों का विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन में, और भारतवासियों ने अंग्रेज़ों को मार भगाने की कसम खाई हुई थी।
और वो कसम उन्होंने पूरी की थी। 10 मई से विद्रोह शुरू हुआ। 1 सितंबर अठारह सौ सत्तावन तक सारे अंग्रेज़ इस देश में मारे गए, एक भी ज़िंदा नहीं बचा। यूनियन जैक उनका हर जगह से उतर गया और हर जगह भारत के राजाओं के रियासतों के झंडे उस समय फहराने लगे। उस समय तिरंगा झंडा नहीं होता था इस देश में। हर राज्य के अपने अपने झंडे हुआ करते थे। सतारा राज्य का अपना झंडा था, ये कोल्हापुर रियासत थी, इसका अपना झंडा था, पुणे रियासत का अपना झंडा था। सभी राज्यों के झंडे इस देश में थे। यूनियन जैक खत्म हो चुका था। उस स्थिति में अंग्रेज़ों ने जब बहस की ब्रिटिश पार्लियामेंट में और ये कहा कि हमें भारत में फिर से जाना है और भारत को फिर से लूटना है, तो कैसे संभव है? तो जो अधिकारी ज़िंदा बचकर यहाँ से लंदन वापस गए थे, तो उन्होंने कहा ये एक ही रास्ते से संभव है कि भारत के कुछ राजा, <coughs> भारत की कुछ रियासतें अगर अंग्रेज़ों की मदद करें तभी अंग्रेज़ दोबारा भारत में जा सकते हैं। फिर ब्रिटिश पार्लियामेंट में बहस हुई कि कौन कौन से राजा हैं भारत में जो अंग्रेज़ों की मदद कर सकते हैं, कौन कौन सी रियासतें हैं जिन पर हम भरोसा कर सकते हैं। तो अंग्रेज़ों की संसद में एक सूची बनाई गई। उस सूची में सबसे पहला नाम सिंधिया परिवार, सबसे पहला ब्रिटिश पार्लियामेंट में सबसे पहला नाम आया। और सिंधिया परिवार के बारे में अंग्रेज़ अधिकारियों ने कहना शुरू किया कि ये तो इतना अच्छा परिवार है हमारे लिए, हम इन पे हमेशा भरोसा कर सकते हैं। एक अंग्रेज़ कह रहा है कि हम अपने पे जितना भरोसा नहीं कर सकते उससे ज्यादा सिंधिया परिवार पे भरोसा कर सकते हैं। इस परिवार की हमें ज़रूर मदद मिलेगी, हमें भारत वापस चलना चाहिए। दूसरे परिवार का नाम आया ब्रिटिश पार्लियामेंट में जिससे अंग्रेज़ों को बहुत मदद मिले, पटियाला राजघराना। आप जानते हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह का नाम आपने सुना है, जो पंजाब का मुख्यमंत्री रहा, वो उसी राजघराने का है, पटियाला राजघराना। दूसरा नाम उनका आया। तीसरा नाम आया जींद के एक राजा का। हरियाणा में एक रियासत हुआ करती थी जींद, वहाँ के राजा का नाम था। चौथा नाम आया हैदराबाद के निजाम का, सालार जंग का। ऐसे करके अंग्रेज़ों ने 20-25 नाम छांटे। इनके नाम ब्रिटिश पार्लियामेंट में दर्ज हैं, बहस में दर्ज हैं कि ये वो परिवार हैं जिनसे हमको मदद मिलेगी। फिर इन सब परिवारों को अंग्रेज़ सरकार की चिट्ठी आई। वो चिट्ठी की कॉपी भी वहाँ रखी हुई है जिसमें लिखा गया कि आपने हमेशा अंग्रेज़ों की मदद की है, अब फिर हमारी मदद कीजिए, हम भारत को फिर से आना चाहते हैं लूटने के लिए, गुलाम बनाने के लिए। तो इन परिवारों की तरफ़ से जो चिट्ठियाँ गई वो बहुत ही शर्मनाक है।
सिंधिया परिवार से चिट्ठी गई, उसमें कहा गया कि हम तो हमेशा से आपके हैं, आप बिल्कुल शक मत करिए, आप वापस आइए इस देश में, हम आपको अपनी सेना देंगे, पैसे देंगे, आपको जो चाहिए वो मदद करेंगे। ये जो हैदराबाद का निजाम था, इसने चिट्ठी भेजी, उसने कहा मेरी पूरी सेना आपके लिए है, मेरा पूरा खजाना आपके लिए। जींद के राजा ने कहा सब कुछ मैं आपको न्यौछावर कर दूँगा। तो ऐसे 20-25 राजघराने इस देश में निकले जिन्होंने अंग्रेजों को मदद करने की कसम खाई और उनकी मदद से अंग्रेज दोबारा इस देश में आए और दोबारा फिर इस देश के क्रांतिकारियों को उन्होंने कत्लेआम किया भारत के कुछ राजाओं की सेना की मदद से। और वो कत्लेआम करने के बाद इस देश पर फिर से अंग्रेजों का राज्य स्थापित किया उन्होंने। और दूसरी बार जब राज्य स्थापित किया तो वो कंपनी का नहीं था, अंग्रेज सरकार का राज्य स्थापित किया। उसके पहले इस देश में 100 साल कंपनी का राज चला, ईस्ट india का। उसके बाद अंग्रेजी सरकार की स्थापना हो गई इस देश में। और जब अंग्रेज सरकार फिर से बन गई इस देश में, तब बहस हुई ब्रिटिश पार्लियामेंट में कि अब हमें भारत में कुछ भी करना है तो कानून बना के करना है। अब तक हम बिना कानून बनाए काम करते थे, अब जो करेंगे वो कानून बनाकर करेंगे। क्यों? तो अंग्रेजों ने आपस में एक दूसरे को कन्विंस किया वो ये कि दुनिया का कोई भी देश जब भी हमसे कहेगा कि आप भारत को लूट रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं, तो हम जवाब देंगे हम तो भारत में कानून का शासन स्थापित कर रहे हैं। अब उसमें भारत की लूट होती है तो हम क्या करें? अंग्रेजों की चालाकी देखिए कि आपको सीधे लूटेंगे तो बदनामी होगी, कानून बना देंगे लूटने का तो बदनामी नहीं होगी, लूटना तो आपको है ही। इसको ऐसे समझिए कि कोई आपकी जेब काटे तो आप चिल्लाओगे मेरी क्यों जेब काट रहा है। फिर अगर वो जेब काटने का कानून बन जाए इस देश में और कोई व्यक्ति जेब काटे तब आप क्या चिल्लाओगे? कानून बन गया वो तो, कानून का पालन हो रहा है, भले आपकी जेब कटे उसमें। तो अंग्रेजों की संसद ने जो कानून सबसे पहले बनाए वो कानूनों के बारे में कहना चाहता हूं कि अंग्रेजों की संसद में पहली बहस हुई कि अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में भारत ने जो क्रांति की है उसमें पैसा कहां से आया, क्योंकि उस समय की क्रांति में करीब 480 कोटि रुपए खर्च हुए, 480 करोड़ रुपए खर्च हुए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। और ये कोई छोटी मोटी रकम नहीं थी। अगर इसको आज के हिसाब से समझना हो तो 300 का इसमें गुणा करना पड़ेगा, क्योंकि रुपए का अवमूल्यन उतना हो चुका है तब से। इतनी बड़ी रकम इकट्ठी हुई थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पूरे देश में। तो अंग्रेजों ने इस पर बहस की कि ये पैसा दिया किसने? तो अंग्रेजों के कुछ अधिकारियों ने कहा कि उद्योगपतियों ने दिया, व्यापारियों ने दिया, किसानों ने दिया, कारीगरों ने दिया, ये सब लोगों ने पैसा इकट्ठा करके क्रांतिकारियों को दिया।
तब अंग्रेज़ों ने तय किया कि अब भारत में ऐसा कानून बना दो कि आगे कभी भी किसी क्रांतिकारी को लोग पैसा ना दे पाए और लोगों के हाथ में पैसा रहने ही नहीं पाए, सारे पैसे उनके हाथ से छीन लो। तो भारत के लोगों से पैसे छीनने के लिए, धन छीनने के लिए सबसे पहला कानून इस देश में बना, उसका नाम है इंडियन इनकम टैक्स एक्ट। और अंग्रेज़ों ने जब ये कानून बनाया तो आप हैरान हो जाएँगे ये जानकर कि इंडियन इनकम टैक्स एक्ट जब उन्होंने बनाया 1860 में और इसको लागू किया पूरे देश में तो रकम कितनी छीननी है, धन कितना छीनना है तो अंग्रेज़ों ने कहा 97 परसेंट। ब्रिटिश पार्लियामेंट ने तय किया। माने कोई हिंदुस्तानी सौ रुपए कमा रहा है किसी भी व्यापार से तो उसमें से सत्तानवे रुपए इनकम टैक्स में ले लेना है। माने उसके पास सिर्फ़ तीन रुपए बचेंगे। फिर अंग्रेज़ों ने एक दूसरा कानून बनाया कि कोई कमाई करेगा तो कमाई तो तब करेगा जब कुछ सामान पैदा करेगा, उत्पादन करेगा तो उत्पादन पर कर लेना है उनसे। सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी। और ये अंग्रेज़ों ने लगाई साढ़े तीन सौ प्रतिशत। सौ रुपए का सामान पैदा करो तो तीन सौ पचास रुपए अंग्रेज़ों को दो टैक्स में। फिर अंग्रेज़ों ने तय किया कि कोई व्यक्ति सामान बनाएगा तो बेचेगा ज़रूर तो बेचने पर उससे टैक्स लेना है। तो उन्होंने एक टैक्स बना दिया, सेंट्रल सेल्स टैक्स, केंद्रीय बिक्री कर। वो 180 प्रतिशत से 250 प्रतिशत होता था। फिर अंग्रेज़ों ने तय किया कि सामान बनाएगा तो कर भरेगा, बेचेगा तो टैक्स देगा, बेचकर मुनाफा कमाएगा तो टैक्स देगा, सामान को बेचने के लिए एक गाँव से दूसरे गाँव में जाएगा फिर टैक्स लेना उससे। तो वो टैक्स क्या क्या है? अंग्रेज़ों की बनाई गई सड़क पर से जाएगा तो रोड टैक्स लेना, अंग्रेज़ों के बनाए गए पुल से जाएगा तो टोल टैक्स लेना, जिस गाँव में सामान बनाएगा म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का टैक्स लेना, ऐसे कर करके उन्होंने सारे टैक्स के कानून लाद दिए इस देश में। उद्देश्य क्या था? एक ही उद्देश्य, भारतवासियों से पैसे छीनने हैं, भारतवासियों से धन छीनना है, संपत्ति छीननी है और उसको लंदन लेके जाना है। जब ये कानून लागू हो गए, इंडियन इनकम टैक्स आ गया, सेंट्रल एक्साइज आ गया, सेंट्रल सेल्स टैक्स आ गया, रोड टैक्स आ गया, टोल टैक्स आ गया, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का टैक्स आ गया, बीसियों तरह के टैक्स उन्होंने लगा दिए, तब लूट और ज़्यादा हो गई इस देश की।
और उस लूट का दुष्परिणाम ये निकला कि धन तो सारा लंदन चला गया, इस देश के सारे उद्योग खत्म हो गए। क्योंकि किसी उद्योग पर आप साढ़े तीन सौ परसेंट एक्साइज ड्यूटी लगा दोगे तो कितना महँगा कर दिया आपने उस सामान। फिर सेल्स टैक्स लगा दोगे, फिर इनकम टैक्स ले लोगे, फिर रोड टैक्स ले लोगे, फिर टोल टैक्स ले लोगे। अल्टीमेटली दुष्परिणाम ये हुआ कि भारत की वस्तुएँ महँगी होती गई और वो वस्तुएँ बाज़ार में बिकना कम होती गई तो भारत का एक्सपोर्ट खत्म हो गया, निर्यात खत्म हुआ तो दूसरे देशों से जो सोना चांदी आता था वो बंद हो गया और धीरे धीरे आमदनी इस देश की घटती गई घटती गई घटती गई। आज भारत की हैसियत दुनिया में ऐसी है कि 200 देशों में सबसे गरीब देशों में भारत का नंबर आता है। आज से थोड़े साल पहले तक दुनिया के 200 देशों में सबसे अमीर देशों में भारत का पहला नंबर आता था। इतना परिवर्तन हो गया। अब मैं कहना चाहता हूँ आज की बात कि अंग्रेज़ों ने तो इनकम टैक्स लगाया, सेंट्रल एक्साइज लगाया, टोल टैक्स लगाया, रोड टैक्स लगाया, हाउस टैक्स लगाया, कॉरपोरेशन टैक्स लगाया, सारा धन लूट के लंदन ले जाने के लिए। वो विदेशी थे, लूट का सारा धन लंदन लेके जाना है, ये उनका घोषित उद्देश्य था। वो कोई सेवा करने नहीं आए थे इस देश में, कोई धर्मादा खाता खोलने नहीं आए थे। अब होना क्या चाहिए था? 15 अगस्त उन्नीस को आज़ादी आई तो आज़ादी आते ही लूट के जितने कानून अंग्रेज़ों ने बनाए टैक्सेशन के नाम पर, वो सब खत्म होने चाहिए थे, सब कानून जला देने चाहिए थे। लेकिन आज़ादी के बासठ तिरसठ साल के बाद भी वो सारे कानून लगे हुए हैं इस देश में। इनकम टैक्स भी है, सेंट्रल एक्साइज टैक्स भी है, सेल्स टैक्स भी है, बस नाम बदल गया है value added tax, road tax भी है, टोल टैक्स भी है, कॉरपोरेशन का टैक्स है, हाउस टैक्स है, प्रॉपर्टी टैक्स है। बस अंतर इतना है कि गोरे अंग्रेज़ों ने जो टैक्स लगाए थे वो तेईस थे, काले अंग्रेज़ों ने जो टैक्स लगा रखे हैं वो चौसठ है, सिक्सटी फोर। गोरे अंग्रेज़ लूट लूट के सारा धन टैक्स के माध्यम से लंदन में जमा कर रहे थे, ये काले अंग्रेज़ आपसे धन लूट लूट कर स्विट्जरलैंड में जमा कर रहे हैं। देश में कोई बहुत परिवर्तन नहीं आया। आप सोचिए, अंग्रेज़ लूटे तेईस टैक्स लगा के, अंग्रेज़ों के बाद की सरकार आपको लूटे चौसठ टैक्स लगा के, और फिर भी पेट ना भरे सरकार का। हर साल एक नया टैक्स, हर साल एक नया टैक्स, हर साल। अंग्रेज़ों ने कभी ज़िंदगी में सर्विस टैक्स नहीं लगाया इस देश में, काले अंग्रेज़ों ने लगा दिया सर्विस टैक्स। माने सेवा करना भी अब टैक्स भर के। पहले तो भारत में कहा जाता है कि भारत सेवा करने वालों का देश है, जो भी सेवा करें उनको टैक्स भी भरना पड़े इस देश में।
और ये काले अंग्रेज़ तो इतने खतरनाक हैं कि गोरे अंग्रेज़ साल में अंतिम समय टैक्स वसूला करते थे, ये काले अंग्रेज़ तो एडवांस में ही पूरा टैक्स वसूलते हैं आपसे। आप गाड़ी खरीदने जाइए चार पहिए की तो खरीदते समय पूरी ज़िंदगी भर का रोड टैक्स आपसे ले लेंगे। चाहे गाड़ी आप छह महीने चला के उसको तोड़ दें, फोड़ दें, वो टूट जाए, उनको लेना देना नहीं, पूरी ज़िंदगी भर का टैक्स आपसे ले लेंगे। तो एक बार रोड टैक्स ले लिया, अब उस गाड़ी को लेकर जब सड़क पर चलेंगे तो हर 50 किलोमीटर पर टोल टैक्स अलग से लेंगे। इतने हरामी और बेईमान हैं ये काले अंग्रेज़। हम पैसे देते हैं म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को टैक्स के रूप में, ताकि म्युनिसिपल कॉरपोरेशन हमको सुविधा दे उस पैसे से। मुझे अभी पता चला कि कोल्हापुर के म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को सैकड़ों करोड़ का जो आप टैक्स देते हैं, उस म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने एक 48 किलोमीटर की सड़क बनाने का ठेका दे दिया है किसी को। 233 करोड़ में, दो 270 करोड़ में 48 किलोमीटर की सड़क बन रही है। ये बन के तैयार हो जाएगी तो आपसे टोल टैक्स लेने की तैयारी चल रही है। आपके टैक्स के पैसे हैं। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के पास और पैसा आएगा कहाँ से? आपने टैक्स दे दिया एक बार कॉरपोरेशन को, पेट भर जाना चाहिए उनका, वो नहीं भर रहा है। उस टैक्स के पैसे से सड़क बन रही है, उस सड़क पर आप चलेंगे तो टोल टैक्स अब आपको ज़िंदगी भर तीस साल के लिए देना पड़ेगा। ऐसी लूट मचा रखी है इन काले अंग्रेज़ों। सारे देश में ये लूट मार है टैक्स की, और इस लूट मार के तीन दुष्परिणाम हैं। सबसे पहला दुष्परिणाम है कि जो चीज़ें सस्ती होनी चाहिए, वो चौसठ तरह के टैक्स लगने से बहुत महँगी है। डायरेक्ट टैक्स तो दो लगे हुए हैं इस देश में, इनकम टैक्स और कॉरपोरेट टैक्स, और बासठ तरह के इनडायरेक्ट टैक्स लगे हुए हैं। और आपको मालूम है, थोड़ा भी अर्थशास्त्र का ज्ञान हो तो डायरेक्ट टैक्स की जो मार पड़ती है वो किसी अमीर के ऊपर होती है, श्रीमंत के ऊपर होती है। लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स की जो मार होती है वो गरीबों पर सबसे ज़्यादा पड़ती है। गरीब मार खाते हैं उसकी, इनडायरेक्ट टैक्स की। और इस देश में उसके दुष्परिणाम ये हैं, जो चीज़ आपको एक रुपए में मिलनी चाहिए वो सत्तर रुपए में मिल रही है। जो सत्तर रुपए में मिलनी चाहिए वो सात हज़ार रुपए में मिल रही ऐसी लूट मची।
मेरे हाथ में एक बॉल पेन है, ये बाज़ार से आप खरीदो, दस बारह रुपए का मिलेगा। ये फैक्ट्री में सिर्फ़ डेढ़ रुपए का बनता है। मेरे हाथ में एक रिस्ट वॉच है, आप इसको बाज़ार से खरीदो, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ रुपए की बनेगी, मिलेगी। ये कारखाने में सत्तर रुपए की बनती है। आप एक सीमेंट का पैकेट बाज़ार से खरीदते हैं ना, दो सौ छियालीस, दो सौ पचास रुपए का, फैक्ट्री में वो छिहत्तर रुपए का बनता है। एक लीटर पेट्रोल जो आप बाज़ार से पचास रुपए में खरीदते हैं, वो बारह रुपए में तैयार होता है। एक लीटर डीजल जो आप पैंतीस रुपए में खरीदते हैं, वो साढ़े सात, आठ रुपए में बनता है। एक लीटर केरोसिन जो आप बाज़ार से बीस, पच्चीस रुपए में खरीदते हैं, वो सात, साढ़े सात रुपए का एक लीटर होता है। कोई भी चीज़ जो आप खरीद रहे हैं, बहुत महँगी कीमतों पर, उसका सबसे बड़ा हिस्सा है टैक्स और दूसरा बड़ा हिस्सा है कंपनी का प्रॉफिट। दोनों मिलकर आपको लूट रहे हैं। और ये टैक्स के माध्यम से हम जो धन देते हैं हमारी सरकारों को, वो कोई थोड़ा बहुत नहीं है। हम लोगों ने एक बार हिसाब निकाला, केंद्र सरकार को जो हम टैक्स देते हैं, राज्य सरकार को जो टैक्स देते हैं और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को जो टैक्स देते हैं, वो एक साल में कुल मिलाकर 20 लाख करोड़ रुपए है। केंद्र सरकार को हम एक साल में देते हैं सवा छह लाख करोड़ रुपए टैक्स में। इकतीस राज्य हैं इस देश में, सभी राज्यों की राज्य सरकारों को हम देते हैं बारह लाख करोड़ रुपए एक साल में, और करीब दो लाख करोड़ रुपए हम देते हैं, दो से ढाई लाख करोड़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को। कुल मिलाकर 20 लाख करोड़ रुपए सालाना हम टैक्स में दे देते हैं। अब इतना रकम हम सरकार को टैक्स में दे देते हैं, केंद्र को, राज्य को, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को, ये कितनी बड़ी रकम है, अंदाजा है आपको? इस 20 लाख करोड़ रुपए को अगर आप टैक्स में ना दें, एक मिनट के लिए सोचें, सरकार को ना दें, टैक्स में ना दें, ये सारी रकम गरीबों में ऐसे ही दान कर दें, तो पूरी गरीबी इस देश में एक साल में ही खत्म हो जाती। और अगले साल इस रकम को आप बेरोजगारों को दान कर दें तो बेरोजगारी दूसरे साल में खत्म हो जाती। फिर इस रकम को तीसरे साल लोगों को दे दें तो इतनी रकम से जो सोना आता है, भारत के छह लाख अड़तीस हजार तीन सौ पैंसठ गाँव की सड़क सोने से बन जाती है। और चौथे साल फिर ये रकम आप दे दें लोगों को, तो एक सड़क सोने से बनी, उसके ऊपर दूसरी सड़क फिर सोने से हम बना सकते हैं। और चार पाँच साल के बाद तो मैं सोचने लगा कि क्या करें बीस लाख करोड़ का, समझ में नहीं आता।
मतलब देश का विकास करना 20 लाख करोड़ रुपए सालाना के टैक्स में पाँच साल में ही संभव है। पाँच साल से ज़्यादा नहीं लगेगा इस देश को विकास होने में। गरीबी, भुखमरी, बेकारी सब दूर हो जाती है। लेकिन ये सरकारें बासठ तिरसठ साल से टैक्स लेती जा रही हैं। हमारी ना गरीबी दूर कर पा रही हैं, ना बेकारी दूर कर पा रही हैं, ना पीने का पानी दे पा रही हैं, ना चलने को सड़क दे पा रही हैं, ना दवाएँ हमारे पास हैं, ना डॉक्टर हमारे पास हैं, ना स्कूल हमारे पास हैं, ना स्कूलों में टॉयलेट हमारे पास हैं। मुझे बहुत दर्द होता है ये कहते हुए, आज़ादी के तिरसठ साल में इस देश के साढ़े तीन लाख गाँवों में पूरा अंधेरा है, बिजली नहीं है। आज़ादी के तिरसठ साल। लगभग ढाई से तीन लाख गाँवों में चलने की सड़क नहीं है। लगभग तीन लाख गाँव में कोई डॉक्टर नहीं है, कोई हॉस्पिटल नहीं है, कोई दवा नहीं। पचास करोड़ भारतवासी निरक्षर हैं, जिनको हम पढ़ा नहीं सके आज़ादी के बासठ तिरसठ साल। अट्ठारह करोड़ विद्यार्थी इस देश में भर्ती होते हैं पढ़ने के लिए और मात्र एक करोड़ रह जाते हैं, सत्रह करोड़ को स्कूल बीच में ही छोड़ देना पड़ता है क्योंकि फ़ीस के पैसे नहीं होते उनके पास। इस देश में 18 करोड़ विद्यार्थियों में से 17 करोड़ अगर ड्रॉप आउट्स हों तो शिक्षा किसको दे रहे हैं और कैसी दे रहे हैं उसका अंदाज़ा आप लगा सकते आज़ादी के तिरसठवें साल में इस देश की आधी से ज़्यादा माताएँ बच्चों को जन्म देने के समय मरने की स्थिति में आ जाती हैं, क्योंकि शरीर में ताकत नहीं होती है, क्योंकि खाने के लिए खुराक नहीं मिलती। और जो माताएँ बच्चों को जन्म दे देती हैं, उनमें से आधे बच्चे अपनी उम्र के तीसरे महीने में खत्म हो जाते हैं इस देश में, वो चौथा महीना अपना जन्मदिन नहीं मना पाते। इस देश में वनवासी इलाकों में रहने वाले लोगों को लकड़ियाँ चुन चुन के खाना पड़ता है पेट की भूख मिटाने के लिए, और जहरीली लकड़ियाँ हो तो उनको मर जाना पड़ता है इस देश में। ऐसे समाचार रोज हम सुनते हैं। क्या हुआ? आज़ादी के बाद हम 20 लाख करोड़ का हर साल टैक्स भरें और देश का विकास ना होए, क्या क्या हो रहा है, जा कहाँ रहा है पैसा? बहुत दिन हम लोग इस उलझन में थे कि हम 20 लाख करोड़ सालाना टैक्स भरते हैं, फिर हमारा पैसा जाता कहाँ है? हम तो सरकार को ईमानदारी से दे देते हैं। इस देश के एक प्रधानमंत्री ने इसका रहस्य उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि भारत में आम आदमी के लिए जब मैं पैसा भेजता हूँ टैक्स का, तो एक रुपए में से सिर्फ़ पंद्रह पैसा ही पहुँचता है उसके पास, पिचासी पैसा लुट जाता है, हम खा जाते हैं नेता और अधिकारी मिलकर। और ये बात कही थी भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी।
उन्होंने कहा था कि हम नेता और अधिकारी इस देश को जोंक की तरह से चूस रहे हैं, इस देश का विकास नहीं कर रहे हैं। और एक बार हिम्मत से उन्होंने ये कहा था कि मुझे इस देश की राजनीति की सफ़ाई करनी है ऐसे दलालों से जो देश को जोंक की तरह से नोच रहे हैं, वो देश का विकास नहीं होने दे रहे। ऐसे दलालों से मुझे इस देश को मुक्त कराना। लेकिन नहीं हो पाया। राजीव गांधी ने उन्नीस सौ चौरासी में यह कहा कि एक रुपया जब दिल्ली से भेजा जाता है तो पंद्रह पैसा पहुँचता है। अब 2009 की स्थिति यह है कि एक रुपया जब दिल्ली से भेजा जाता है तो दस पैसा भी नहीं पहुँचता। नब्बे प्रतिशत लूट हो जाती है आपके धन की, आपके संपत्ति की। हम सुना करते थे इतिहास में कि इस देश में कुछ डाकू हुए, डाकू मोहर सिंह, डाकू माधो सिंह, डाकू जालिम सिंह जो लूटते थे लोगों को। लेकिन मुझे तो वो आज के नेताओं से ज़्यादा अच्छे लगते। क्योंकि मैंने उन डाकुओं के बारे में पढ़ा है, वो लूटते थे अमीरों को और गरीबों की बेटियों की शादी कराते थे उस पैसे से। वो लूटते थे अमीरों को और गरीबों को दे देते थे वो पैसा। तो उनमें थोड़ी मानवता थी, थोड़ी सामाजिकता थी, भले वो लूटते थे। लेकिन आज के ये जो नए डकैत पैदा हुए हैं, जिनको नेता और अधिकारी कहते हैं, ये तो सब लूट लूट के अपने ही घर में भरते। अपने भाई को, अपने भतीजे को, अपनी बेटी को, अपने कुत्ते को, अपनी बिल्ली को, अपने ही लोगों को। ये तो सारे अकेले लूट के खा रहे हैं इस देश के धन। हमारे देश की आज़ादी के पिछले तिरसठ वर्षों में जो नेता हुए हैं, जिन्होंने देश की सत्ता व्यवस्था संभाली है, ऐसे नेताओं के बारे में एक रिसर्च का काम हम लोगों ने शुरू किया है। और वो रिसर्च इस बात की है कि जब ये सत्ता में आए थे तो इनके पास कितना धन और संपत्ति था और सत्ता में आने के थोड़े ही दिनों में कितना धन और संपत्ति हो गया। तो वो लिस्ट जब बनी तो पता चला कि देश के लोगों का तो विकास नहीं हुआ, पुढारियों का विकास हुआ है, नेताओं का विकास हुआ है। देश का विकास तो नहीं हुआ, अधिकारियों का विकास हुआ है इस देश में। मतलब सीधा सा ये है कि हर साल जो टैक्स का धन आप दे रहे हैं 20 लाख करोड़, उसका 90 प्रतिशत लूट कर नेता और अधिकारी अपना घर भर रहे हैं, स्विस बैंकों में जमा कर रहे हैं। 10 प्रतिशत विकास के काम में लग रहा है। विकास इसलिए नहीं हो रहा है देश का। आप तो दे रहे हैं धन विकास के लिए, लेकिन वो लूट रहा है पूरे देश का। तो दर्द हमारे दिल में यही है कि पहले अंग्रेज़ लूटा करते थे जिस धन को, लंदन ले जाते थे, अब काले अंग्रेज़ लूट रहे हैं उस धन को, स्विट्जरलैंड ले जा रहे हैं, व्यवस्था तो वही चल रही, नीतियाँ तो वही चल रही हैं, नियम तो वही चल रहे हैं, लुट तो हम तब भी रहे थे, लुट आज भी रहे।
इसलिए इस देश की इस व्यवस्था को, जिसको लोकतंत्र कहा जाता है, मैं मजाक में कहता हूँ कि ये लोकतंत्र नहीं है, लूट तंत्र है। ये कहीं से भी नहीं दिखाई देता कि ये लोकतंत्र। हम जब नेताओं से बात करते हैं, पुढारियों से बात करते हैं, तो सीधा सवाल करते हैं कि भाई आपको 20 लाख करोड़ पिछले साल टैक्स में दिया, विकास क्यों नहीं हुआ? 20 लाख करोड़ तो बहुत बड़ी रकम होती। तो वो कहते हैं कि इस सिस्टम में लीकेज है और लीकेज में वो चला जाता है। लीकेज का मतलब समझते हैं, लूटमारी की व्यवस्था इस तंत्र में है, वो उसमें चला जाता है। तो इस लीकेज को जब तक भरेंगे नहीं, लूटमारी की व्यवस्था को जब तक आप रोकेंगे नहीं, इस धन को बचाएँगे नहीं, विकास इस देश का हो नहीं सकता। इसलिए हम लोगों ने भारत स्वाभिमान अभियान बनाया और इसको शुरू किया है। वो इसी संकल्प के साथ शुरू किया है कि गोरे अंग्रेजों ने लूटखोरी की जो व्यवस्था बनाई, काले काले अंग्रेजों ने जो लूटखोरी की व्यवस्था पिछले तिरसठ साल से चलाई, अब इस व्यवस्था को चलने नहीं देंगे और इसको पूरी तरह से बंद करेंगे लूटखोरी को। देश का धन देश के विकास में काम आएगा और इस देश को फिर से सोने की चिड़िया बनाएगा। इस संकल्प को लेकर हमने भारत स्वाभिमान अभियान शुरू किया। आप बोलेंगे क्या हमारा संकल्प पूरा होगा? हमें भरोसा है कि पूरा होगा। आप बोलेंगे क्यों हमें संकल्प है कि ये पूरा होगा? हमें संकल्प ये इस बात से आता है कि अगर भारत के लोगों ने जागरूक होने के बाद गोरे अंग्रेजों को इस हिंदुस्तान से भगा दिया, जिनकी दुनिया 50 देशों में चलती थी, जिनका साम्राज्य दुनिया में 50 देशों में चलता था, जिनका सूरज कभी नहीं डूबता था, ऐसे गोरे अंग्रेजों को भारतवासियों ने अगर मार के भगा दिया इस देश से, तो हमें विश्वास है कि आज के काले अंग्रेजों को भी ये भारतवासी मार के भगा देंगे इस देश। आपका सहयोग चाहिए, आपका सहकार चाहिए, ये संकल्प हमारा पूरा हो। आप बोलेंगे क्या करना चाहते हैं और कैसे करना चाहते हैं। हमारे इस भारत स्वाभिमान अभियान के हमने जो उद्देश्य बनाए हैं उसमें सबसे पहला उद्देश्य यही है कि लूट की जो व्यवस्था अंग्रेजों के जमाने से चली आ रही है, इसको पूरा खत्म करना है, इसको बदलना है। और लूट का जो धन अंग्रेज यहाँ से ले गए और काले अंग्रेज जो ले जा रहे हैं, ये दोनों ही धन को भारत में वापस लाना है। आप बोलेंगे क्या संभव है ये? हाँ संभव है। अंग्रेजों ने 300 लाख करोड़ रुपए लूटा है, उसके सारे प्रमाण और दस्तावेज अब हमारे हाथ में है।
अब तक तो हमें भी पता नहीं था कि कितना लूटा है, अंदाज़ा हम लगाते थे। भारत में जो दस्तावेज़ उपलब्ध हैं अंग्रेज़ों के जमाने के और अंग्रेज़ों की संसद में जो दस्तावेज़ उपलब्ध हैं अंग्रेज़ों के जमाने के, दोनों दस्तावेजों के आधार पर हम सिद्ध कर सकते हैं कि 300 लाख करोड़ रुपए उन्होंने लूटा है। और इस लूट की रकम को हम अंग्रेज़ों से वापस ले सकते हैं। आप बोलेंगे कैसे ले सकते हैं? अंतर्राष्ट्रीय अदालत में अंग्रेज़ों के खिलाफ मुकदमा करके ये रकम हम वापस ले सकते हैं। बस इसमें हमें इतना ही करना पड़ेगा कि अंग्रेज़ों ने हमको लूटा, हमारे जैसे पचास और देशों को लूटा है। भारत के जैसे पचास और देशों को लूटा है। उन पचासों देशों का संगठन खड़ा करके अंतर्राष्ट्रीय अदालत में पचास देशों की तरफ़ से मुकदमा करना होगा। और वो सभी देश इसको सिद्ध कर देंगे कि उनका धन इतना है, उनका धन इतना है तो वो सब वापस देना पड़ेगा। अंतर्राष्ट्रीय कानून है कि कोई देश किसी दूसरे को लूट नहीं सकता। उस कानून का आधार लेके हम ये मुकदमा कर सकते और अंग्रेज़ इस मुकदमे में हार जाएँगे क्योंकि हमारे साथ दुनिया के पचास नहीं, सौ देश तैयार हो जाएँगे, क्योंकि उनका धन और उनकी संपत्ति भी उन्हें वापस चाहिए। आप बोलेंगे तो तिरसठ साल किया क्यों नहीं हमने? हमारे देश की संसद में कई बार बहस हुई इस विषय पर कि जो धन अंग्रेज़ लूट कर ले गए हैं, इसको भारत में वापस लाया जाए। इस बहस को चलाने वाले एक बहुत बड़े क्रांतिवीर इस देश में हुए सरदार वल्लभ भाई पटेल। उन्होंने अपने एक निजी व्यक्ति को ज़िम्मेदारी दी थी, एच एम पटेल उनके निजी सचिव हुआ करते थे, बाद में भारत के वित्त सचिव बने। उनको ये ज़िम्मेदारी दी थी कि सब हिसाब निकाल के अंग्रेज़ों के खिलाफ कुछ करना है। लेकिन इस देश के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने होने नहीं दिया। कारण क्या था? नेहरू जी को लगता था कि अंग्रेज़ों से दोस्ती रखनी ही चाहिए, उनको नाराज़ नहीं करना चाहिए, उनसे दुश्मनी नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि भविष्य में देश को आगे बढ़ाने के लिए इन्हीं की मदद लेनी पड़ेगी। इसलिए हर बार उसको वीटो किया उन्होंने। और चूँकि सरदार पटेल जल्दी स्वर्गवासी हो गए, इसलिए संसद में आगे इस बात को बढ़ाने वाला फिर कोई दूसरा नहीं रहा। वरना ये पैसा तो हम उन्नीस सौ सैंतालीस में ही वापस ले सकते थे और अंग्रेज़ों को देना पड़ता। चलो ठीक है, देर हो गई। और ये कह सकते हैं कि सैतालीस में सरदार पटेल के बाद उतनी ताकत का कोई नेता नहीं आया इस देश की सत्ता व्यवस्था में, नहीं तो बाद में भी आ जाता ये धन।
तो आप करेंगे इस काम को, और करेंगे तो अंग्रेजों के सामने ये बात आनी ही है। आज नहीं कल, कल नहीं परसों, एक साल बाद, दो साल बाद, पाँच साल बाद, उनको ये सारा हिसाब हमें लेना ही है कि इतना आपने टैक्स के माध्यम से लूटा, इतना ईस्ट india कंपनी ने लूटा इस देश में से, इतना अंग्रेज अधिकारियों ने रिश्वत में लूटा, वो सारे प्रमाण हैं और उनके प्रमाण हैं, हमारे नहीं। उनकी संसद की बहस है, हमारी नहीं। उनके अधिकारियों के लिखे हुए प्रमाण हैं, हमारे नहीं। उसको वो नकार नहीं पाए। तो ये 300 लाख करोड़ हम वापस लाएँगे, आज नहीं तो कल। हमारा तो संकल्प इतना है कि वर्तमान राजनीतिक पार्टियाँ और दल अगर इस पैसे को लाने में हमारी मदद नहीं करेंगे तो हम नई राजनीतिक पार्टी, नए दल बनाएँगे इस देश में, उनकी मदद से इस पैसे को। इतना संकल्प हम कर चुके हैं। दूसरा संकल्प हमारा है कि जो काले अंग्रेज पिछले तिरसठ साल से लूट लूट कर स्विट्जरलैंड और विदेशी बैंकों में जमा कर रहे हैं, ये धन भी हम वापस लाएँ। आप बोलेंगे ये कितना है? स्विट्जरलैंड की बैंकों में अब तक हमारे नेता और अधिकारियों ने जो लूट कर धन जमा किया है वो 1500 अरब डॉलर है। और 1500 अरब डॉलर को आप रुपए में निकालें तो 75 लाख करोड़ रुपए निकलता है। और अभी एक नई जानकारी आई है देश में, वो ये कि स्विट्जरलैंड की बैंकों के अलावा दुनिया में कुछ और देशों की बैंकें हैं, वहाँ भी भारतवासियों ने धन रखा है। एक पनामा नाम का छोटा सा देश है, गिनी बिसाऊ नाम का एक छोटा सा देश है, टोबैगो नाम का एक देश है, ट्रिनिडॉड नाम का एक देश है, ऐसे दुनिया में छोटे छोटे लिचेस्टन नाम का एक देश है, ऐसे कई देशों में भी और धन जमा है और वो करीब 35 लाख करोड़ है। माने कुल मिलाकर 110 लाख करोड़ रुपए आजादी के बासठ साल में इन नेताओं ने लूटकर विदेशों में जमा किया है। अब आप तुलना कर लीजिए, अंग्रेजों ने 250 साल में 300 लाख करोड़ लूटा और इन काले अंग्रेजों ने बासठ साल में 110 लाख करोड़ लूट लिया इस देश में। माने ये काले अंग्रेज कम खतरनाक नहीं है। मुझे तो कई बार लगता है कि इन काले अंग्रेजों में रॉबर्ट क्लाइव की आत्मा प्रवेश कर गई, डलहौजी की आत्मा प्रवेश कर गई। इन्होंने भी बहुत लूटा इस देश को। तो इस लूट के धन को भी वापस लाना है। आप बोलेंगे ये कैसे आएगा? इसके लिए भी कुछ रास्ते हैं। चार रास्ते से ये धन वापस आ सकता है। सबसे पहला रास्ता यह है कि जिन नेताओं ने, अधिकारियों ने बासठ साल में ये धन भारत से लूटा है और ये विदेशी बैंकों में जमा किया है, इस पूरे धन को भारत की संसद की मदद से हम राष्ट्रीय संपत्ति घोषित करा दें।
पूरे धन को 110 लाख करोड़ को। तो आप बोलेंगे इसका फ़ायदा क्या है? अभी ये जो 110 लाख करोड़ जमा है अलग अलग देशों की बैंकों में, स्विट्जरलैंड के साथ साथ ये सब नेता और अधिकारियों की निजी संपत्ति के रूप में जमा है। हम उसको भारत की राष्ट्रीय संपत्ति घोषित कर दें संसद से कानून बनाकर तो सारी बैंकों को ये पैसा हमें वापस देना पड़ेगा, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो कानून है वो ये कि किसी भी देश का राष्ट्रीय धन या राष्ट्रीय संपत्ति उसी देश की राष्ट्रीय बैंक में जमा हो सकती है, विदेशी बैंकों में जमा नहीं हो सकती। अभी ये धन निजी संपत्ति है, व्यक्तिगत है तो कहीं भी जमा कर दिया। फिर अगर ये राष्ट्रीय संपत्ति हो गया तो भारत की बैंकों में ही इसे रखा जा सकता है। रिज़र्व बैंक में रख सकते हैं, स्टेट बैंक में रख सकते हैं, पंजाब नेशनल बैंक में रख सकते हैं, महाराष्ट्र बैंक में रख सकते हैं, भारत की बैंकों में ही रखना पड़ेगा। ये नियम है। इस नियम का हम उपयोग करें अपने देश के हित में और संसद से कानून बनवाएँ। कानून बनवाने के लिए संसद में प्रस्ताव लाना पड़ेगा। हमारी इस समय पूरी ताकत लगी हुई है कि जो संसद चल रही है इस समय, उसके कुछ मेंबर्स को कन्विंस करके हम प्रस्ताव डलवाएँ। और एक लाइन का प्रस्ताव 15 अगस्त उन्नीस के बाद जितना धन भारत के बाहर गया वो भारत की राष्ट्रीय संपत्ति है। संसद इस प्रस्ताव पर बहस करे, फिर वोट पड़े और ये कानून पास हो जाए। जब ये प्रस्ताव संसद में आएगा, बहस होगी, तो आप ज़रूर टेलीविज़न का स्विच ऑन करके देखना इस बहस को। हम आपको एसएमएस से सूचनाएँ भिजवाएँगे, हम टीवी चैनलों से सूचनाएँ भिजवाएँगे, अखबारों से सूचनाएँ भिजवाएँगे कि आज बहस हो रही है। आपको हम एक ही चीज़ दिखाना चाहते हैं कि इस बहस में आप ये देखना कौन-कौन नेता इसका विरोध कर रहा है। सूट खोलेगा, मूर्खों का मूर्ख, जिस दिन शादी करने जा रहा उसी दिन सुपर इडियट बन के जाता। और मैं अक्सर उसको कहता हूँ, भाई तुमने थ्री पीस सूट और टाई पहना है, तुम्हारी धर्म पत्नी को स्कर्ट पहनाओ। पत्नी को कहेगा साड़ी पहनो और खुद थ्री पीस सूट और टाई लगा के चलेगा। पत्नी भारत की है, पति इंग्लैंड वाला है। हम कहते हैं पति पत्नी गाड़ी के दो पहिए हैं गृहस्थी के, एक पहिया ट्रैक्टर का, दूसरा साइकिल का, कैसे चलेगा ये? काहे को ये अंग्रेज़ी भूषा पहन रखी है? भारत में इतनी गर्मी है, यहाँ ना सूट पहनने की ज़रूरत है ना टाई लगाने की। इंग्लैंड वाले टाई और सूट इसलिए पहनते हैं कि ठंड बहुत है और बार बार ठंड होती है, साल में आठ महीने ठंडी पड़ती है, बर्फ़ गिरती है, इसलिए वहाँ टाई लगाई जाती है, ठंडी हवा ना जाए। और टाई उन्होंने इसलिए भी लाई है, चौदहवीं शताब्दी के पहले टाई नहीं थी वहाँ। वहाँ अक्सर लोगों को सर्दी जुकाम होता रहता है, नाक बहती रहती है, तो जेब से वो कागज़ निकाल के पोंछ के रखते रहते हैं। फिर एक बार उनको लगा कि गले में ही लटका लो, उसको रखना नहीं पड़ेगा, इसलिए टाई लाई है।
आप क्यों इसको लटका के घूम रहे हैं? और मुझे बहुत त्रास होता है जब छोटे छोटे बच्चों को मैं स्कूल जाते देखता हूँ, एकदम टाइट टाई, तीन साल का, चार साल का बच्चा, इतनी टाइट टाई कि जो नसें खून की प्रवाह को बनाने के लिए हैं वो ही बंद हो जाएँ, बच्चे तो वैसे ही पागल हो जाएँ। ये बंद करिए अंग्रेजी भूषा, कुछ अच्छी नहीं है। अपनी भूषा बहुत अच्छी है, धोती है, लुंगी है, कुर्ता है, पजामा है, वगैरह वगैरह, ये सब भारत की भूषा, इनका ही उपयोग करिए। अंग्रेजी भूषा छोड़िए, अंग्रेजी भाषा छोड़िए, अंग्रेजी भोजन भी छोड़िए। Pizza, burger, hot dog, cold dog, chowmein, विचित्र विचित्र नाम है। हॉट डॉग गरम कुत्ता, कोल्ड डॉग ठंडा कुत्ता, मूर्खों के भोजन कर रहे हैं। अपने पास कुछ कमी है क्या भोजन में? भारत में मैंने एक दिन सोचा, जिस दिन मेरा जन्म हुआ वो दिन से गिनकर जिस दिन मेरी मृत्यु होगी वो दिन तक हर दिन एक नया व्यंजन बना के मैं खा सकता हूँ। इतनी विविधता भारत के भोजन में है। उनके पास तो ले दे के एक ही है, हॉट डॉग, कोल्ड डॉग, और वो भी क्या है, वो है ना पाव रोटी, बस एक पाव रोटी, एक डबल रोटी, उसी को काट के उसमें सलाद भर लो, उसको काट के उसमें कुछ भर लो, बस यही है। यूरोप के कितने देशों में पाव रोटी, डबल रोटी, अमेरिका में कितने स्थानों पर पाव रोटी, डबल रोटी, इसके अलावा कुछ खाते ही नहीं, क्योंकि बनाना नहीं आता कुछ। गेहूँ है हमारे पास, उनके पास भी है। गेहूँ का आटा उनके पास भी है, हमारे पास भी है, लेकिन हम गेहूँ के आटे से कम से कम सत्तर अस्सी चीजें बना सकते हैं। पूड़ी बना सकते हैं, कचौड़ी बना सकते हैं, रोटी बना सकते हैं, पराठा बना सकते हैं, कई तरह के पराठे बना सकते हैं, कई तरह की पूरियाँ बना सकते हैं। यूरोप वाले एक ही चीज बनाते हैं, पाव रोटी, डबल रोटी, कुछ आता ही नहीं बनाना, क्योंकि टेक्नोलॉजी नहीं है उनके पास इसकी। भारत की आई और ताई हर घर में जो व्यंजन बना सकती है, यूरोप में कोई नहीं बना सकता। हमारे यहाँ जो गरम गरम रोटी बना के खाने की परंपरा, यूरोप में तो सिर्फ सपना देखते हैं लोग उसका कि गरम रोटी खाने को मिले, सवाल ही नहीं उठता। वो तो बाजार से बनी बनाई लाते हैं और पाव रोटी तीन महीने पुरानी होती है, डबल रोटी तीन महीने पुरानी होती है, उसी को खाते हैं। सब्जी बनाना आता नहीं तो बाजार से डब्बा बंद सब्जी लाते हैं, उसको प्लेट में निकाल के ऊपर से मीट डाल के खाते हैं। दाल कोई जानता नहीं। और बाकी मिठाइयाँ इतनी तरह तरह की हम जो बना के खाते हैं, उनके पास एक ही मिठाई है, आइसक्रीम, और कुछ है ही नहीं। गरीब लोग हैं, उनके चक्कर में आप क्यों फंस गए?
आपको तो मैं इतना बताना चाहता हूँ, इतना बड़ा सुख है इस देश में जो किसी देश में नहीं। आप भारत में रहते हैं, घर में हर दिन नया व्यंजन बना के खा सकते हैं, वहाँ होटलों में भी नहीं मिलता। आप भारत में रहते हैं, हर दिन आपके घर के सामने कोई दूध वाला आएगा, भैंस लेके आएगा, गाय लेके आएगा, दूध निकाल के आपको घर में दे के जाएगा। अमेरिका में तो दूध लाने के लिए कम से कम सौ मील गाड़ी चला के जाना पड़ेगा। और वो भी दूध मिलेगा तो डब्बा बंद मिलेगा, फ्रेश मिलने की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि वो दूध का डब्बा सात आठ दिन पुराना है। आपके देश में कितना बड़ा सुख है, आपने कपड़े धोए, उसको इस्त्री करने के लिए कोई आपके घर के सामने आकर इस्त्री करके चुपचाप देके जाएगा। अमेरिका में तो इस्त्री करवाना दूसरों से स्वर्ग जैसा सुख है। कोई स्त्री करने नहीं आता, स्त्री करवाने के लिए पचास मील गाड़ी चला के जाना पड़ता है, फिर दे के आना पड़ता है, एक हफ़्ते में वापस मिलेगा। भाजी पाला बेचने वाला आपके घर आके देके जाता है, भाजी ले लो, आप बोलोगे नहीं चाहिए, फिर भी कहेगा ले लो, फिर भी कहेंगे आप नहीं चाहिए, तो कहेगा चलो कुछ बात तो कर लो, भाजी नहीं लेनी है छोड़ो। आपकी पूछेगा, बच्चों की पूछेगा, अपनी सुनाएगा, बच्चों की सुनाएगा, थोड़ा आपका उसका आत्मिक रिश्ता बन जाएगा। भाजी बिके ना बिके, लेकिन आपका रिश्ता उसके साथ ऐसा पक्का हो जाएगा। यूरोप और अमेरिका में तो कोई किसी की सुनता नहीं है। वहाँ तो डिपार्टमेंटल स्टोर है, चुपचाप घुस जाओ, मशीन की तरह से अपनी चीजें डब्बे में रख के बाहर निकल आओ, कोई पूछेगा नहीं, कोई बोलेगा नहीं। पागल हो जाएँगे आप तो। सच बता रहा हूँ, अगर अमेरिका जाके तीन महीने भी रह जाएँ तो पागल ही होके आएँगे। सीजोफ्रेनिया से कम बीमारी नहीं मिलेगी आपको वहाँ से आने। जो भी भारतवासी जाते हैं थोड़े दिन में परेशान हो जाते हैं, कोई बोलने वाला नहीं, कोई बात करने वाला नहीं। यहाँ तो सड़क चलता, हर आदमी आपसे बोलता है, बात करता है, वहाँ कोई किसी से बात नहीं करता। और गलती हो गई कुछ तो जेल हो जाती है सीधे। मेरा एक दोस्त है, अमेरिका में रहता है, वो और उसकी पत्नी एक अमेरिकन कंपनी में नौकरी करते हैं, आईबीएम में। थोड़े दिन पहले उनसे एक गलती हो गई, वो भारत से गए हैं तो उनको पता नहीं अमेरिका कैसा है। तो वो मेरा जो दोस्त है, पति पत्नी, उनको कोई बच्चा नहीं। तो एक दिन क्या हुआ, उनके पड़ोस का एक बच्चा फुटबॉल खेल रहा था, उसने बॉल को किक मारा, सड़क पे आके बॉल गिर गई। तो मेरा ये दोस्त उसको देख रहा था, उसने बॉल उठा के बच्चे को देने के लिए ले गया, तो बच्चा दौड़ के आया, तो इसने बॉल छोड़ के उस बच्चे को उठा लिया। बच्चे की माँ ने बालकनी से देखा और उसके ऊपर केस फाइल किया, सूट फाइल किया कि मेरे बच्चे का अपहरण इसने करने की कोशिश की। अब मेरा भाई, मेरा दोस्त और उसकी पत्नी दोनों सत्रह साल के लिए जेल में बंद है।
सत्रह साल उनकी ज़िंदगी जेल में कटेगी। अब वो मुझे कई बार कहते हैं कि हमने बहुत भारी गलती की अमेरिका आके। लेकिन अब समझ में आता है कि भारत और अमेरिका का अंतर क्या है। वहाँ पड़ोसी के बच्चे को गोद में लेने पर जेल हो जाती है और भारत के सारे बच्चे पड़ोसी के घर में ही बड़े होकर जवान होते हैं। हमें तो याद ही नहीं है हमारे बच्चों की। वो तो पड़ोसी के घर में खाना खाते हैं, वहाँ खेलते हैं, वहीं सो जाते हैं, अगले दिन घर में वापस आ जाते हैं। कोई चिंता नहीं, कोई टेंशन नहीं, कोई तकलीफ़। बहुत अंतर है हमारी सभ्यता उनकी सभ्यता में, हमारी संस्कृति उनकी संस्कृति में, हमारी परंपरा उनकी परंपरा में, हमारी मान्यता उनकी मान्यता में। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि आप अपनी मान्यता, अपनी परंपरा, अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता का ध्यान रखिए। विदेशी मान्यता, विदेशी परंपरा, विदेशी संस्कृति में फंसेंगे तो ना तो भारतीय बनेंगे, ना आप उनके जैसे बनेंगे, खिचड़ी बनकर अधकचरे हो जाए। इसलिए हर स्तर पर कोशिश करिए कि आप भारतीय ही रहें। बच्चों का जन्मदिन मनाना है, भारतीय तरीके से मनाइए, अंग्रेजियत में मत जाइए। केक खरीद के लाना, फिर मोमबत्ती लगाना, फिर मोमबत्ती को जलाना, फिर फूक मार मार के बुझाना। अब बुझाना था तो जलाया क्यों? और हमारे घर में तो जलता हुआ दीपक तब बुझाते हैं जब किसी की मृत्यु होती है। जन्मदिन हुआ कि मरण दिन। क्यों मना रहे हैं ऐसा जन्मदिन? भारतीय पद्धति का प्रयोग करिए, मंदिर में जाइए, दीपक जलाइए, गरीबों को खाना खिलाइए, कुछ दान करिए, बच्चों को वो परंपरा में सिखाइए, उनकी आदतें वैसी बनाइए। हर स्तर पर भारतीय बनिए। मेरी आपको एक विनम्र अपेक्षा है, भाषा में भारतीय होना, भूषा में भारतीय होना, भोजन में भारतीय होना, भजन में भारतीय होना, भेषज में भारतीय होना, औषधि, वो भी पूरी भारतीय उपयोग करें। क्योंकि जो औषधि आपके देश में पैदा हुई है, वही आपके अनुकूल होगी। जो औषधि आपके यहाँ पैदा नहीं हुई है, बाहर से आई है, वो आपके अनुकूल कैसे होगी? एलोपैथी की कोई भी दवा खाएँगे, वो ठंडे देश के लोगों के लिए बनाई गई दवाएँ हैं, वो गर्मी ही करने वाली हैं, और आप गर्म देश में रहते हैं और एलोपैथी खाएँगे, मर जाएँगे। इतने साइड इफेक्ट्स होंगे कि परेशान हो जाएँगे। इसलिए अंग्रेज़ी दवाओं में एक बीमारी जाती है, दूसरी आती है, दूसरी जाती है, तीसरी आती है, तीसरी आती है, चौथी जाती है। ज़िंदगी भर हम स्वस्थ ही नहीं हो पाते और लाखों करोड़ उसमें खर्च कर देते। इसलिए दवाएँ भी अपनी इस्तेमाल करिए। आयुर्वेद की दवाएँ हैं, बहुत अच्छी दवाएँ हैं, हमारे अनुकूल हैं, हमारे वातावरण में से पैदा हुई हैं, हमारी प्रकृति को वो समझती हैं, हम उनकी प्रकृति को समझते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि उसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है और आसानी से घर में उपलब्ध है, पड़ोस में उपलब्ध है। हर स्तर पर भारतीय बनिए तो ये अंग्रेजियत हमारे जीवन से चली जाएगी। एक तो अंग्रेजियत हमें शासन में से हटानी है, प्रशासन से हटानी, दूसरी अपनी ज़िंदगी से भी हटानी। ये दोनों स्तर पर काम होगा, अभियान चलेगा, तब जाकर एक ऐसा भारत बनेगा जिसका सपना हमारे शहीदों ने देखा। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने जानते हैं, शिक्षा की बात कही थी, स्वदेशी की बात कही थी, स्वराज्य की बात कही थी, और शिक्षा में सबसे पहले माध्यम की बात कही थी कि हमारी शिक्षा पूरी मातृभाषा में होनी चाहिए, और उसके लिए बहुत बड़ा अभियान उन्होंने चलाया था। अब मुझे दुख इस बात का होता है कि लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक के देश में जो अभियान उन्होंने कभी मराठी माध्यम की शालाओं के लिए चलाया या गांधी जी ने हिंदी माध्यम की शालाओं के लिए चलाया, अब उस देश में अंग्रेज़ी माध्यम की शालाएँ ही शालाएँ खुलती जाती, कॉन्वेंट स्कूल, पब्लिक स्कूल। और हम कॉन्वेंट स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं बड़े गर्व से कि हमारे बच्चे कॉन्वेंट में पढ़ते हैं। कॉन्वेंट का अर्थ तो समझ लीजिए होता क्या है। कॉन्वेंट का अर्थ है लावारिस बच्चों का स्कूल। इंग्लैंड में मैंने आपसे कहा ना, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स है, पर स्त्री गमन पर पुरुष गमन। और कई बार इंग्लैंड में ज्यादातर बच्चे जो है ना बिना माँ बाप के हैं, क्योंकि 70 से 80 प्रतिशत बच्चे बिना शादी के पैदा होते हैं। अब बिना विवाह के बच्चे पैदा होंगे तो आई वड़िल पता नहीं, तो लावारिस हैं। उनको पढ़ाने के लिए कॉन्वेंट स्कूल चलते हैं, जिनकी आई नहीं, जिनके वड़िल नहीं, जिनका पिता नहीं, माँ नहीं। और उन कॉन्वेंट स्कूलों में बच्चों को बताया जाता है ये तुम्हारे फादर हैं, ये तुम्हारी मदर है, क्योंकि असली का पता नहीं, नकली से काम चलाते। स्कूल में टीचर नहीं होते, मदर फादर होते, क्योंकि असलियत में नहीं। अब हम हमारे बच्चों को कॉन्वेंट में भेजते हैं और उनको भी वही मदर फादर सिखाते हैं। हमारे तो घर में हैं, फिर स्कूल में और एक हो गए। मालूम है किसी भी बच्चे की दो आई हो सकती है, दो पिता नहीं होते कभी। भगवान कृष्ण की दो आई थी, पिता एक ही थे। राम की तीन आई थी, पिता एक ही थे। हमारे भारत में दो आई हो सकती है, तीन आई हो सकती है, पिता एक ही होता है। लेकिन कॉन्वेंट में हर बच्चे के दो पिता होते हैं, दो बाप, एक तो घर वाला और एक तो स्कूल वाला फादर। और जिन बच्चों के दो बाप होते हैं उन्हीं को बास्टर्ड कहते हैं। बहुत खराब गाली है बास्टर्ड। हम हमारे बच्चों को कॉन्वेंट में भेज भेज के बास्टर्ड क्यों बना रहे? बंद करिए ना। फिर आप बोलेंगे मराठी माध्यम स्कूल नहीं है, बहुत है, हिंदी माध्यम स्कूल है, मराठी माध्यम स्कूल है, उनमें पढ़ाइए अपने बच्चों को। और अगर आप कॉन्वेंट में भेजेंगे नहीं तो कॉन्वेंट तो अपने आप बंद हो जाएँगे, आपके फीस पे चल रहे हैं। और मराठी माध्यम में भेजने लगेंगे वो और खुल जाएँगे, क्योंकि वो आपकी फीस पे चलेंगे।
ये तो हमारे हाथ में है कि हम किन शालाओं को बढ़ाते हैं और किन को बंद कराते हैं। कहने का मेरा एक ही मतलब है, अंग्रेज़ों को भगा दिया है तो इस अंग्रेज़ी से क्यों चिपके हुए हैं, इसको भी भगाइए। हमारी ज़िंदगी से हटाइए, हमारे व्यवहार से हटाइए, हमारे विज्ञान से हटाइए, तकनीकी से हटाइए, समाज में से हटाइए, न्याय व्यवस्था से हटाइए, सब जगह से हटनी चाहिए। और मातृभाषा का स्थान इस देश में प्रतिष्ठित होना चाहिए। ये सब करने के लिए हम भारत स्वाभिमान अभियान चला रहे हैं। आपसे मैं एक अपील करने आया, आप बोलेंगे इस भारत स्वाभिमान में हम क्या मदद करें? आपकी बहुत बड़ी मदद चाहिए। आपकी मदद के बिना ये नहीं होने वाला। अगर हम अकेले कर लेते तो मैं आपके पास नहीं आता। आपकी मदद चाहिए तब ये अभियान होने वाला है सफल। आप क्या मदद कर सकते हैं? हमको इस समय भारत स्वाभिमान में ज़्यादा से ज़्यादा लोग चाहिए जो हमारे सदस्य बने, हमारी ताकत बढ़े, क्योंकि हमारी ताकत राजनीतिक पुढारियों से जब तक ज़्यादा नहीं होगी हम कोई भी काम ये नहीं कर पाएँगे। पुढारी इसको होने नहीं देंगे और हमको ये करना है तो उनसे बड़ी ताकत हमें बनानी पड़ेगी। Congress, BJP, Janata Dal, CPM, CPI, Samajwadi party, Bahujan Samaj party, ऐसे 48 राजकीय दल हैं इस देश में। उनकी कुल मिलाकर सदस्य संख्या चार कोटि है। हम चाहते हैं कि हमारी सदस्य संख्या पाँच कोटि हो जाए भारत स्वाभिमान, तब इन दलों को हम कंट्रोल कर पाएँगे, इनका नियंत्रण हम स्थापित करेंगे। वो पाँच कोटि सदस्य आप ही हो सकते हैं। अभी तक हमारे पास लगभग दो लाख चालीस हजार सदस्य हैं। जनवरी 2010 तक ग्यारह लाख हो जाएँगे। अगले दो वर्ष में पाँच कोटि करना है। इसके लिए परम पूजनीय स्वामी जी खुद गांव-गांव निकलने वाले हैं, जिले-जिले में प्रवास करने वाले। आप भी हमारी मदद करिए, हमारे इस अभियान में जुड़ जाइए। आपकी ताकत हमें बहुत बड़ा संबल देगी, मदद देगी। कैसे जुड़ें? हमारे सदस्य बन जाइए, बहुत आसान है। आप बाहर जाएँगे तो स्टॉल पर एक सदस्यता फॉर्म रखा हुआ है, उसको भर के दे दीजिए। दो तरह की सदस्यता है, एक तो साधारण सदस्य है और एक विशेष है। जो विशेष सदस्य बनेंगे उनको ग्यारह सौ रुपये शुल्क देना पड़ेगा, जो साधारण है वो इक्यावन रुपये में। आप विशेष सदस्य बनेंगे तो क्या होने वाला है, आपको हरिद्वार स्वामी जी खुद बुलाएँगे और खुद आपको ट्रेनिंग करेंगे, प्रशिक्षण देंगे, और आप भी मेरी तरह से तैयार होकर गांव-गांव में फिर ये काम कर सकेंगे। और जो इक्यावन रुपए के सदस्य बनेंगे उनको ट्रेनिंग यहीं देंगे। तो जैसी आपकी क्षमता है, जैसी आपकी शक्ति है, हमारे इस अभियान में सदस्य बनिए और दस-दस लोगों को बनाइए ताकि जल्दी से हमारा संकल्प पूरा हो।
अगर कोल्हापुर में 2100 सदस्य हम तैयार कर पाए ग्यारह सौ रुपए वाले तो परम पूजनीय स्वामी जी खुद यहाँ आएँगे। ये उनका वायदा है, ये उनका संकल्प है। तो आप अगर 2100 सदस्य पूरा करके अपना लक्ष्य कहते हैं, तय करते हैं तो आपके यहाँ फिर से स्वामी जी आ सकते हैं और आपको प्रशिक्षण देकर इस काम में और ज़्यादा गहराई से जोड़ सकते हैं। तो आप हमारे साथ जुड़िए, ये मैं आपसे निवेदन करने आया। आप जुड़ेंगे तो दो फायदे होंगे, एक तो हमें, एक आपको। हमें फायदा ये होगा कि थोड़ा सा धन जो आप हमको देंगे वो हमारे इस ट्रस्ट के लिए बहुत बड़ी ताकत है। और ये ट्रस्ट जो भारत स्वाभिमान है वो आपके ही धन से चलता है। हम बड़े उद्योगपतियों से चंदा नहीं लेते, क्योंकि वो हमारे ऊपर दूसरे तरह का दबाव डालते हैं। हमारा संकल्प है कि आम आदमी से, साधारण आदमी से थोड़ा थोड़ा मिले, उसी से हम काम चलाएँगे। और हमारे ट्रस्ट का ये संकल्प है कि जो भी धन आएगा वो ट्रस्ट के काम में खर्च होगा, वो व्यक्तिगत रूप से खर्च नहीं होगा। तो आप जो भी थोड़ा धन देंगे वो हमारे ट्रस्ट के काम आएगा। आप हमारे साथ जुड़ेंगे, हमारी ताकत बढ़ जाएगी। और आपको लाभ ये होगा कि आप जब इस बड़े अभियान से जुड़ेंगे तो आपके बच्चे जब बड़े होंगे तो वो गर्व से कहेंगे कि जब भारत में व्यवस्था परिवर्तन का, अंग्रेजियत को हटाने का अभियान चला, भारत स्वाभिमान, तो मेरी आई उसमें थी, मेरे वड़िल उसमें थे। जैसे अभी हम कहते हैं ना 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन था, मेरी आई उसमें थी, मेरी आजी उसमें थी, मेरे अजोबा उसमें थे। हम बड़े छाती ठोक के कहते हैं। मुझे गर्व है ये कहते हुए कि 1942 की लड़ाई में मेरी अज्जी, मेरे अजोबा दोनों जेल गए थे, और गर्व होता है। तो आपके बेटे बेटियों को भी गर्व होगा ये कहते हुए कि मेरे आजी अजोबा, मेरे आई वड़िल दोनों भारत स्वाभिमान के लिए काम करते रहे। तो आप अपने बच्चों की नजरों में हमेशा ऊँचे रहें और वो आपका सम्मान करते रहें, इसके लिए आप इस अभियान में जुड़िए। और नहीं जुड़ेंगे तो भी हमारा काम तो होने वाला है, आप नहीं जुड़ेंगे कोई और जुड़ेगा, देश का काम तो होने ही वाला है। जिन्होंने आजादी की लड़ाई नहीं लड़ी तो भी देश आजाद तो हुआ, जिन्होंने अंग्रेजों की मदद की तो भी देश आजाद तो हुआ। आप अगर नहीं जुड़ेंगे स्वाभिमान अभियान में तो भी काम तो होने वाला है, आपके बिना होगा। तब आप शर्म से अपने बच्चों को मुँह नहीं दिखा पाएँगे। ऐसी शर्मिंदगी आपको अपने बच्चों के सामने न झेलनी पड़े, इसके लिए आप इस अभियान में जुड़िए, इस अभियान के साथ ताकत बनिए। पूरे देश में ये अभियान अभी चल पड़ा है। बहुत सारी संस्थाएँ, बहुत सारे संगठन, बहुत सारे साधु संत इसके साथ जुड़ रहे हैं। तेजी से ताकत बढ़ रही है। आप सोचिए, छह सात महीना हुआ है अभी ये भारत स्वाभिमान बने हुए और दो लाख चालीस हजार हमारे पास कार्यकर्ता है, मात्र छह महीने।
साल भर में ग्यारह लाख होंगे, दो साल में पाँच छह करोड़ से ज़्यादा हो। इतना तेज़ी से बढ़ रहा है ये संगठन, क्योंकि बहुत सारे लोगों का सहयोग और सहकार हमें मिल रहा है। तो आपका भी सहयोग और सहकार मिले, आप इसमें जुड़ें, ये मेरी भावना है। और दूसरा निवेदन आप सबसे मेरा यही है कि जिस उद्देश्य के लिए हम समर्पित हैं, हमारा संगठन समर्पित है, वो उद्देश्य आप अपने जीवन में भी हासिल करें। हमारे संगठन का सदस्य होने वाले हर व्यक्ति को तीन शर्तें माननी पड़ती हैं। पहली शर्त यह है कि वो अपने जीवन में अधिकतम स्वदेशी वस्तुओं का उपयोग करे, क्योंकि भारत स्वाभिमान का लक्ष्य है स्वदेशी अर्थव्यवस्था बनाना, स्वदेशी कृषि व्यवस्था, स्वदेशी कानून व्यवस्था, स्वदेशी न्याय व्यवस्था, इसलिए हम स्वदेशी को मूल रखते हैं। तो पहला, आप स्वदेशी का अधिक से अधिक उपयोग करें। उस विषय पर बहुत बार मैं यहाँ आके व्याख्यान दे चुका हूँ, इसलिए आज मैंने ज़्यादा नहीं कहा है। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना है, स्वदेशी को ही स्वीकार करना है। आप पूछेंगे पता कैसे चलेगा कौन सी वस्तु स्वदेशी है, तो उसके लिए पुस्तक बनी हुई है जीवन दर्शन, आप वो ले सकते हैं। उसमें पीछे लिस्ट है क्या वस्तुएँ स्वदेशी क्या विदेशी। पतंजलि चिकित्सालय में जाकर आप सूची ले सकते हैं क्या स्वदेशी क्या विदेशी। लाना हमेशा स्वदेशी वस्तु है ताकि देश का एक पैसा भी बाहर ना जाए। अगर स्विस बैंक में पैसा बाहर जा रहा है और हमें दिल का दर्द है, तो दूसरे देशों में पैसा जा रहा है तो भी दिल में दर्द उतना ही है। इसलिए विदेशी वस्तुओं का उपयोग ना करें, ये पहली शर्त है। दूसरा, आप अपने जीवन में हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, जैन हैं, पारसी हैं, जो भी हैं, वो आपके व्यक्तिगत जीवन में है। जैसे ही घर के बाहर आप निकलते हैं, आप हिंदू नहीं, सिख नहीं, मुस्लिम नहीं, ईसाई नहीं, आप सब भारतीय हैं। हमारा भारत स्वाभिमान का चिंतन है, सोच है वो ये कि हम हमारे घर में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन सार्वजनिक जीवन में हम सब भारतवासी हैं, भारतीय हैं। इस भावना से हमें काम करना है ताकि समाज हमारा धर्म के आधार पर, संप्रदाय के आधार पर ना बटे। ये दूसरी शर्त है। और तीसरी शर्त है वो ये कि आप सब योग सीखें, प्राणायाम सीखें, अपने को स्वस्थ बनाएँ और दूसरों को स्वस्थ बनाने में मदद करें। प्राणायाम का बहुत बड़ा अभियान पिछले कई वर्षों से चल रहा है। आस्था चैनल पर स्वामी जी रोज सुबह पाँच से साढ़े सात सबको सिखाते हैं। आप भी चैनल खोलिए, देखिए, सुनिए, सीखिए और सीखने के बाद दूसरों को सिखाइए। यहाँ कोल्हापुर में हमारे बहुत सारे योग शिक्षक हैं जो निशुल्क कक्षाएँ लगाते हैं प्राणायाम सिखाने के लिए। आप उनसे संपर्क कर लीजिए, आप प्राणायाम सीख लीजिए। दो फायदे होंगे, आप स्वस्थ हो जाएँगे, परिवार के लोगों को स्वस्थ बनने में मदद करेंगे। हमारे देश में हर साल बीमार लोगों का इलाज करने में साढ़े छह लाख कोटि रुपए बर्बाद होता है।
अगर हम सब स्वस्थ हो जाएँ तो साढ़े छह लाख कोटि रुपए देश की बचत कर सकते। कितना बड़ा अमाउंट है साढ़े छह लाख कोटि। भारत सरकार के टोटल टैक्स कलेक्शन से बड़ा अमाउंट है ये। टैक्स इकट्ठा होता है सवा छह लाख कोटि का। हम चिकित्सा पे खर्च कर देते हैं साढ़े छह लाख कोटि। और वो फालतू बीमारियों पे, डायबिटीज़, अर्थराइटिस, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, दमा, ब्रोंकियल अस्थमा, जो आसानी से ठीक होने वाली बीमारियाँ, एक पैसा भी जिसमें खर्च नहीं होता है, सिर्फ़ श्वास को ध्यान में रखना पड़ता है, प्राण को ध्यान में रखना पड़ता है, निशुल्क ठीक होती हैं। और ऐसी बीमारियाँ जो कहीं ठीक नहीं होती, वो प्राणायाम में ठीक होती हैं। तो आप थोड़ा प्राणायाम योग सीख लीजिए, दूसरों को सिखा दीजिए, ये तीसरी शर्त है। इन तीन शर्तों को जो भी मानेगा, वो भारत स्वाभिमान का सदस्य बन सकता है। आपके लिए ये कुछ भी मुश्किल नहीं है, आप इन शर्तों को अपने जीवन में उतार सकते हैं, दूसरों को उतारने में मदद कर सकते हैं। ये मेरी आपसे विनम्र अपेक्षा है। तो मैं आपसे यही कहने आया, हमारे अभियान से जुड़िए, इसके सदस्य बन जाइए, स्वदेशी का अपने जीवन में पालन करिए, मातृभाषा को सम्मान दीजिए अपने जीवन में, अपने सामाजिक जीवन में, राष्ट्रीय जीवन में, भाषा, भूषा, भोजन, भेषज सब स्वदेशी अपनाइए, सब भारतीय अपनाइए और दूसरों को इस मामले में सजग करते जाइए, जागरूक करते जाइए। तो एक दिन ये देश वैसा ही बनेगा जैसा हमारे शहीदों ने सोचा था। भगत सिंह का सपना था, ऊधम सिंह का सपना था, चंद्रशेखर आज़ाद का सपना था, लोकमान्य तिलक का सपना था, गांधी का सपना था, एक स्वदेशी भारत बने, समृद्धशाली भारत बने, गरीबी मुक्त भारत बने, बेरोजगारी मुक्त भारत बने, सारी दुनिया जिस भारत का सम्मान करे ऐसा भारत बने, सारे भारत के लोग अपनी मातृभाषाओं का सम्मान करें ऐसा भारत बने, अंग्रेज़ों के कानून खत्म हो, अंग्रेज़ों की व्यवस्था खत्म हो ऐसा भारत बने, वो सारे के सारे भारत को बनाने की अब ज़िम्मेदारी हमारी है, आपकी है। ईश्वर हमें मदद करे, ईश्वर हमें शक्ति प्रदान करे, ऐसी मैं भावना रखता हूँ। आप सबको ईश्वर इतनी शक्ति दे, इतनी ताकत दे कि आप इस संकल्प को पूरा करने में लग जाएँ। हम सब मिलकर इस देश को एक नया देश बनाएँ। यही भावना के साथ आपका आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। आपने जो कुछ सुना है वो दूसरों को सुनाएँ, ये मेरी विनम्र अपेक्षा है। और जो बातें मैंने कही हैं, इन बातों को अगर बार बार सुनना हो, बार बार दूसरों को सुनाना हो, तो कुछ मैंने सीडी बनाई है एम पी थ्री मेरे व्याख्यानों की। बाहर आप जाके स्टॉल से ले सकते हैं। कोई भी सीडी पर मेरा कॉपीराइट नहीं है, सबको कॉपी करने का कंप्लीट राइट है। आप एक सीडी ले लीजिए, दो ले लीजिए, उसकी पचास कॉपी बनाइए, सौ बनाइए, हज़ार बनाइए, लोगों में बांटिए। मैं कभी आपके खिलाफ मुकदमा करने नहीं आऊँगा, क्योंकि मैं मानता हूँ ज्ञान किसी का नहीं है, ज्ञान सभी का है। ये अलग बात है कि मैंने 20 साल मेहनत करके कुछ ज्ञान अर्जित किया, वो आपको मैंने दो घंटे में दे दिया। अब आप किसी और को ये दे दीजिए, वो किसी और को दे दे, वो किसी और को दे दे। ज्ञान ऐसे ही फैलता है और ज्ञान जितना फैलता है, अंधकार उतना कम होता है, त्रासदी उतनी कम होती है। ज्ञान के फैलने से ही उदय होता है हर चीज का। तो भारत का ये ज्ञान जो मैंने आपसे बांटा, शेयर किया, वो आप दूसरों को बांटें, शेयर करें, उसके लिए सीडी ले सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, करा के दूसरों को बांट सकते हैं। और हमारे इस अभियान का सदस्य बनने के लिए फॉर्म है, वो भर सकते हैं और घर ले जाके भर के चिकित्सालय में जमा कर सकते हैं। इस भावना के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।